चलिए तो आज की इस किलास में लोग बात करेंगे आपका विस्व का पूगोल भी देख लेंगे और भारत का भूगोल भी देख लेंगे complete थिक विस्व और भारत का अभी आपकी जो भी किलास में ले जा रही है यह सब भी आपकी रीवीजन के पॉइंट इविव से ले जा रहे हैं आपने देखा है कि जो अम लोग ने बेग्जान देखी उसमें आपने देखा है केमेश्ट्री फिजेक्स बाइलोजी इन तीनों को कबर किया हुआ है उसके आपने देखा पर्यावेंड के आप पारेस्थितिगी को भी देखा है आड़त्य विवस्था भी हम लोग ने देख लिए समीदान भी हम लोग ने देख लिए और याद रखेए जब आप पेपर नजदी को तो इसे पढ़कर आप लोग जा सकते हैं ठीक है क्योंकि आप द कि देखिए वन डे एक जाम के लिए मुझे लगता है इतना मटेरियल काफी है आपका और आपके जाना हो तो आपके रण सामन ग्यान बुक्स को कवर कर लें आपके पास अगर सुगधा है तो आस-पास मिलती है तो उसे खरीद ले क्योंकि मैंने देखा है बहुत अच्छी लोचेंड भी बड़ी आए वो भी बड़ी आए तो आज हम लोग बात करेंगे भूगोल के बारे में देखेंगे विस्तर का भूगोल पहले हम लोग उसके बाद दूसरी क्लास में हम लोग देख लेंगे आपका भारत का भूगोल इसमें वही कुश्चन से मुझे लगता ह जो यह तो परिच्छाओं में पूछे जाते हैं या पूछे जा चुके ही या पूछने की पूरी संभाव ना है आंगे ठीक है और आपका करेंट अपेस बचेगा तो अभी समसमाय की घठना चक नहीं आई है द्रिष्टी की इद्रिष्टी की तो वो आती है जैसे ही में हम लोग लेकर आपकी कवर कव ενciąते रहेंगी तो यह उसी के एक पहले द्रिष्टी के साथ आते थी गेसा उनहीं का तरह से युक तरह से रिविजन बाले आपकी वो प्येटायब आती थी दीक है अभी मिलेगी तो उसे भी हम लोग खरीत कर आपको पीडिया जा दढ़ क और अगर आपके आसपास मिखती हो मिलती हो तो आप लोग उसे खरीद लें ठीक है चलिए हम लोग देखते हैं विश्व का भूल क्या भूल रहा है सबसे बात करते हैं ब्रह्मंडे के बारे में सामान अवधार्णा महाविस्पोटक सिध्धान्द बिग बैंग थेवरी संबंदी थे ब्रह्मंडे की उत्पत्ती से संबंदी थे एक कई वार आपसे पूच लिया है महाविस्पोटक सिध्धान्द की थेवरी संबंदी थे किस से संबंदी थे ब्रहमन्ड की उत्पत्ती से संबन दी अगर आप से पूँचे कि महाविस्पोटक सिध्धान का पिती बादन की जया था इसने ब्रिगवैन के थेरोई किसने दीती जौज लेमिंदियर ने इस नाम को याद रखना वह एक गलेक्टि जिस सित में हमारा सौनमंडर लिष्टे थे मंदाकनी या मंदिकनी आकास गंगा या पिर दुख नमेकला भी इसे कहते हैं मिलकी बेवी कहते हैं ठीक है इस नामों को याद रखे हैं आकास गंगा वर्गी कित की गई है सरफीलाकार गलेक्सी की रूम में 22-25 करोड वर्ज तारे के विकास के क्रम में सरफिता होता है प्रोटो इस्टार का निर्मार तारे का रंग सूचक है उसके ताप का वह सीमा जिसके बाहर तारे आंत्रे मीत्यूं से गेर्सित होते हैं चंद सेखर सीमा कहलाते हैं क्या कहलाते हैं चंद सेखर सीमा तारों की कारण घटित आकासी पर इअटना है किष्ण वीवड़ किष्ण चिद विलेक होल सिध्धान को पितिवाद किया था ऐस चंद से करने कथन ए किष्ण चिद एक ऐसा खावुली स्थित्य जिसे दुर्वीन से नहीं से नहीं जा सकता है और अर्वेज़ का कारण आर्व चिष्ण चिद पर गुरुत्त विये चेतना पिरवाल होता है कि वह ए पिकास को भी बच निकलने नहीं देता है यह और आख दोनों सही है आर यह क सही व्यक्या भी करता है याद रखिए अभी भी आप भी तो सुनते हैं कि यहां से कोई भी अगर एरोप्लेन जा रहा है कोई बक्षी भी जा रहा है तो वो भी इसके अंदर चला जाता है गुरूती यह चित इतना अधिक है यानि कि इसका आप समझ सकते हैं किष्णेचिद्धी अंतरिक्ष में एक पेंड है जो किसी पिकार की विकरण को बाहर नहीं आने देता है इस गुडण का कारण है इसका बहुत उच घनत बहुत उच घनत की कारण ऐसा होता है कहते हैं कि कई अरोप्लेन भी इसमें जा चुके है ठीक है सुपर मोबा है एक मेट पर आया तारा अंतरिक्ष में तारा बंडलों की संख्या है 88 फलसर किष्ण विवर किलासर और भंगोर तारा आदी हैं खाबूली बस्तुएं अंतरिक्ष में नहीं पाय जाता है ब्रिटल स्टार किष्ण मार्टर एक निश्टे ताक्रीति में विटल ग्यूज सौर मंडल की सभी आठ ग्रहों में सरवादी माध्य घहनत है पिथिवी का 5 इंटू 5 यानि की 5.5 ग्राम पिथी सेंटीमेंटर क्यों पिथिवी और सौर की सौर के बीच बीचों बीच इस तित अंदर एक चार में बैठे वेक्ति को दिखाई पड़ेगा आकास स्याय काला और तारी टिम्टिवाती नहीं है पिथिवी के संगठन में मुख तक है लुहाद को 35 पिथी सथ ऑक्सीजन 30 पिथी सथ सिलीकन 15 पिथी सथ पिकास बरस एकाई है दूरी की एक पिकास बरस में होता है 9.661 गुणे 10 की पावर 15 मीटर ठीक है इसे भी याद पिकास बरस यदि एक पिक्चर तारों को छेते से लमबद उठते देखता है तुवह अवस्तित होता है विश्वत रेखा पर जिस तारा के तारे तारा मंडल के तारे दुरोप तारे की और संकेत करते हैं वह है सब्त रिसी अब बात करते हैं सौर मंडल से संबंदित कुछ मात्कून पॉइंट सौर मंडल का भाग नहीं है निहारी का सूर हमारे सौर मंडल का केंदे और पिति भी उसकी परिक्वा करती है सरफ पिति पादित किसने किया था कॉपर निकसने किसने कॉपर निकसने ठीक है सौर मंडल का निर्माड हुआ था 4.6 billion बर्स पूर यानि की 4.6 billion बर्स पूर हमारे सौर मंदल परिवार सौर परिवार के संद्रम में सही कतन है हमारे सौर परिवार के सभी ग्रह ग्रह में पितवी संखननतम है सौर मंदल में ग्रह की संख्या है 8 अगस्त 2006 से पूर ग्रह की संख्या 9 थी सूर से दूरी के करम में वह दो ग्रह जो मंगल और यूरेनस के बीच है द्रस्पती और सनी ग्रह सूर से दूरी के बढ़ते करम में सही विवस्ते हैं जानि कि ग्रह दूरी मतलब सूर से बढ़ते करम में पहले आप देखें कि बुद्ध उसके वास्तों पितवी, मंगल, बैस्पती, सनी, इउरेनस, नेप्चुन आप पितवी को तीसरे नमबर पर देखते हैं सबसे पहले बुद्ध बार बुद्ध, सुक, फर पितवी, मंगल, बैस्पती, सनी, इउरेनस, नेप्चुन सूर तथा पिथभी के मद्द ग्रह है बुद्ध एबं सुख ठीक है उसके बाद पिथभी आती है पिथभी इसते थे सुख एबं मंगल के मद्द सुख एबं मंगल की बाद देख रहे हैं न सुख क्या हो गया मंगल या पिथभी बीच में ग्रह के बारे में सत्कत है या एबिशेस लच्छन हो गया ग्रहों का नाब सौर मंदल का सबसे चोटा गराए बुद्ध सौर मंदल का सबसे बड़ा गराए बरसपती सौर मंदल में सूर से दूसरे स्थान पर गराए सोक क्योंकि बुद्ध के बाद सुक्री तो आता है और सबसे अगर बड़ा पूचे गराए तो आप बेशपती बता सकते हैं और सबसे चोटा बुद्ध सौर की निकट गराए बुद्ध सौर मंदल का मंत्तम गतिवाला गराए वरन सबसे दूर आकास के अंसार घर्टे करम में गराओं की स्तिती बताना है पहले बरस्थपती, फिर सनी, यूरिनस और दर पित्वी, हाइड्रोजन, हिलियम तथा मीथेन प्रमुप गैसे हैं, जो बिंदमान होती हैं, बरस्थपती, सनी और मंगल ग्रह पर, गॉल्डी, लॉक्स, जॉन, सब्द का संदर वे, भूपेश्ट के उपर बासे उख, मंदल की सिमा है, आवासी है, चिर्ट से, इसका मतलब होता है, ठीक है, आप, ये भी आपका सम्मले थे, सूची एक और सूची दो, ग्रह यूरिनस, उपग्रह चंदमा, पुछलतारा, हैली, किंतिम उपग्रह, मराईजन, मराईणर, ठीक है, आप जानते हैं न, चंदमा अपिति परिचेत की दुलना में, पितिवी पर पढ़ने, बाली चंदमा की छाय का अगर छोटारा, होता है, इसलिए, सूर का प्रभा मंडल, परकास के पर अपवरतन के से उत्पन होता है, अपछाब मेगों के हिम, इस फेटकों से, एक खागोली है, एक अत, औसत दूरी होती है, पितिवी और सूर के बीच की, सूर और पितिवी के बीच औसत दूरी होती है, 150 इंटो, 10 की पितिवी की दूरी है, अगर आप से पूछे, तो 119.6 मिलियन किलूमीटर, पितिवी सूर से निकटतम दूरी की बात करें, तो 3 जनवरी को आप देखेंगे, कि पितिवी और सूर के बीच निकटतम दूरी होती है, सूर का आकार पितिवी से है, 109.2 गुना, कितना, एक से 10 109.2 गुना, अब बुद्ध्य के बारे में कुछ जान लेते हैं, वह गरह जो सबसे कम समय में सूर का चकल लगाता है, बुद्ध्य गरह, 87.96 दिन में ये सूर का चकल लगाता है, लगवग 88 दिन में, दो गरह जिनके उप गरह नहीं है, बुद्ध्य का भी कोई उप गरह किसी पेंड का एलवीडो परावर्तित पिकास में दिखने पर उसके चासुद दूर्टी निर्धारित करता है सुख्य के बारे में पूंचें तो सौर मंडल का सरवादिक गरम ग्रह है आपका सुख्य और इवनिंग इस्टार भी कहते हैं आप लोग सुख्य को वह ग्रह जिसको भोर का तारा के नाम से भी आप सुख्य ग्रह को जानते हैं तो याद रखना सौर मंडल का सबसे गरम ग्रह है सुख्य एवनिंग इस्टार भी कहते हैं और इसे भोर का तारा भी कहते हैं याद रखी सुक्क गरहे पर मानो जीवन का होना अत्यदिक संभब है सुक्क के वाई मंडल में कारवन डाय उपसाइड का अत्यदिक उच्छ इस्तर है ए आर दोनों सही है आरेटी सही ब्याक्या भी करता है पित्वी की जुडवा वहिन कहे जाने वाले ग्रहे का नाम क्या है सुक्क मैगलन अंतरिक्षान भेजा गया था सुक के लिए अगर पित्वी की बात करूं तो पित्वी गोलाकार है आपकी सर्पितम किसने कहा था ये बात अरस्तू ने एक जीबधारी के रूम में पितवी का विज्यानिक नाम है Green Plate, क्या है Green Planet पितवी का वियास है 12,756 किलोमीटर कतन ए और कारण आर पितवी पर एक स्थान से बढ़ते हुए अप्छास वाले दूसरे स्थान पर किसी वस्तू का बजन घड़ता है यह विल्कुल गलत है पितवी एक परिसुद्ध गोला नहीं है यह आपका सही है यह यानि की कारण आर सही है और कतन ए गलत है पितवी के तरल अभियंतर के समान चंदवा का अभियंतर है स्यान दिरुग भोपर पटी में बहुतायात से पाया जाने वाला रसाइनिक तत्य है ऑक्सीजन पितवी तक पहुँचने के लिए सूर से चला प्रिकास समय लेता है लगवग आट मिनिट सत्रे सिकिन वह थारा जो पितवी के सरवादिक समीक है सूर है पितवी का निकटम ग्रह है सुक्र क्या है सुक्र पितवी का निकटम ग्रह सुक्र पितवी को सूर की परिक्मा करने में समय लगता है 365.25 दिन के करीब ठीक है एक साल आप जानते हैं न अपने परिक्मा पत में पितवी लगवग मातिपेक से सूर के चक्कल लगाती है 29.8 किलोमीटर पिती सेकिंड पितवी परिक्मड करती हुई पिती मिनेट करीब करीब दो दूरी तय कर लेती है 27.3 किलोमीटर पितवी की परिक्मड दूरी सदा जुकी होती है दिर्द बिर्टी है धुरी से 23.5 दिगरी पर सब दकतन है पितवी की चुमकिय अविस्वत रेका दच्छिड भारत में थुम्मा से गोजलती है बिल्कुल सही है सब पकतन है पितवी के अक्ष के उत्री सिरे को उत्री द्रोब और पितवी के अक्ष की समान करता है दिनराथ के कारण होते है जब दिन रात की आउदी बराबर होती है तो सीधी पढ़ती है याद रखी यहाँ आपकी केबल आपको वही मतलब एक तरह से कुश्चन की तरह बता दिया जा रहा है उनका अंसर और कुश्चन यहां को यह आपको अगर विस्ताल से पढ़ना है तो किरन सामन ग्यान बुक्स पढ़ ली है और लूसेंट भी कवर कुड़वा दीती और भी अगर आपको विस्ताल से पढ़ना है तो आपकी NCEIT कवर कर चुके हैं तो उसमें जाकर पढ़ सकते हैं यहां केबल आपका परिच्छा प्रिलिम्स यानि कि वंडे एक जाम दी तरह है जो कुश्चन साते हैं अबजेक्टिव उन्हीं को हम लोग कवर करने की कॉसिस कर रहे हैं जैसे एक कुश्चन साब का आईये सिविल सर्विस और स्टेट PCS प्रिलिम्स में पूच लेता है कतन ए किंते मुखर है हमें सब इतवी से पूर भी दिशा में चोड़े जाते हैं गलत है कारण आर इतवी पित्वी के परिता हो गरे कि साथ उसी कर्चा में गुमने गुमती रहेगी पित्वी ग्रह की सरचना में पावर मेंटल के नीचे क्रोड बना होता है लोग और निकल से विस पित्वी दिवस मनाय जाता है बाईस अपरेलगू अभी आप याद आर कि इसके जो दिवस मनाय जाते हैं इनसे भी आपका वंडी के वर समय प्रेलियम से में भी आपके प्रेलियम से देखने को मिलते हैं तो इनके लिए आपके जितने भी साल के दिन होते हैं उनको हम लोग ने कवर कर लिया है मत्पूर्ड दिवस के नाम से आपकी प्लेरिस चोची बनी हुए है उसमें तो मुझे नही लगता है कि आपको कही परैसा नहीं आगे और दूसरा आप कोश्टेंस पकड़ने में सफल हूए कि किस तरह से कुष्टेंस बन सकता है तो मुझे लगता है कि आपको बहुत आसान हुग तरज से अभ बाद करते हैं मंगलगर्य के बारे मंगल ग्रह के दिन का मान और उसके अक्छ का जोकाओ, लगब पितवी के दिन मान और जोकाओ के सम्तुल है, मंगल ग्रह की बिज़ाय में, कत्धन एक पितवी द्वारा सूरी के परिक्मा की समाओदी कम है, गलत है मंगल ग्रह का बयास पितवी के बयास की तुलना में कम है सही है कारण आज सही है लेकिन कथन यह गलत है मंगल पर जीवन की उपस्तती के लिए वायवस्ता है जो सबसे सुसंगत है बरब चत्रोकों और हिम सीतित जल की उपस्तती आप जान रहे हैं के पितवी के बाद अगर कहीं जीवन संभाव हो सकता है मंगल पर इसलिए आप देखते हैं मंगल यान भेजे जा रहे है स्टवी के अलाबा और उन जीवन की आपाद के लिए बहूत पंकूल है यानि की व्रस्तपति का उप ग्रेह फीनेक्स मार्क्स लेंडर मंगल ग्रह की सतय वो उत्रा था 35 माईмен 1998 अब बात करते हैं बरुस्त पति बर्षपत्य ग्रह की चंद्नमाओं की आदारी फाल की ग्रह थी सिलिके के टौण का बना हुदा। वह गरह जिसके सरवादिक प्रापते को या दोटाने के अदुबा चंद है। पहले था आपका वरस्पती लेकिन अब सनी हो चका है। सनी सूरते करने के छारों और की चक्याने में लेता है, 29.5 वरस। वह ग्रह इसके चारों ओर वले हैं सनी अपनी यात्रा के साथ वर्सों के बाद अंत्रिक च्यान के सीनों ने जून 2004 में जिस ग्रह का चक्कल लगाना पर आरम किया था हुए सनी सनी ग्रह जिस ग्रह का घ्रम है वह है नच्रुण तमी सस्वाड़ा चंदा मार्ले ली एक परिकमा आप में लेता है 84 दिन की, 84, sorry, 84 बर्स, यानि की 84 साल, जिस ग्राय बोना ग्राय का वर्स देव कम होता है, वह है पिलूटू, International Estonomical Union द्वारा, 2006 में दी गई एक नई परिवासा के अनसा ग्राय नहीं है, पिलूटू नहीं है, सौर परिवार का सबसे चोटा ग्राय है, बुद्ध, सौर मंडल का सबसे बढ़ा ग्राय है, नेट्यून, सौर जगत का सबसे दूर का ग्राय है, कभी वरून, कभी यम, थे न, निक्सक एवं हाइट्रा, चंदमा है फिलूटू के, अब बात कर लेते हैं, चंदमा के बारे में कुछ, मानोर ने चंदमा पर फाहला कदम रखा था, वर्थ निस सो नक्तर में, सी ओप, टेंट, ट्रक, क्वालिटी, सांती का सागर, इसके थे चंदमा पर, कथन ए, चांद का सदेव, एक अभिन फलकी, पितवी की और अभी मुख है, बिल्कुँ सही है, चांद अपने अक्ष पर 23-23 दिवी दिवस में गूडन पूरा करता है, जो लगवग उतनी ही किपेश्ट का किबल एक फलकी दिखाई देता है आपको, तो ए आपका बिल्कुँ सही है, अपने अक्ष पर चंदमा के गूडन का काल, उसके पितवी की चारोड, गूमने के काल के बराबर होता है, ए और आर दोनों सही है, और एका सही पर टिकंड भी दे रहा है, चंदमा होता है, जब चंद गयाड होता है, जब सूर और चंदमा के बीच पितवी आ जाती है, याद रखिए चंद गयाड तब होता है, जब सूर और चंदमा के बीच आपकी पितवी आ जाती है, वह बरस्ते थी जिसमें चंद गयाड होता है, पूर चंद, फॉलमून, 14 नवंबर पूर्णिमा के चंदमा के सामान से अधिक चमकदार होने के लिए मुक्ता उताई का रखता चंदमा का पितवी की सबसे निकटतम दूरी पर रहने के कारण अथा पूर्ण उकुभू पर होना जब अड़ चंद होता है तो सूर पितवी चंद की वीच का पौंड होता है 90 बिलूमून परिगटना होती है जब 100 वरस में एक अत्रिक्त स्कून में होती है उसे बिलूमून परिगटना कहते है जब किसी वस्तुव को पितवी से चंदमा पर ले जाय जाता है तो है उसका भार घट जाता है चंदमा की पितवी से ओसा दूरी है 384,400 किलोमेटर ठीक है परिक्मा करने वाले स्टैल के चोटे टुकड़ों के समोग अनो लोग चुद्गरह कहते हैं किस-किस के भी मंगल और बेर्सपती कठ्चाओं के बीच जोद्ग्रहों के विशाय में सही कतन है चुद्गरह सूर की परिक्मा करने वाले विबिन आकारों की चट्टाने मल्व हैं अधिकांस छोटे किन्तु कुछ का खास कुछ का ब्यास 1000 किलोमीटर तक है तक बढ़ा है ठीक है सौर मंडल में छोट ग्रह इस ट्वाइड छोटे खागोली पिंड है जिन गिरहों के मद्द पाए जाते हैं बें मंगल और बैरस्पति चुटग्रहो और धूमगेतु के बीच अंतर होता है जोटग्रे लगू चट्ट्थाणी ग्रहईगा हैं ले पिलेंट ट्वाइड हैं जबकि धूमगेतु हम सीटित गैसों से निमेद होते हैं जिरें चट्थानी और ध्धातु पदार आंगसह में बांदी रहते हैं कुछ पुछ दर्स आते हैं जब कि छोते ग्रय यह नहीं दर्स आते हैं ठीक है अब बात करते हैं धूमकेतु और एवं उलिका के बारे में धूमकेतु की पुछ सूर से परेंद्रिष्ट होती है क्योंकि सूर द्वारा उसाजी विकरन धूमकेतु पर बेल्च दाव डालता है जिससे उसकी पुछ सूर से दूरी दूर्चिक्त हो जाती है हैल बॉप नाम है पुछल तारा धूमकेतु का सूमे कर लेवी नाइन धूमकेतु जिस ग्रह से टकराया जाता था वह है बिरस्पती उलका ब्रम बाहें अंतरिक्षे से पित्वी के वायमनंदल में प्रविस हुए द्रब का अंसयाका उलका पित्वी अक्छांस की बात करे अक्छांस देशांतर है 90 डि ГРИ उत्तर 45 डिगर हैं फूर्वी और 45 दिगरीब हुआ के टकर व्य अध जियो प्रवित जो सही प्छांसी श्तिती हो है 45 डिगरी दचड़ एक लोगा पर अक्छांसुों में बहस भीत होता है विश्पत रेटा पिध लहने अम उत्छांस का व तर्याव का देशांतर काहिया का समय ग्रेन विच से दो गंटे आंगे है या इसते थे 30 डिग्री पूर्वी देशांतर पर तब प्राइटा की 6 बजे होती है जिरू डिग्री पूर्वी या फिर पश्चनी देशांतर पर यदि दो इस्थानों की स्थिति में 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तब दो इस्थानों की वीच का समय अंतरा होगा साथ सोड़ी 6 गंटे कितना 6 गंटे जब ग्रेंड बीच में मध्यान है एक जगह का इस्थानी समय पांच बजे समय है यानि के सामका है वह जगह अवस्तित है 75 डिग्री पूर्वी देशांतर पर वह देशांतर जो पिधान याम उत्तर के साथ मिलकर गिलोब पर बेहत पर साथ का निर्माण करता है 180 देशांतर नए साथ साथ रवदी के सूर्य उधर की पिथम किरन भारत के जिस एक याम उत्तर में दिखाई देती है वह 93 डिग्री 30 मिनिट इस्ट किसी स्थान का मानक समय निधारित करने का अधार है पिधान मद्यान रेका पिधान याम उत्तर नहीं गुजरती है नाइजर से पिधान याम उत्तर गुजरती है कुल 900 योकिय स्पैन फ्रांस अल्जीरिया माली वर्कीना फासो टॉंगा घना और अंटारी की टी का द्रचटी धर्बोंग ठीक अगर, अक्राट, डबलिंग, मैट्रेट, उललिस्वन में से जिसका समय जी अम्टी की समाने हुआ है अक्रा, अक्रा और डबलें, उललिस्वन ग्रेन बिच माः समय से आंगे से पीछे के करम की दरिष्टी से देसों के मानक समय का सही करम है जापानेरा क्रेस क्योंगा कोश्टारी का जब आई एसटी या मुत्र पर दोपर होते ही तब धर्ती पर एक अन इस्थान पर लोग अपनी सुभए छह बजे की चाय ले रही होते हैं वो सिस्थान को देशांतर कहते हैं, 90 डिग्री बेश्ट, ग्रेन बेश्ट से दुपर 12 बजे एक तार भेजाए गया है, तार समपेशित करने में 12 मिनिट का समय लगता है, वह एक नगर में 6 बजे साम को पहुंचता है, नगर का देशांतर होगा, 87 डिग्री पूर्वी, कितन कैसे निकालेंगे आपलों, ठीकर, कतन ए, तिथी निर्दार एक द्रेखा पर गिनिट से 12 गंटी का अंतर है, बिल्कु सही है, तिथी निर्दार एक त्रेखा 180 डिग्री दिशांतर पर विस्तित है, ए आर दोनों सही हैं, और आर एक की ब्याक्या भी करता है, गिलोब की व धारतमानाक समय रेखा होगा, 6 बच के 30 बजे, यानि की 6 तीस सुबाय का, वह है जलमंडल जो अंतराष्टी तिति रेखा की सर्वाधिक निकाटे, बेरिंग जलमरू, किसी जहाज को सबसे कम समय में एक रिस्तान से दूसरी रिस्तान तक जाने के लिए समुद्री हवा, सम कॉलये में एक डिः में 4 मिनुट के रिस होता है, अगर आप एक डिः बढ़ते हैं, तो चार मिनुट के करीब आप बढ़ जाते हैं, समझ रहा हैं एक घंटा अगर 15 डिग्री आप बढ़ जाते हैं तो एक घंटे समय लगवग आप कवर कर देते हैं अगर पीछे जाते हैं तो एक घंटे पीछे पहुँच जाते हैं गिस्वत रेखा और भूमद्रेखा पित्वी की भूमद्रेखा की कुल लंबाई है लगवग आप देखेंगे 40,000 किलोमीटर भूमद्रेखा गुजरती है कुल 9 देशों से कौन से हैं सावटों सोरी माप करिएगा 13 देशों से भूमद्रेखा गुजरती है 13 देशों से ठीक है यार गलती अगर हो जाती है कहीं बोलने में तो आप लोग नीचे लिख दिया ते लिगा ठीक है बोलने में कुल थे दिश्चां से साव्टों और प्रेंशिफ गेवन कांगोगडराज, कांगो-लोगतांत्रे-कडराज, योगांदा, कैन्या, सोमालिया, माल्डी, एंडोनेसिया, किरवाती, एक्वाड़, कोलंबिया, बिराजी जिस अक्षांस पर बार्सिक्ता पांतर नियूंतम होता है वह है भूमद्रेखा, क्या है भूमद्रेखा, यहां बरस पर वर्सा होती रहती ना इसलिए, कोलंबो, जकार्ता, मनीला, सिंगापूर में से, भूमद्रेखा की सरवाधिक निकटावस के थे, सिंगापूर, तो आप रेखा को देख लिए जे करक रेखा प्रिचाय मकर रेखा ये तीनों गोजरती हैं तो करक रेखा और मकर रेखा मकर संक्राथी के समय करक रेखा पर दोपर के सूर का उन्यांस उन्नतांस होता है च्छासरत पर संबलों पांट डिगरी करक रेखा बोजरती हवाईदुई यूएसे मेक्सको बाहे मास माती मौरितानिया नाइजर अलजीरिया चाड़ लीविया साओधीरंविस्ट सयुक्रव अमिराथ भारत भारत में बात करनें तो आठ राज्यों से गो मौरितानिया नाइजर अलजीरिया चाड़ चाड़ लीविया साओधीरंव मिर्स सयुक्तराज अरव अमिराथ भारत बंगलादेश मयानमार चीन ओमान ताइवां से मकर रेखा उजरती है ब्राजिल ऑस्टेलिया परागवे मैडागासकर अर्जेंटिना मोजांबिक चीली दच्छडी अफिका फ्रेंच, पॉलीनिसिया फ्रांस, वोस्वाना और नावीबिया करक रेखा याद रखें उत्तरी गोलाद में आपकी साड़े 23 दिग्री आप देखेंगी तो करक रेखा और नीचे देखेंगा आप दच्छडी गोलाद में तो मकर रेखा रहे की इसाड़ रात के अगर बात करें तो विस्वाव एक को नुट्स ब्रस के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं तो 21-21 मार्च विथबत रेखाता है, उत्री गोलाद में, बश का सबसे छोटा दिन होता है 21- 12 बीश um Chin 8 को दचछिम गोलाद में सबसे बड़ा दिन होता है 21- 22 Dec और जोट वहिट्वित जायryे में 22- 21 बीश West aint open जिसमें दुफायर आम की छाया सबसे छोटी होती है वो 21 जून है, क्या है 21 जून है, पितवी की उत्पत्ति और भूगर्विक इतियास, वह है विद्वान, जिसने सुझाया दिया कि पितवी की उत्पत्तिक गैसों और धूल के कड़ों सी वी, वो थे, वो, इसमेड, ठीक है, यह बिग्जानिक थे, पितवी की आई उने धारित करने में, जिस बिधी का प्रियोग करते हुआ है, यूरीनियम डेटिंग, महान हिम योग का संबन्द है, पिलिष्टो सीन योग से, ठीक है, आँगे है आपका, डाइनोसनल काल था, आस से लगबग 6 करोड से 70 लाग बर्षपूर, महादीपों के अलग होने का कारण है, वि अमेरिका, अफीका, और्टिलिया, पितिवी पर मूलता ये की रिसाल गूकन्ट था, जिसे कहते हैं, पेंगिया, महादीपों में से गौडवाना लेंड का भाग नहीं था, उत्री अमेरिका, ठीक है, पितिवी पर जीवन की पदरवाओ की पितम जीवास्म, मी साक्ष का का लगबक 3.5 बिलियन बर्स, यानि की 3.5 बिलियन बर्स कूल, वेगाटनाय जिन से जीवों के विकास को प्रभावित किया है, महादुपी विस्तापन एवं हिमानी चक, वलन किरिया परिडाम है परवत निर्माड कारी बलका, पितिवी के पिष्ट पर गतिक परिवतन लाने के लिए जिम्मेदार है, बिद्दु चुमकिये विकरन, भूतापिये उर्जा, गुरुत्विये वल, पिलेट संचलन, संचलन और पितिवी का गूडन और पितिवी का परिक्मन, इस सभी, चट्टानों की बारे में बात कर लेते हैं, सही कतन है, परदार चट्टाने पिति चट्टों में पाई भी जाती है, अवसादी सवलों के लिए कतन सत्य है, ये सेलें इस तरों में नेचे बेत हैं, बलगवा पत्थर एक परदार चट्टान है, क्योंकि पानी के नीचे बनती है, पानी के नीचे, अगने चट्टानों के लिए कतन साई है, बेकिस्टली है, और आर्टिस्टल ही यह दोनों ही होती है, कंगलो मरेट, ग्रेनाइट, सेल, बल्गवा पत्तर में से एक चक्तान में जीवास नहीं पाये जाते हैं, ग्रेनाइट में, इसमें ग्रेनाइट में, रोपांत्रेत, रोपांत्रेत, चक्तानों की उत्पत्ती होती है, अगने और त चल चट्टी दुनों से ग्रेणाइट उदा रहे हैं, अगने चक्तानों का, आउसदी अपने उदा रहा है बलगवा पत्थर चोनर पत्तर ओसला फालामुकि क्या जुला जुला जुलामुकि जुछत के सबसे मुंच है जलवास सबसे मुच्य फ्रवत अगर आपसे पूंचे तो को न क्वांस? माउंट कोटोपैकशी, पिधभी के अंदर पदायत के लिए मागमा, लाभाखीी को सौनी की फल होती है युकी पिलू टोनिKO चट्टान है, ज्वालामुखी उधगार नहीं होते हैं , बाल्टिक्स आगर मैं आपको ज्वालामुखी ऋधगार देखने को नहीं मिले, माउंट एटना परवत है, एक ज्वाला मुखी परवत है, ज्वाला मुखी परवत माउंट सेंट हेलेंस इस्तित है सेउधराज अमेरिका में, आप से पूछ लेगा कि माउंट सेंट हेलेंस इस्तित है कहा है सेउधराज अमेरिका में एक ज्वाला मुखी परवत है, मौना ल मुखी है Cotopaxi, Adena, Fugiama, Visubias, एक याई बार कुछ लेता है, सक्षरी है जो आला मुखी कौन-कौन से हैं ये आपके Cotopaxi, Adena, Fugiama, Visubias. अफीका का सर्वोच परवसेकर माउंट किली मंजारो अवस्तिते तंजानिया में किली मंजारो है एक अगने ग्री जो आला मुखी जिसे भूमद सागर के बेका सिस्तम कहा जाता है वह है इस्टॉमबॉली संविसार का सरवादिक सक्रिय ज्वालम की है किलाव कहा है किलाव सूची एक सूची दो एटना सिसली विसुबियस इटली एरिवस रास्तुई कोटोपैक्सी एकपडोर एवी सही समले नहीं आपकी ज्वालम की हुग है देश होग है माउंट रेनियर युएसे एटना इटली पेरिकुटिन मैक्सको टाल फिलिपिन्स एवी सही समले थे आपके सूची एक सूची दो माउंट किनावालू मलेसिया अलगोर्ज इरान ठीक है अकांका भुवा ए अर्जिंटिना किलिमंजारो तंजानिया सूची एक सूची दोनों समले थे ज्वालम की हो गया देश हो गया सबन काया पेरू कोलिमा मैक्सको माउंट मेरा पी इंडोनीसिया में देखने को मिलेगा अब भुकम के समदित कुछ मत्पूर्ण पॉइंट जानते हैं भुकम के समय जिन तरंगों का उत्भाय होता है पी एस एल यानि की प्राइमरी सेकंडरी और आपकी लेव यानि की सर्फिस बेव कहलाते हैं लॉंग बेव ठीक है भी मुक्तूर्जा की माप है भुकंप के मैंगनिटूड भुकम पी तरंगों के आयाम किसी उस मापन पर आदा रहे थे यह सभी कतान सत्त्त रेक्टर प्राइमानी का उपयोग होता है आपने केलिए भुकंब की तीपता किसे रेक्टर से सिस्मो मीटर मापता गूखम को सुनामी सब्दे जापानी बासा से लिया गया सब्दे जापान को वा ऐसे सहर जिसमें बिद्वहन्सकारी सुनामी नापकी अभी किरण का सामना किया था यह था फुकुस सीमा भारतियों महादीब का उत्तर पश्टिम पिदेश गुखम गरहन महादीवों से संबंदित देख लेते हैं व है महादीव जिसमें डेशों की संक्या अधिक्तम है अफी लिजland ऊपकी, 80 सबसे बड़ा महादीव है महादीवों के शिदफल के अनुसार नोपकिल में आपने याद रखेते हैं अगर आपको जोगरफी को कबर करना है तो मैंने एक बुक्स कबर की थी आपकी मानचित के नाम से और मानचित के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सुची बनी हुए उसमें सब कुछ आपका बताया गया महादीब क्या होता है आपकी पूरी स्तिती भी बताईगी कि इह हैं देश इन्हें इन्हें देशों के वारे में बताया गया तो अभी नहीं कहूंगा आपका अगर पेपर है तो मत पढ़िए अभी उसे लेकिन अगर आपका पेपर नहीं आपके बास काफी समय है तो आप उसे जाकर पढ़ लिए बहुत बिश्तार से पढ़ाया गया मुझे लगता है कि अगर उसे आप देख लेते हैं जियोगरफी का 70-75% बाग कवर हो जाएगा उसी से अगर आपने देखा होगा कि जब आपका मैपस में बताए जाता है कि देखिए है यह जवाला मुखी यह है महादीब यह देश यहां है तो आपको वह तर याद भी रहता है विश्के दो सबसे छोटे महाधीपों है उस्टेलिया एरोग महाधीप जिसमें पिति वैक्ती भूमी सरवादिक है उस्टेलिया में वह है महाधीप जो संसार में सरवादिक माध्डे उच्चाई पर है धच्च्री दौरग, अंटार इकीटिका ठीक है नीचे दिये गए एक दो तीन चार से चिनने बहुत दिक चितकरम साएं एंडी आपको यहां देखने को में लेगी और एंडी ब्राजिलियन सिल यह है ग्वाना ग्वाना उच गूमी यह है और अमेजन बेशन यह है यह याद रखिए दच्छडी अमेरिका का दच्छडी अम पुर्षते थे उत्तरफश्चेम अभीका में वह माधिव जिसमें उसके समकूर चित्फल में मैदानी बाग का पीतिसत सरवादिक है यूरोब में अब विस्की परवस्णी यहां देख लेते हैं परवतों का सागर का जाता है बेटिस कोलंबिया को परवतों का सागर किसे क पलंडिया विस्के सबसे उसी चोटियान पाय जाती है नवीन मोरतार परवतों पर विसकेिस अरभाधि कुलंबी संकला है एंडिज एंडिड परवसनडी जिस महादीर में श्तित्थ हुआ है कहांं दच्छिड अमेरिका में दच्छिडी आलफस परवत माला इस्तित है न्यूजी लेंड में, आलफस परवस नेड़ी का विस्तार वे फ्रांस, और टिया, जर्मनी, स्विजय लेंड में, एवरोप की एक परवस इंकला है, आलफस, राइट परवत पाये जाते हैं, सेज़द्राज अमेरिका में, भारत परवत इस्तित हैं, जर्मनी में, राइन नदी की खिनारी अवस्तित परवत थें, बिलेक परवत अवस्तित हैं, यूएसे में, पेनाइन इउरोप, अपलेशियन अमेरिका, और आलावली भारत का उधाने, ये पुरानी परवस इंकला हैं, सभी, डॉकेंस बरग परवस कह कहां देखने को मिलीगा, दच्छडी, अफीका में, एटलस परवत कहां देखने को मिलीगा, अफीका महादी, मुरक्को, अल्जेरिया, ट्यूनिसिया में, ठेक हैं, ये आपके सूची समलेते हैं, परवत हो गया और देश, अले गनी, यूएसे में, केंटावियन, स्पैन, अल्बुर्ज, इरान, मेकेंजी, कनाड़ा, सही समलेते हैं, सूची एक, सूची दो, परवत हो गया और महादी, कॉस्ट, सिसको, ऑस्टिलिया, मेकेंगले, मेकेंले, उत्री अमेरिका, अल्गास का, अल्बुर्ज, एउरोप में, किलिमंजारो, अफीका महादी में, सूच परवत हैं, आलपस परवत, वलिद परवत है, बोश्जेस परवत, धरानसूत परवत है, बिन्द, अफसिष परवत है, फ्योजी, आमा, ज्वाला मुकी अब बात करते हैं पठार इवं घाटियां तिबद के पठार की समुद्ध तल से वह पूचाई कितनी है पांच किलो मीटर दच्डी अमेरिका में खनीजों का वंधार कहा जाता है पेंटागोनिया के पठार को संसार की चत रोप आप दा वर्ल्ड किसे कहते हैं पामीरी के पठार को सेटराज अमेरिका के दच्ड चर्ड केलिफॉनिया में इस्तित मेर्टक घाटी डेथ वेली उधारन है रेट घाटी का सैतान का गोल्ब कोर्स डेविस गोल्ब कोर्स नाम से पिसे दमित्यू की घाटी ड्यैठ पेली इस्तित यूएशे मेर्टक घाटी जानी याती हैुआ अग्ति दिक उठनता के लया अग्रेट पन्जिर्स मीर्ड चाहटी अवस्तित है अफगानिस्तान में से जुत्तराज अबर्सिन अवस्तिते ल॥्ति 2008 में इस्तित देख से विस्तित यермाशार stacked कं मीर बात कर लेते हैं सुस्पदेश या मरूस्थल, कथन A, कथन A, मरूस्थल सास्वत उर्जा उत्फादन के प्रभावकार इस रोत हो सकते हैं, बिल्कुल सही है, जितनी उर्जा मानव जाती एक बर्स में उपभूक करती है, उससे अदे कूर्जा मरूस्थल 6 घंटे में सूर से परापत कर लेते, यह भी सही है इसलिए आप देखता है कि यह डोनों घतन सही है और R1 की जही भ्याक्या क्या वोला, इसलिए आप देख रहे हैं कि नभी करनी उज्चा पर विशchlagen द्यान दिया आँए आजकल, आपने देखा हमारे देश में भी, जबसे नई सिक्रकार चाहिए समझ रहें तिसलिए पानी से बनाने वाली उजा पवन उभ्जा सोर से बनाने वाली उजा इन सभी बर बात की जा रही है पर प्रीभासित किया जाता है उस छिट पके रूम में जहां 12 गड़ सा 25 सेंटीमीटर से कम होती है कितनी 75 सेंटीमीटर से कम हूद दिय mundiui मिस्व का सबसे बड़ा रेगिस्थान मरुष्थल सहारा ऐसंसार के सरवादिक जन τους चल पहुंच आप से तुसाहरा है कला मकान मरुष्थल वस्ते हैं चीन में उप ब्रॉस्तल हो गये सुनोरन सेविक दराज अमिरिका तकला चीन, काराकुम, दरुकमनिस्थान, गिफसन, उस्टेलिया, दस ते लोट अवस्थे थे इरान में, और गोवी मरुस्थल मंगोलिया में देखने कुम लिगा, दस छेडे सी आगे सचे बड़ा मरुस्थल थार, आठाकामा मरुस्थल अवस्थे उत्तरचिली में, पितभी का स इसमांतों में प्यापारिक परबन पट्नी में पाये, कालाहरी मरुस्थल अवस्थित, बोत्वानाउ नवीos, ब्रपीया, दकषडविया यह आपके धास हो गया है, है व्मयाद, आपने देखा होगा कि 제품 Inc, अ और बार आपके questions इससे बन चुकी है direct और मैं तो इतना कहता हूं कि इन्हें बड़े अच्छी रट लीजे क्योंकि इनसे हर बार मुझी लगता है किसी ना किसी पर इच्छा में आपके देखेंगे इसलिए तो बोलता हूं चाल से पांस साल के questions आप पेपर आप लोग उठा के देख लीजे जिस भी exam की आप तयारी कर रहे हैं क्योंकि आप देखेंगे गूसमे questions आपको देखने को मिलेंगी यह questions घास हो गए घास के मैदान हो गए और इस्तिती हो गए पेरी या पेरी घास के मैदान की आपसे पंबाज ये लानोस की पूंचे तो दच्छडी अमेरिका में अर्जिंटिना में, इस्टपीज एउरोब में, बैल्ट दच्छड अपीका में, देश और घास के मैदान, सवाना कहा है, केन्या में, सवाना, केन्या, पंबाज, अर्जिंटिना, लानोस, लानोज, सवाना सर्वाधिक विस्तार है अपी का माधि मैं धक्षडि अप्रिका कर्षा बिख्ष रधे मैं चलम थाका हे पंपा स suisॉन और आपकी विस्त्र के देस हो गाय उनकी शीमाएं होगें जनसंख्या के अधार पर संसार के सबसे बड़ा देश चीन भारत का नंबर शेकेंड कहा जा रहा है कि कुछ समय के बाल बाद हम लोग चाइना को भी पीछे ठोड़ देंगे नंबर वन पर चाइना जनसंख्या में अम लोग बन जाएंगे क्योंकि आप लोग किसी चेर्ट में प्रगति कर रहे हैं हो या नहीं लेकिन जनसंख्या में रात दिन आप लोग लगे हुए हैं प्रगति करने के लिए बराजील कनाड़ा चीन और सहित्पल की आधार पर सही और वही करम है, पहले कनाड़ा, सहिवद्राज जमीरिका, चीन, ब्राजिल, दिये गए देशों के छेटपल की दिर्ट्री से सही और वही करम है, अर्जिन्टीना, भारत, और के लिए ब्राजिल, देखें एक बात बताओ, जनसंख्या में आप से पूँचे तो रूस, रूस बाता है, और अगर जनसंख्या के मामले में पूचे तो भारत का नंबर दूसरा है, और आपका, क्या है, आपका चीन है पहले नंबर, चीन पहली नंबर, सातवा नंबर थोड़ा देख लिए, ये डाउट मुझे हो रहा है, क्या होगा है, डाउट हो रहा है, दक्षे देशों में से चितपल की द्रिष्टी में सबसे छोटा देश है, माल्दी, वो है देश जिसका समुद्ध तर्टुरे का सरवादिक लंबी है, एक कनाड़ा, भारत के साद सबसे लंबी इसका लिए जिकिमा है, बनाता है कौन सा बंगला देश, आपको मालूम चाहिए हमार हमारे देश, हमारे मतलब आप सोचिए, हमारा देश किन-किन से लगता है, पाक जनल दमरू आप देखेंगे एक भी भारत और स्री लैंको को अलग करती है, ठीक है आप लोग पाक जनल दमरू के द्वारा जोड़े हुए है, हमारा पड़ोसी आप देखते हैं बंगला है, भूटान है, उसके बाद देखते हैं आप लोग चीन, याद रखिए चीन हमारे तिबबत जब से हड़क लिया है चाइना ने, तब से हमारी सीमा चाइना से भी लगने लगी है, आपने देखा हुआ मैक मोहन रेखा, जो चीन और भारत के भी इतिबबत भारत के भी उठाने लगा, जो हमारे टुकड़ों पर पूरी तरह से पलता था, समझ रहें, एक वही है, एक समय आप देखते हैं नहीं थे कि किसी गुंडे को आप पाली है, या किसी भी बेक्ती को आप पाली है, वो कुछ दिन में इतनी आवाई उठाने लगी कि हम से बहस करने लगी तो यही है आपका दिखा जा रहा है नेपाल में, उसके बाद आप चलते हैं हम लोग पाकिस्तान से, सीमा हमारी लगती है, बड़ोसी है हमारा पाकिस्तान, भारस से यह लग हो कि बना था, समझ रहें नहीं, उसके बाद आप देखेंगे, अफगानिस्तान, पियों के बाला हिस्सा आपका अफगानिस्तान से लगता है, ठीक है, आपका जो यूरो, जो अफगानिस्तान है, पियों के बाला हिस्ता लगता है, जो पाकिस्तान के कप्चे में, तो याद रखिए अगर पूचे, आपसे कि अफगानिस्तान से सीमा हमारी लगती है, तो कहिए हाँ, बरना वो क्या कहेंगे कि आप लोगों ने हाँ मान लिया, कि नहीं लगती है, इसलिए आप नहीं बोड़ाएं, तो हमारी सीवा लगती है, ठीक है, अगर आप से पूचे, छेटपल की बात कर रहा था, तो रूस पहले नमबर पर, कनाड़ा दूसरे नमबर पर, अमेरिका तीसरे नमबर पर, चीन आपका चौरे नमबर पर, घुराजील पाचवे नमबर आगे चलते हैं हम लोग, नीचे के मांचित में कुछ देश दिखाए गए, जो पूरवरती सोवियत संग की भाग थी, उनके साथ, जल पेंटर रिखांकित करने के लिए दिखाए गए, कौन-कौन से, यहां दिखाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच में आंकित देश हैं, करमसा हैं, कजाकिस्तान, आप देखेंगे, कजाकिस्तान, तुर्कमिनिस्तान, तुर्कमिनिया, माँ परिये, तुर्कमिनिया, उसके बाद आपका, एक सेकंड रुखिएगा आप लोग, मुझे डाउट हो रहा है, इसमें भी, यह, इस बड़े, बिचित टाइप का देश है, यह आपका चार लिखा हुआ है, ठीक है, कि एक है, बड़ी परेशानी है, भई हो सर, कोई एस, इसलिए उसमें हम लोगों ने बात कर ली थी, आप लोग थोड़ा देख लिए, जरू लेजिए उसे, कि मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए सहुलियत होगी, मुझे तो पता नहीं, लेकिन आप लोगों को सहुलियत होगी, कजाक्रिस्तान, आपको एक देखने को मिलीगा, एक सिकेंड रुपी है आप लोगों, देखे हमारे प्यार अभारत हो गया, इसमें आप देखें, हमारी पढ़ोसी स्रीलंका हो गया है, इसके बाद देखेंगाम Wennimar हो गया,sell gelad hydraul दि ment Confania, नेपाल, भू टाल चें, पाकिस्तान अफगानिस्तान हम दें बात कर रहें थी यहा ठीक है यहां देखिए आप लोग यह उसमें किलियर नीरा आहा है न देखिए आप लोग थोड़ा दिख नीरा दिख नीरा इसलिए तो इसमें आप देखेंगे यह तजाकिस्तान हो गया तुर्गमिनिस्तान उजविकिस्तान किर्गिस्तान और कजाकिस्तान ठीक है एक बार आप लोग फर से देख लेजे तजाकिस्तान किर्गिस्तान उजविकिस्तान तुर्गमिनिस्तान और कजाइस्तान कजाकिस्तान ठीक केश्वियंस आगर से नहीं लगती है आर्मेनिया की नहीं लगती है दिया गया कच्छा खाका मांचित मत्यपूरु के एक बाग को पिदर्सित करता है ABCD से आपको इसे अंकित करना है एराक आपको देखने को मिलीगा सेरिया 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 कभी-कभी ऐसा होता है कि इतना मतलब आप सूचिए कि हम लोग मस्त हो जाते हैं पढ़ने में कि हम लोग भूल जाते हैं कि बैटरी लो हो रही है लेक्टॉप की समझ रहे हैं यही होती असली पढ़ाई कि जब मैं बोल रहा हूं तो आप लोग भूल जाएं कि कहां जाना है पढ़ाई पर द्यान ने पूरा तब जाकी सफलता मिलती है इसके बाद आप देखेंगे यह है आपका इराग साउधी अरभ उसके बाद यह जॉर्डन हो गया एवी-सी-डी इसड़ साजी सीमा हैं लवनाल, सेरिया, जार्डन, मिल्सकी चीन के साथ सीमा बढ़ाई रूस, कजाकिस्तान, करगिस्तन, तजाकिस्तान, और अफगानिस्तन, भारत, नेपाल, मुर्टान, मेंअर्मार, लाउस, मेतनम, उत्री कि आप अगर फिर से बोलाओ अब अगर आपके पास टाइम है तो उसे जरूर देख ले हैं वाइल्ड मैप्स को जब लोगों ने कवर किया था पूर्ड सभी दे सको क्या है कि उन्हें जब चाइना की बात की थी तो चाइना के बारे में बताएंगा था कि देखे एरती मा अफगानिश्तान पाकिस्तां नाइत भारत नैपाल-वूटान कि पर कि ए निखेंगे आप लोग यहां है उत्तर को रिया यह है ऊपर आपका यह नीचे दच्छर को रिया ऊपर आपका रोस है मंगोलिया भी लगता है ठिक ध्यान देजिए नीचे दिए चित माल चित पर ध्यान दिना एक तुती चार से अंकित देश करम सा हैं लीविया सुमालिया नाइजेरिया और नाभीबिया ठीक है आगे चलते हैं हम लोग हॉर्ण ओफ अफिका सुमाली प्रायदिव के अंग है सुमालिया एतोपिया रिटिया जिबूति वह देश जिसकी सिमा एडियाटिक सागर से लगी है अल्वानिया, बोसेनिया, हर्जे गोवीना, क्वेशिया, स्लोवीनिया, मोटे नेगरो, बालकंदेश हैं, अल्वानिया, बोसेनिया, हर्जे गोवीना, और बुल्गारिया, ग्रेश, क्वेशिया, सर्विया, स्लोवीनिया, रॉमानिया, ठीक है, सेरा लियोन अवस्केते, प पॉलेंड युक्रेंड बेलारोस लाट्विया मैंसे लिथूनिया की सीमाबर्ती देश नहीं है युक्रेंड क्थन सत्थ है इंग्लेंड युनाइटिट किंगडम की कुलचितफल का 60-30 से कम में फैला हुआ है कि ओसीनिया के नाम से अभीघियर के भगुली समूह में समलित देशों की संख्यार24 है कितनी कितनी 14 है इस तेसों की समगों में समले थे नौर्वे स्वीडन उत्त्री पिलने बोगलिक आदाद पर स्वीडन नौर्वेग डेर्मार्क एतियासिक एवं सांस्कितिक एवं भासाही आदाद पर तजाकिस्तान तुर्कमिनिस्तान उजवेकिस्तान रूस में से एक सीमा आप लोग ऑस्टेलिया के अंडर में आता है ग्रीनलेंड ये डेन्मार्क के अंडर में सांता क्रोज यूसे मार्टेनिक या को फिराज वह देश जो भूबली ग्रूप से अमेरिका में श्तित होने पर भी राज्जितिक द्रिश्टिश यूरोप का भाव है तो आप देख करना है आपको देश्ट के दुईप हो गया और सवामित वाले देश एल्ऊसीयन दुईप यूसे में वियर दुईप नॉर्वे ग्नेलेंड आपको डेन्मार्क में फेंजोरुजोर्सेफ दुईप लोग में यह जो भी आपके पर चाहिए आपके कोई नदी हो यह विए स्थल्वद्द आफगानिस्तान लाइविरिया लाउस और लगजंबर्ग में स्थल्वरुद्ध देश है लाइविरिया क्वाइविरिया अफीजिए देसों अंगुला चाड केनिया सेनिकल में से स्थल बिट देश है चाड दच्छिट पूर भी ऐसे ही देशों कमबोडिया लाओस मलेशिया और थाइलेंड मैसे इस थल अवरुद देश है यह आप देखें कि लाओस बॉलीबिया है एक स्थल बद देशा अपका यह सही सुची हो गई सुची दो रैड कलेप रेका आप ज पूरेंड रेखा तब भारत और अफगानिस्तान के बीच थी जब पाकिस्तान हमारा रिस्सा था अब यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है ठीक है आंगे वो सकता है कि ऐसा दिन आये कि पाकिस्तान हमारे कब जिम है आ जाये पुरा तो हमारी सीमा यही निलधार रांकिरिए वहाय बहादित जिसमें कौकी इस्थल रुद डेस नहीं ही वह उत्री अम YEका इस्थल महादित अफगानी सतना हंग्री स्विजल है दच्चिड सूडान के लिए सही कर्म है यही एक मक्षनदी ब्राइट निल है अंतर महादी यूपिय देश है जोर्जी या तर्की अजर्वेजा नहीं है भू आवद देश देशों के पुराने नाम की बात करें हैं हम लोग पुराना नाम और नया नाम थायलेंड को पुराने नाम क्या था स्याम ताइवान फार्मोस अिर्azy मेस्वोटामिया आप लोग मेस्वोटामिया की सबित्तर सुनते ना ज़ब हमारे की हड़ाक पकाल था उस्तमे इस समकि-भात कराऊं मियामार को आप लोग बर्मा के नाम से जानते थे पहले बरतमान नाम हो गया बुराने नाम Harare , इससे आप लोग Salis planting की जानते थी पहले नम से जानते थी वहें पर छिदड़े रोड़ को स्या के नाम से आपको enhance के नामूट पोल्ड बिलेर के नाम से जान देते, जिम बॉम्बे पहले जाना जाता था, दच्छेडे रोडसिया के नाम से, ठीक है, फिर आपका अंतराष्टी सीमा रेखाएं, वह है नदी जो अंतराष्टी सीमा बनाती है, रियो ग्रांडी और राइं, रियो ग्रांडी नदी सीमा बन कि आप देना है दिहान देना है अच्छे से मालचित में बिन्दों से बनी टूटी रेखा है दूरेंड रेखा कि यह समझ रहे हैं यह आपका वलुचिस्तान पंजाब राजपूताना अफगानिस्तान मैगबुहन लाइन रेखा बनाती है भारत और चीन की बीच बारत चीन इसे नहीं मानता है याद रखिए तिब्वत और भारत की बीचुगा करती थी और अंग्रेजियों की समय की थी इसी को लेकर तो आप लोग विवाज चल रहा है देखते रहते हैं हम लोग इसे मानते हैं रेड़ ख्लेप लाइन सीमा नेजारत करती है भारत और पाकिस्तान की बीच अर्थी समांतर रेखा सीमा रेखा विवाजीत करती है उत्तर कुरिया और दर्चिट कुरिया को यह भी कई बार मुंचली गई है बैगी नोट रेखा थी फ्रांस और जर्मनी की बीच बिली जना, सेसल, विक्टोरिया, सेरा लियून, फ्रेटाउन, उजवेकिस्तान, तासकन, वह नगरत जो किसी देश की भूदपूर राधानी नहीं रहा है विस्ट बेंड और टिया कई लोगों ने पूचा है कि इसके लिए क्या किया जाए क्यों कि देश देखिए इतने ह उनके बारे में, मुझे नहीं लगता है, संभा हुए, आप लोग उनके लिए नहीं हर किसी के लिए, सभी देशों के बारे में मात्पूर पॉइंड रटपाना बहुत बड़ी बात हो जाती है, ठीक है, तो इसके लिए क्या किया करियेगा, जिस साल आप लोग पिपर दे उस तार जो भी देश करेंट में रहता है, चर्चा में रहता है, उनी के बारे में आप लोग मात्पूर जानकारी कटिक कर लिया करियेगा, और उनी से कुष्ट्यान से देख जाते हैं, इसलिए आप करेंट पढ़ते हैं तब आपको सब कुछ बता दिया जाता है, म्यानमा ब्रागवा, मानागवा, मानागुवा, डौमिनिकन, रिपलविट, सान्टो डॉमिंगो, युगांडा, कपाला, उज्वेकिस्तान, तासकन, युगेंड, कीव, पेरु की राध्दानी है, लीवा, बेन आदेश की राध्दानी है, उस्ट्या, लोगी लाट के लिए विस् वलियाह की सनाहिया यहामन की HDMI ता जांगिस्तान की सुची 2 देश हो बुलकारिया सूबिया की जुच्जा तिवलिसी आइसलांड की ए थीवड क्याविग है डेश हो गया आपके राध्धानी साइपरस निकोसिया लेबनान बेरूद तर्की अंकारा देश राध्धानी चीन बिजिंग कनाडा ओटावा और अस्टिलिया केनवरा रोस मास्कोर देश हो गया राध्धानी बुरुंडी इसके राध्धानी है बुजों बुरा कजाकिस्तान अस्ताना लाउस विर्दियाने माली बमापू देश राध्धानी इनलेंड हैलसिंकी बॉल्विया लापाज इतोपिया आधिस अबाबा ये भी आपके सही सुम लेते हैं सूची ए अजर्वेजा बाकु गेंबिया बांजुल लाट्विया रिगा देश और राध्धानी ब्राजील ब्राजिलिया क्यूबा हवाना कुष्टारिका सेंजोस पेरु लीमा आईवरी कोष्ट यामु सिको देश राध्धानी फीजी सुबा फिल्लेंड हैलसिंकी गवाना देश राध्धानी स्रीलंका कोलंबो माल्दी माले जंबंबे हराले मौरिसस पोर्ट लुइस ठीक है सुची एक सुची दो देश तजाकिस्तान दुसांबे तंजानिया डोडोमा सुजलन बर्ण देश राध्धानी पलेश्टाइन रम लल्ला ये राध्धानी स्की देश हो गया राध्धानी बेनेजुएला कारकस निवजिलेंड बेलेंग्टन कोलंबिया बगोटा साइकरस निकोसिया सुची एक सुची दो राध्धानी होगी देश बिंड हाग नाभीबिया अक्करा घना निरोभी केन्या लोसाका जांबिया अभूजा नाइजिरिया राध्धानी होगी देश कोपन हेगल डैनवार्ड वल्ल दर्द जर्मनी पेरेश $Oslobetween Norway राध्धानी धर्ष बड़ापेश अंगरी कईसाना किसासा किनसासा जरे वलेंगंटन न्यूजिलेंड देश है बख vitके नगर होगया आपके एक अथन, संसार का अधिकांस महा नगर 30 चित्रों में वस्तित है, सही है, वियंतराश्ट की महारशागरे मार्गों की द्वार हैं, आर दोनों सही हैं, आर एक ही सही व्याक्या भी कर रहा है, एक जील हो गई नगर, एरे जील, डेंटाइड, मिसीगन, गेरी, ओंटार्यों, ह स्यान के थे, अस खावाद, फिर से आपका देख रहे हैं, आप लोग, एक बात फिर से चलते हैं, हम लोग मैप्स पर, एक मैट रूबी हैगा, आप लोग, देखिए आप लोग, क्या देखना है, यह देखना है, दो सामबे किसकी राध्धानी है, तजाकिस्तान, उजबिकिस्तान की तासकंद, और आप देखेंगे, इसके बाद दो सामबे होगे, अस तुगत तुर्कमिनस्तान की होगे, ठेक है, इनसे क्या है, direct questions कई बार यह राध्धानीया भी लगा लगाने के लिए आ जाता है क्या जाता है राजधानिया लगाने के लिए आ जाता है तो यहां आप से पूछ लेता है कि तुर्कमिनिस्तान की अस्वगत और आप देखेंगे तजाकिस्तान की दोसामबी उजवेकिस्तान की तासकन करगेस्तान की विसकेक ठीक है यह याद दी में अंकित नगरों के नाम से सुम्लित करना है यह आपका लागोस यह आपका भी क्या हो गया क्वालालामपुर यह आप देखेंगे नेरोवी ठीक है और नेरोवी डार्विन डार्विन यहाँ आपको अफिका मैं देखने को में देखा अधी के थोड़ाव प्रेंट मिस्टीक हो जाता है ना जब प्रेंट आउट निकालते हीक्त अलास्का क्या हिससा है यह क्या हिससा है। एक हिससा है? एक मप मेप्स में आप लोगों को दिखा दून क्या देखें, यह है हमारा भारत, यहां नेपाल, पाकिस्तान, यहां देखेंगे लाउस, थाइलेंड, कमबोडिया, बेतनाम, ठीक है, हनोई, यह सभी आपके देश हैं, मलेसिया, मलेसिया कुलाल, कुलालामपूर देख रहे थे आप जो, यह कुलालामपूर, यह मलेसिया की है, इसकी, मलेसिया की, यहां पड़ेगा सेर्मलेसिया आपका, ठीक है, डार्विन आपकी दार्विन जिसकी बात कर रहा था, दार्विन, अफिका में पढ़ता है, मात करिएगा अफिका महादीब, चलते हैं, देखें डर्मन यह है डर्मन आपका ठीक है दच्छी रफीका में कैप टाउन इस अभी यह है कि मुझे तो लगता है कि अगर अभी नहीं चलिए पेपर हो उसके बाद आप लोग पेपर की बाद भी इन्हें अच्छे से पढ़ लिए उसे ठीक है क्योंकि इनसे कुर्श्चन्स भी मन जाते हैं और सरल भी रहते हैं लेकिन आप लोग गलत कर देते हैं कैलिव कैलिपोनिय या USA की केंप वेल पालो अल्टो सांता रौसा इबं सांता के लारू मैसे सिलीकौन घाटी के अथ्लकाय अवस्तित नहीं सांता रौसा नहीं दच्छिड अफीका की क्यामेंटेस देटाउं में कहा है off Τबाौं में कहा है सिलिक त कि सिलिक न्हें का आफस्तित डेके लेकि इसलामाबाद, गुजरानावाल, गुजरानवाला === पाकिस्ताई है कंधार अरिस्तित है दचछडम कि किरम व्य वस्तित थैं लेस्म, लंदन, फैंग़िट, बेरूल, दच्चेडेसिया में सबसे अधिक उंचे इस्तल परवसा नगर है लेहासा एस्थान हो गया देश अरो विले भारत में बैकानूर कजाकिस्तान बाडूं ए इंडोनेसिया वट्टिक कलोवा एक चीन स्रीलंका सुची एक सुची दो तस्मानिया ऑस्टेलिया का एक प्रांत है इटली का स्वायदपिदी से न्यूफाउंड लेंड कनाडा की पूर्वी भाग में इसके थे दर्बन दच्च्डेफीका में निकोसिया साइपरस में वह दिस जो आर्केटिक बेट की दच्च्चन में पाया जाता है आइसलेंड संसेटी आवस्ती थे दच्च्डेफीका म यह देष हो गए और सबसे बड़ा नगर कनानाडा की बात करें तो तोरेंटू डरीष की एंतेस्त नाइजेरिया लाव्यस शीरियांड एंसकस ठीक है सहर हो गए, नगर सहर हो देश, दावुस, स्वीजलेंड, बार्सिलोना, इस्पेन, आउकलेंड, न्यूजिलेंड, कैडी, केंडी, स्री लंका, काटो मैदान जिस देश, में इस्ते थे हुआ है, जापान में, मैक्सको देश इस्ते थे, उत्तरी अमेरिका महाधी में, काम इस्ते थे, अफीका में, माल्टा वर्स्ते थे, भूमत सादर में, इन अगर हो गए, अब अप्छांस हो गए, जकालता की बात करें, तो 6 डिगरी, 12 मिंट, साउध में, सिंगापूर, 1.3 डिगरी, नौर्ट में, बेंकोप, 13 डिगरी, 45 मिनिट, नौर्ट में, हनुई, 21 डिगरी, 2 मिनिट, नौर्ट में, भॉलिक, भोगुलिक, उभमान, पक्षी ओं का सूर देंता है, उत्री दीरोपर, पक्षियों का महदीब के नाम से जानते हैं, दछ्डी अमेरिका को, सोची होगा है, सोची होगे, सोची होगी, न्याग्या पुरपात कहां देखने हैं कुमलेगा, निवार्क सर्म, जजार जीलों की भूमि किसे कहते हैं, को एफिल टावर का है फेड़ पैरिस में विस्कवी चत किसे कहते है पामरी के बठार को अन्द महादीब किसे कहते है अफीका को ठीक है मौतियां का दुई प्याफारत की खाड़ी का मौति कहते है बहरीन को दोमनागर के नाम से जाना जाता है सिकागू को पूर्वी समद्धी की सौमनी कहा जाता है सिरे लंकाफर।। डच्पडी अमेरिका के हुआ नग्र जो अपनी चोड़ी सड़कों के कारण अमेरिका की पैरिस कहलाता है। पिवनस आयड़, सेबतराज अमेरिका का वहाराथ जिसको विलू ग्रास इस्टेट भी कहा जाता है, कैन, टोकी, तरकी का वहार है नगर जो पक्रश्यम का द्वार कहलाता है, इस्तावल, वह देश जिसको स्वेत हाती की भूमी कहा जाता है, थाइलेंड, सुर्य उधर का दि आटमी कहा जितो है, थाइलेंड, बोशा का जिसको स्वेतल, सबसे गहरा सागर है, दच्छन-चीन सागरret, फिथवी की सतय वह भाग जो, पानी से डगा हुआ लगभक, दुभक्त, दोतीयाई, एक है समुद्री तल परपिधवी के केंदर के सबसे निकट इसते थे उत्री धोर, क्या है उत्री धोर, डेटम रेखा इसते थे, समुद्र तल की चेते रेखा जिसकी, जिससे उचाही तथा गहराई की माप होती है, हमारे जल मंडल का सबसे बड़ा भाग है, प्रिसांद महासागर उत्री तथा उत्री एवं दच्छिरी अटलांटिक महासागर दोणियों के मद्द से गुजरता हुए हिंद महासागर दोणियों और पर ऑस्टिलिया तथा अंटारिक्टिका के बीच से दच्छिट पिसांद महासागरी दोणी में प्रविश करने वाला कटक है, मद्ध महासागरी है कटक, 90 इस्ट रिज इस्ते थे हिंद महासागर में, भूमी में गुरुता कशन जल रहता है, एक तेहाई, एक्मोस्पेर से कम तनाव, सत्य कतने पित भी करा है, उपयोग के पिता, कोल प्राप्त जल की मात्रा के लगभग एक पितिसस्त से भी कम है आपका, ठीक है, जो आप सुद्ध पानी कहलते है, जो पीने यूग होता है, ठीक है, और 99% एक तरह से आपते ही हमारे पास वो पानी मतलब बेकार है, हमारे उगरे में मिदू जल की सरवादिक मात् पितवी गरे पर अरिकांस आलवण, जल, बरब चतरक और हमनत की रूब में रहता है, सेस आलवण, जल का सबसे अधिक भागए है, भूमीगत जल की रूब में, मा सागरी नितल का सबसे विस्तित भागए है, गहरे सागरी में मैदान में, यह विस्त के प्रमुक समूद्र तर्कीज देते, काला सागर और भूमद्र सागर की मद्देश देते, सागरों का पश्चिम से पूरुष सही क्रम है, भूमद्र सागर, काला सागर, केस्पियन सागर, अरल सागर, एक बार मैं में चलिए आप लो, देखे, यह है एसिया महादेव, यह आपका यूरोप, यह ओस्टेलिया, ठीक है, यह आपका फिवाद का महादीप हो गया, उसके बाद आप देखेंगे, यह आपका दच्चिडिय अमेरिका, यह उत्रिय अमेरिका, यहाँ आँ देखेंगे, आप लो, अनतारी की ठीका, यह भूमत्य सागर है, ठीक है, एक किषने सागर हो गया, केस्पियन सागर, आंतरिक सागर है, केस्पियन सागर, जिस महा सागर से सारगेसु समदी थे वह उत्री अट्लांटिक, सारगासु समुद्र की विशिष्टा है, विशिष्ट समुद्री वनिस्पती, इटली से सिली, स जिसकी सीमा बहुमद्द सागर से नहीं मिलती है, एह चार, कौनसा चार देश, जिसकी सीमा बहुमद्द सागर से नहीं मिलती है, महासागरिय धाराओं की बात करें, तो महासागरिय धाराओं को प्रभावित करने वाले कारक हैं, पितवी का आ, आवर्तन, बायुदाव और महासागर्य जल्का गहनत, महासागर्य धाराओं से संबंदित कतन है, आप देखेंगे महासागर्य धाराएं महासागर्य में जल्का, मंद, भूभाग, भूपेष्ट, संचलन होती है, महासागर्य धाराएं धाराएं पितवी का ताप संतुलन बनाय रखने में साहिक होती है, महासागरी धारा है मुकता सनातन पवनों द्वारा चलायमान होती हैं महासागरी धारा है महासागर सन रूपन द्वारा पिरभावित होती हैं हिंद महासागर में सागर धाराओं की नेमित जिसा में परिवतन की उप्तरदाई का रखे हिंद महासागर में मांसोनी ब्रवा का पाया जाना अगुला हास धारा चलती है के हिंद महासागर में कहां हिंद महासागर में आपका पड़ोसी है हिंद हिंदोस्तान उत्री अटलांटिक ब्रवा का द्वारा सरवादीक लावनवित होने बाला देश है नौर्वे दच्छेड इए अट्लांटिक महासागर के सीतल धारा है बैंगूला दच्छेड अट्लांटिक महासागर में धाराओं के एक पूट बेट के मिरबार में योगदा नहीं देती है कनारी धारा यह सभी जो ठंडी जल धारा हैं कहां आती हैं कौन आती हैं कैसी इस्तिति हैं सब के बारे में बात की हुई है जाईए आप लोग देखते रहे हैं सूची एक सूची दो ब्राजिल धारा यह आपको दच्छिड अटलांटिक महासागर में देखने को मिलीगी अमबोट धारा दच्छिडपूर प्रिसांथ महासागर में गल्फ इस्ट्रीम उत्री अटलांटिक महासागर अगुलस हास धारा हिंद महासागर गल्फ इस्ट्री है कि पर आपकी सूची एक सूची दी पस्छमी बायू के चिति के ऊपर से पूरवक्ती ओर चलने वाली देंगे घरा गल्व घरल दा रा है यही पक्तार मह सागरी कि माह 1700 अधिय है विस्वाट है यह सोरी कि ते घराओं इसलिन साइब्साब के डारेक्ट बन जाते हैं महासागर्या जल में लबनता को अधर्स आता है हैलो कि लायन रहा सीफ़ाय को सागरी लबनता क का मुख्षृत नौध कि सागरें जल की लबनता में अधिक्तम यह उतान होता है sodium chloride का किसका sodium chloride का वो इस तम लवरता पाई जाती है one turkey one जील टर्की में समुद्र में घनत बढ़ता है तो ऐसे लवरता बढ़ती है किन्तु गहराई कम होती है great salt इस्तित है USA सविप्रा जमेर का में अरब सागर की पानी का उस्तन आपने 36 ppt जार भाड़ा मासागर में जार भाड़ा की उत्पति कीकारण गुरुता करशन अपके अंदर्यबल और अभिके अंदर्यबल ये तीन आपित्यक छोच्छि जो ट्वार उत्पन होने का करण पितवी का पित्विका अप्यंदरियवल कफन और कारण लगू जुआरभणाओं की समय औरalay शामन निमन जुआर सामन से निमन तर तर होते हैं बिल्कुल सही है लगूर जुआरभणा बेहत जुआरभणा की विप्रेद पूर्ट चंद कि इस्थान पर नौशंद की समय होते हैं, एक गलत है आपका, आर एक सही है और आर कथन गलत है आपका, कथन ए सही है कारण आर गलत है आता है, बेहत जौार आता है, जब सूर पित्वी चंदवा, एक सीधी रेखा में होते हैं, तब आप देखेंगे, बेहत देखने को मिलेगा मासागर में उची जल्द तरंगें होती है miejsc चंदवा की कार्य दे मासागरी और वर्स्थानल सकत screening अंद महासागर मैं एस सेंडड़ी अंद महासागर मैं जिसका सबसे गहरां समुद्री गर्त है tik मेरियान गर्ट इस्तित है हिंद महासागर में ठीक है चैलेंजर आपकी मेरियान देखने को मिलेगी आपको पिसांत महासागर्ण विस्त की पिरमुख नदियां अभवाचिती की दिरिश्टी से विस्त की सबसे लंबी नदी है अमेजन वह नदी जो विस्वत रेखा वो पहऴित होते हैं, रवाणडा बुरुन्डी, आर कामगो, क्या इतोपिया, सुडान, दचिल, सुडान, मिस, नील नदी यानि कि ब्लू नदी निकलती है, ताना जिल्से, किसे ताना जिल्से, मिस्स नदी का उपभवार है, बिल्कुछ सही है, वह सहारा मरुस्तल में एक न जानमार के पास, A-C-I की वह नदी जो दच्छड को प्रभावेत होती है, साल्विन, A-C-I की सबसे लंबी नदी कौन से है, यांग्टी सी, ABC के रूम में चन्नाद के अबवाय दोणियों का नाम है, पराना नदी, गंगा बरंपुत नदी, और यह आपका जंबेजी नदी, सिंदू नदी, देगे मांचित में अंके टेवी सीड नदीों के नाम है, यूखौन नदी, मैकेंजी नदी, सेंट लोरेंस नदी और इनोको नदी सर और आमू नदियां गिरती है अरल सागर में काला सागर में गिरने बाली नदी द्रव है इन नीपर डीनिव बोलगा नदी गिरती है केस्पियन सागर में भारत के बारे में हम लोग यहां नहीं पढ़ रहे हैं आगे बिस्तार से पढ़ेंगे भारत की जब गूगोल के बारे में बात करेंगे तो सूची एक सूची दो नदियां होगे प्रभाहित होगे लेना रोस अर्डिक सागर आमू रोस चेन प्रसांत वाह सागर तरारी की खाड़ी में गरती है वह अदेश जो अर्डिये अपवा का उधारन प्रिस्तुत करता है स्री लंका महाविली नदी गंगा नदी गंगा एक नदी है स्री लंका की सूची एक सूची दो यह नदी हो गया अदेश नीपर यूक्रैन में देखने को में लेगी फो इटली राइन जर्मनी रॉन सुची जलन के मानी जील इटास का इस्तरों थे मिसीसीपी नदी कर नदी कर नदियों के किनारे इस्तित नगर ये भी कई बार पूंच लेता है वंडे एक्जाम में इस तरह के पुष्चेल सभी कर पूंच जाते हैं और ब्रिलम्स में भी आपके बन जाते हैं खार्तों नील नदी के किनारे देखने को मिलेगा निवार्क हरसन नदी वरलें इस्प्रे नदी परिस सेन नदी वसंतें डीसी ओटोमेट नदी मैटिक मैजैन्स रेस नदी ठीक है सोची एक सोची दो नगर होगे नदी होगे लाहर पाकिस्तान रावी नदी रामिटली टाइवर नदी लंदन वेटेंट टेमस नदी बेना उस्टिया देनोग नदी काहरा मिस नील नदी बेना उस्टिया देनोग नदी ठीका यह नगर होगे यह नदी होगे पर्थ उस्टिय या स्वान नदी के किनारे वोड़ा फेठ अंगरी डेनूब नदी हैंबग एल्व नदी वेल्गरेट डेनूब नदी केव नीपर वह नगर जिसके जिस्ते होकर वह नदी बहती है यह संगाई यह नगर हो गया आपके नदी बैंक ओप मैंनाम चाओ भाया नदी है नाम पेन मेकांग हनुई लाल नदी रेड रिवर यांगून इरावादी नदी और देश फोटो में यूस दे नील सूडान टिगरेस इराग टेम्स इंगलेड यह नगर हो बारस्वा विश्चूला वसिंटन पुटो में एवी साइन सूची एक सूची दो नगर नदी एंडबर्ग सेल्थ रोटर डेम राइन हैंबर्ग एलविड नदियां द्वारा निर्मित इस्थल प्यारूप हो गया डेल्टा गनर्मार उड्रिस्थान पर होता है जहां नद नहीं होते हैं गहरा समुद नहीं होते हुआ है बेस का बेहत्तम यानि की बड़ा डेल्टा निर्मित होता है गंगा ब्रंपुत द्वारा में ग्रांड कैनियन एक खंड है चैसा पानी गौर्ज इस्तित है नेपाल में कहां नेपाल में दूइब वह दूइब जिसको सीव 2 i Во के नाथ कहा जाता है एफ परोदूइब संसार का सबसे बड़ा दूइब ग्रिलेंड दुनिया में सबसे बड़ा ग्रिलेंड के बाद दूइब है निव गिनिग सबसे बड़ा पहरी एक नंबर पर है आपका ग्रिलिन त्थिए ऋबद सी ये बिलगोश है पूर्वी द जो तीन देशों से भी भाले थे यह बोल्नियों काली मंतन जिस दूइब का अंग है बोल्नियों मेडा गासकर सबसे बड़ा दूइब है हिंदमासागर में यह आपके नीचे चित दिये गए हैं मांचित में हिंदमासागर इस ते चार दूइब अर्थात A, C, C, चागोस, मौ मौरिसस, यहां आईए आप लोग सोकोट्रा, यह सोकोट्रा है, क्या है? सोकोवा आपको देखने को मिलेगा, यहां, ठीक है? सैसल्स, गर आप से पूछे, सैसल्स, तो यहां है सैसल्स, ठीक है, बाकी बच्चा मौरिसस, कौनसा बच्चा? मौरिसस, यह है मौरिसस, माप करिएगा एक बार और देखिएज़ अच्छे से, यह मेडा गास के पास आप देखेंगे, क्या है? मौरिसस, और आप देखेंगे, चागोस यह है, ठीक है? चागोस, यह है आपका, और उसके बाद आप देखेंगे, यहां आपका सुकुवा देखने को, सुरी माप करिएगा चागोस मौरिसस और सुकुआ और सैसल्स सुकुआ सैसल्स यहां है सुकुआ यहां ठीक है देखिए एक बार मौरिसस उसके बार सैसल्स आप देखिए मालदीप से यह नहीं इसके बाद यहां है आपका एक सुकुट्रा ठीक है एक तो क्या है कि पूरी तरह से किलियर फ्रेंट नहीं आया हुआ है तो बदार बड़ा मैं मैं खुद कनपी उजो जा रहा हूं चागो समालदीप मौरिसस एवं सेके ली द्वीप में से दच्षडी हिंद महासागर में इस्ते थे मौरिसस तुईप मैलनेशिय द्वीप सम्भू में समले थे निवगिनी बैसमार्ट आर्कियो पेलागो सांता कूल बनुवातू सोलो यहां आपको देखने को मिलेगा एजोर और आपको यहां देखने को मिलेगा आपका बहामा रहे है आपका क्या यह है आपका वाड़े अंतरीप ठीक है सही कतन है पॉक्लाइंड दुइस प्रमगू दच्षड अट्लांटिक महासागर में इस्ते थे फीजी दूइप अबस बली अरी को दूइप संभू इसके थे भूंबंद सागर में कोय नदी जिस पर विस्व का सबसे बड़ा नदी दूइप ब्रमपुत में दूइप यह महादी पर ऑस्टलिया ग्रेन ग्रेन आड़ा दूइप अबस्ते थे करिवियन सागर में इस जीले कुछ आपकी है और जलप पाथ जब दूसरी सबसे गहरी और सबसे लंबी जील कौन से टंगानी का जिल बीयर सुपियर वियूरण और मिशीकन जीलों में से एक Great Lex का हिस्टा नहीं है बाकी आप देखेंगे Great Lex का सुपियर हियूरन विशीग प्रेट लेक्स का जील का उधार मतलब हिस्टा है स जील जो पूर्टा USA में एस्तेत है मिसी गंजील, जीलों का द्रिष्टी का चेतफल की द्रिष्टी से सही और वही करम है, सुपियर बिक्टेरिया है, बैकाल ग्रेट, यानि की चेतफल में सबसे बड़ी है सुपियर, ठीक है, विसका सबसे बड़ी ताजी पानी की जील है, लेक सुपियर, विसकी प्राचीन तम, तथा सबसे गहरी जील है, बैकाल जील, छेतफल और आयतन की आगार पर, विसकी सबसे बड़ी जील है, केस्पियन सागर, पिसिद अंगुली यो, नुकमा, फिंगर जील इसके थे सबतराज अमेरिका में, जीलों की वाटिका कहते है फिंद्लेंड को, एकजार जीलों का देश कहते हैं फिंद्लेंड को, एक जील होगे, ये देश होगे, व्रायलिंग जील, एक डोमेनिका, फाइब फिलाबर जील, सिंचुवान चीन में, प्रेड लेंगून बॉलिविया, ग्रेट खलेप जील, कनाडा, वह नगर जो सोपि जल पर पाथ, 62 एंजल देखने को मिलेगा, एंजल पर पाथ अवस्तित है, बेने जोला में, विक्टोरिया जल पर पाथ, जिस नदी से संब्ध रखता है, वह है, जंबे जील, क्वेशिया की प्लेट जील है, विससे दरोह स्थल में सामेल है, सूची, सूची दो, विसका स सबसे मुचा जल पर पाथ, slight dil पर जिसके सबसे बड़ी, ताजी पानी की जल की जील, सुप्य игр, विसकी सबसे मुची नाउगम जील, टिटीका जील, बिसकी दूसरी सब से गहरी जील, टंगानी का जील, जल दम्रु, मलक्चा जल सयोजक्स में आने जानी की सुझा है, हिं संचालत समय नेवी इसन टाइम और दूरी अत्य दी कम किये जा सकते हैं सियान खाड़ी और अंडवास अगर के बीच के भूँ संधी जल्डमरू के पार नई नहर खोल कर ठीक है वह जल्संदी जो ईरोग को अफिका से पितक करती है जिब्राल्टण हारमुच जल्संदी पाई जाती फारस की खाड़ी और अमान की खाड़ी के भी एसिया उत्री अमरिक अ्मेरिका को जो जल्डमरू अलग करथी आनला वेरिंग जल्डमरू आटला महा-सागर्ड़ पिसां आपको लोग जब तक प्रियोग नहीं करेंगे प्रियोग साला में नहीं बैटेंगे आप लोग कहा मजाएगा आप देखते थे NCE IT जब हम कवर करते थे बोरिंग होने लगते थे चिंप यह हमारे पास option ही नहीं था हम लोगों को समझ में ही नहीं आता था तो आप लोग मैपस वाला पायट जरूर बढ़ लें मांचित के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट तो चुचिए इसे छोड़ दन च संदी जोडती है इंग्लिस चैनल और तरी सागर को ऐसे ही पूर्ष लेता है डोबर जल संदी कौन किसे किसे जोडती है इंग्लिस चैनल और तरी सागर को जोडती है कौन संदी डोबर जल संदी पाक खाड़ी है मननारी की खाड़ी और बंगल की खाड़ी के भी फारस की ख महासागर और लाल महासागर को जोड़ने वाली जल संदी है बाव अलमन देव जल संदी या तो आप लोग ओने सभी को किलासों को कबर करने के बाद एक बार अच्छी से देखने के बाद लाठ में इसे रिविजन के पॉइंट यू से रख सकते हों। उसी विस्तार से देख स संसार की सबसे बड़ी पोद्वाहक नहर है स्वेज नहर कौन सी स्वेज नहर मुंबई से स्वेज बंदरगाह जानी के लिए नहीं गुजरना होता है स्वेज नहर से होकर नहीं जाना पड़ता है पनावा नहर जोडती है पिसांत महासागर और अंद महासागर को सु नहर जोडती है सुपियर और हीवरन को वह अदेश जो पिसांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोडने के लिए पनावा नहर के पितीद्वन्दी के निर्माण के लिए योजना बना रहा है तो यह है निकारा गुआ कील नहर जोडती है उत्री सागर और वाल्टिक सागर को अब विसके प्रमुख कुछ बांध देख लेते हैं हम लोग परारा नदीपन निर्मित इत्तेपू बांध विसका सबसे बड़े बांधों में से एक है यह ऐसा युक्त वरियोजना है ब्राजील और परागवे की किस किस की द्राजील और परागवे की विसका सबसे लंबा समुतिसेतू बनाए गया है गुआंग डॉंग परांध की जुहाई में ठीक है यह नदी होगे यह बांध होगे कोलोरेडो हुआ दामुदर पंचे थिल नील अस्वान जंबेजी करीबा अस्वान उच्वान इस्तित है मिस्स में कहा है मिस्स में चीन ने ब्रह्मपुत नदी पर नंबंपर 2010 में एक बांध मिर्माड करना पैरम किया था वह इस्तान है जांग मउड कौंसा जांग मउड यह बांध हो गए नदियां ग्रेंड कोडली, ग्रेंड कुली यह कुलंबिया में नुरेक, वक्स में काहूरा-वासा यह यह जंबेजी परवालवीत यह थे ठेञ, क्या है परवालवीती कोरल रीप यह जीवासम पट्टी फ्रहा पाई जाती है करकेवों मरकर रेखा की भी तटिये चेत्रों में ग्रेट वियर रीप इसते थे आस्टेलिया के निकट एक प्रवाल भी दिये ग्रेट वियर रीप इसते थे पिसांत महासागत में प्रवाल द्वाना निविद ग्रेट वियर रीप इसते थे नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, सबसे जान्द आप नाइट्रोजन देखेंगे और ऑक्सीजन, बाईव मंदल में सबसे ज़िए पिती सत है नाइट्रोजन का, पितवी के धरातल से उपर की और बाईव मंदल के पिभिन इस्तरों का सही अनुक्रम है, जोब मंदल, समता मंदल म्द मंदल और आइन मनदल अधिकांस मौसम गती विधिया जिस वाइ मंदल यह परत में होती है वो है जोब मंदल ज़ोब मंदल जोब मंदल we जड बिमान कहां होती है तो जोब मंदल में सांध रहता है कि ओजौन परत अवस्तित रहती यह भी कई बात मुझ लिया है समताब मंदल में सूरच से निकलने विनाजकारी रेडिशन से जीवन सुरक्षा करता है ओजौन परत इसलिए तो जब भी छर्ण की बात होती है तो आप लोगों देखते हैं चिंताव्यक्त की जाती है इस पर जो असूर से निकलने वाली यहानिकारी किरने होती है उन्हें रोकने का काम करती है समताब मंदल में ओजौन परत का कार है भूतल पर प्राव्यगनी विक्रेंट पात को रोकना है ओजौन परत अबस्तित है फितभी की सतह से 15-20 km उपर बाई मंदल में ठीक है फ्रेडियो रेडियो तरंगों के बिच्चेपण के लिए उत्तर जाहिए आयन मंदल आयनो इस्पिया ठीक है उत्री धुर्बी ये फिरकास के लिए वाई मंदल की जिम्बेदार परत है आयन मंदल बेतार संचार पिठवी की सतह को परावर्तित किया जाता है आयन मंदल द्वारा यह दिए याद रखिये संचार भाई मंदल में अवस्तित किया जाते हैं बहर मंदल में जो मंदल मॉसम समन्नदिगटना है संता मंदल वर जोन और आयन मंदल पिठवी की सतह तरंगतितन जनसे आप देखते हैं बाकी मोबाइल पॉन इस फरे कीजिए तरंगों की बात करते हैं और यहीं की बात कराओं, सूर्याता, सूर्याता बायुमंडल कथन यह है, बायुमंडल अधिकान सूस्मा परुक्चरोग से सूर से और पित्वी के धरातल से प्राप्त करता है, बिल्कुल सही है, पित्वी के धरातल पर सौर लगू तरंगे, पार्थिकूर्जा की लंबी त यह वी मंडल में हवा कंब होता है कि सबसे अधिक सूर्यात को परावड़ति करती है क्या नौ पार हिमसे अच्छा। के दुर्णा में हवा यह अधिक होता है क्योंकि आप देखें कि द्द्धी गुलाद में आपको जल अधिक देखने कू मिलेगा ठीके, पितवी का सबसे उच्छीतम ताभमान रिकोर्ड किया गया, 20 degree उत्री अव्चांस्पर, इस पॉइन्ट पो भी याद Executive Minister of Pithi fluffy Stateatte, ंच्छा ताभमान आपको रिकोर्ड किया गया, किये जाते है है, 20 degree उत्री अव्चांस्पर, साफ रात मे दोरी Champions Act, रिक्षनदी होती है विकरन के कारण, चक्वात, कथनेर, प्रस्टी इवाईव चक्वात के केंद के ऊपर अभयंतर कुंडलित होती है कारण आर हब चक्वात केंदरों में अवरोहत होती है? दोनों सहीं, और ए का सही इस सब तीकंड भी दे रहा है टॉर्णेडो बहुत प्रभल उष्ण कटिवन दिये चक्वात हैं जोडते हैं केर्वियन सागर से, किसे केर्वियन सागर से, सर्वतराज अमेरिका में टॉर्णेडो एली कहा जाता है में CCP मैदान को, सामारूप से टॉर्णेडो समध्ध है USA से, टॉर्णेडो की तीपता के म इस तरह बाद देखेंगे देश हो गए चक्वात भारत, सहितराज अमेरिका हरीकें, बिली बिली ये आप देखेंगे उत्तरी पश्टमी ओर्टेलिया का उठकटीवन दिये चक्वात हैं ठेगे बागियो चक्वात समध्ध थे फिलिपिन से, हरीकें द्वारा छती के माप अपने के लिए उपयोग किया जाता है, साफिर सेंप्सन मापक का, बैरो मीटर में पारी के तल की अचनक गिराबट सू चखें तूफान का, नर्गिस चक्वात से प्रभाविच्चेत में म्यानमार, उच्णिका टिपंदी है टॉपिकल, अक्छांसों में दच्चड अटल बिल्कु सही है, नमी को जलवास्त की रूम में रखने की चंता, तामान से समट बिल्कु सही है, ये आर दोनों सही है, आर एका सहीज पर टीकन भी दे रहा है, ग्रीस मिकाल में आद उर्समा का अनुवा होता है, जब मौसम उमस वाला हो, ठीक है, बाईल दाब, कथन एव क नहीं, बल्कि महा सागरों पर रिष्टाई होते हैं, आर गलत है, ये आपका सही है, सत्यकतन है, सागरों के ऊपर लगवक 35 से 35, डिक्री उत्तरी और दच्च्डी अक्चांस पर विदमान दो कटी बंदों में, सिपितेक हॉस अक्चांस कहलाते हैं, ठीक है, बाईू दाब सबसी कम होता है, गर्वी के टाइम में, ग्रेस मिरिदू में, ठीक है, बादल, वह बादल जो अतिधिक तीब बरसा के लिए उत्तरदाई होते हैं, वो कहलाते हैं बरसा इस्तरी, सर्वधी कूचाई के बादल हैं, पच्चाप इस्तरी, मेक गरजर के कारण सगन, तथा उद्वाधर हवा हैं, ठीक है, हवाओं की अगर बात करें हम लोग, तो कथन ए, कारण आ, उत्री गुलाद में पवन पिती रूप, दर्चिडावर्थ तथा दर्चिडी, गुलाद में पवन पिती रूप, बामवर्थ होता है, फिल्कुस सही है, उत्री तथा कारण कोरियोलिस्ट प्रभाव से होता है, दोनों सही है और एकाज सही इस परषटीकेंड भी दे रहा है, अभी कतन ए, हवा की पेंटर्ण दर्चिडी गुलाद में गड़ी ही सुई की दिसा में दच्छना वर्थ, और उत्री गुलाद में घडी की सुई की वित्रीद दि को रियुक्रीली गुलायद में अधीक ससक्तों होती हैं क्योंकि उत्री गुलायद में धुकंड कम है तूफानी 40 के बारे में सब्सकता ने बड़ी सक्ति और सिर्षा से बहती है इनकी देशा सामन तोर पर दच्री गुलाद में उत्तर पर्च्म से पूर की और होती है मेगाचादन आकास बरसा और खराब मौसम इसके कारण सामन तोर पर संबंदित है लंबी 40 आप पवने प्रवावित होती है हिंद महासागर में वह सब्सक्त समुद्री हवाएं जो 40-60 दच्छी डान्स के मद्द प्रवावित होती है उन्हें कहाता है रोगिंग होटीज सेटराज अमेरिका के मद्द मैदानों पर चेनुक हवाएं की कारण है जाड़ी का तामान बढ़ जाता है दच्छी गोलार में पवन के कई के बाई ओर विचलन का कारण है पितवी का घूड़ा उच्छे दाप से भूमद्द सागर की वो चलने वाली पवने होती है व्यापारी पवने पवनों की मौसमी क्रमड प्रारूपी अभी लग छण है मांसुनी जलवायों का मांसुनी जलवायों का इस्थानिय पवन हवाएं सूची एक सूची दो इस्थानिय पवन है सुच्जय लेंड की सही समलन करना है फौन आलपसपरवत बोरा इटली उत्रीवार मिश्टल राइनदी खमसे मिस एवी सही समलिथाप के चिनुक, सहकतरा जमिर्का, सिराकू, सिसली, बिलिजार्ड, साइबिरिया, नौर्वेस्टर्ण, नौर्वेस्टर्स, भारत वह देश जहां रुधीर बरसा होती है एट इटली में देखने को मिलेगी वन, विस्वण चित में ऐसे एक के फैलाओ के 35 सरवादी के होई है सीतोष्न, संकू, बैक्ची बन, वह देश जिसके कुल बोगलिक चितपल के 70-30 भागपर बन बनाय रखने का सम्विधाने प्रादाने, भूटान, आपका पड़ोसी है ना भूटान, वह जी सेक्केम के प पित्वी पर घने बन अधिकतर मिलते हैं विस्वत रेका के पास, विस्तत उच निकटी बन दिये वर्सा बन पाए जाते हैं कांगो गाटी में, टेगा बन विस इश्कता है संसीतोष्न चित्वी, विसके सबसे बड़े एवं घने बन हैं अमेजन बेसिन में, सरवादी पि उचने उचनता बन हैं आईवरी कोष्ट में, का आईवरी कोष्ट में, कथन एक और कारण आर, सीतोष्न बनों के विख्री तयदी उचने कटी बन दिये, बर्सा बनों का निर्वेवर्तन किया जाए, तो उतपादी किरसी स्थल निकलते हैं, जो कई बर्सों तक रसाइने क जलत हैं, जडि उचनकटी बन दिये वर्सा बन कार्ट दिये जाए, तो यह उचनकटी बन दिये बर्डपाती बन की तुल्ला में सीग पुनरयोजित नहीं हो पाता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वर्सा बन की मिर्दा में पोस्कों का आभाव देखने को मिलता है, सूच सूची दो, मासुनी बन सागोन तथा सापू, गिस्वद रेखी बन महावगनी एवां रोजबुड, भूमत सागरी एवां आलू भुखारा एवां जैतून, कौरदारी बन चीड तथा खर, जिसका वजदेश जो मुलायम लकडी और लकडी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवां निर्यातक है अमेरिका, वजदेश जो विस्व में इनन काष्ट का सबसे बड़ा उत्पादक है भार, डेल वर्जिया जाती से सम्मंदित पौदा है सीसं, फ्रयाकब विस्व जलबाई, आलाग अलाग रितियों में दिन समय और राति से के समय विस्तार में विन्निता का कारण है, पितवी का सूर के चारव और दीग वित्ती है, रेती से परिखमर, और पितवी का नक तक्ष्पर परिखमर, महादीकों के अनतास्ताओं का बार्शिकता परिश्टर ततीय चित्रों की पेक्चा अधिक होता है, इसका कारण क्या है? भूमी और ज देखने को मिलेगा, कथन ए, भूमद्रेखा के दौनों और 5-8 डिग्री अक्छांसता के छेत में बर्स भर बर्सा होती है, सही है, उच्छता मान, तथां उच्छा देता के कारणे भूमद्रेखा के निकट अधिकता दुपर की समयनी बर्सा होती है, ए भी सही है, A-R दौनो है, और सुस्क जल्वाई, सुहाना और आद्द सीपकाल, और सदावार, ओक बेक्च, वच्छत है, भूमद्रेखा के दौन सागरिये च्छत, एक तरह से भूमद्रेखा के ये सभी विशेश्ता है, उच्छ निकटी बंदिये सबाना पिदेश की जल्वाई मुख विशेश है, निश्चि सुस्क और आद्द सुस्क, कतन एक उकारण आर, विश्बती है रेखा पिदेश का पर्यावन पोद्रेखा के अन्रकूल है, पर मनसों के लिए नहीं, विश्बत रेखी है, पिदेश में औस तन बार्सिक तापांतर बहुत कम है, एक और आर दोनों सही है, ठ पर्ष्टीकन नहीं करा है, व्याक्या नहीं करा है, अमेरिका का ओवन अगर जिसमें भूमद्द सागरिये जलवाईव नहीं पाई जाती है, यह है निवार, कौनसा निवार, जलवाईव चरम, बरसा कम, और लोग चलवास की पसूचारक हुआ करते थे, यह सबसे अच्छ जलवाई पिका, कैलिपोनिया, सहितरा, जमेरिका, भूमत्द सागर, पस्टेमी, अस्टेलिया, उस्नमार, भूमी, बंगलादेश, उस्निकटी बंदिये, मांसुनी, साइवेरिया, रूस, सीस, सीतोष, कांगू, डिसबतिये, और सूडान, सवाना, कथन एक कारण आर, बिल्कु सही दे रहा है, भूमत्य सागर, चेत्थ, चेत्रों में भारी बरसा होती है, सीत यानि की जाड़ी दितु में, कथन एक कारण है, उत्तर पस्टिम उरोप के बंदरगा बर्स भर्ष को ले रहती है, बिल्कु सही है, दच्छर पस्टेम हम आए बर्स भर उत्तर प जाते समय जलवाई इते देशों का सही करम है, भूमद रेखिये जलवाई, उपने मरू इसक लिए जलवाई, भूमद सागरिये जलवाई, पश्चमी एउरोपे जलवाई, यह सभी, संसार का अधितम स्थान है मासिन राम, एक कॉइंट याद रहा है, यह आपका मेगालाय मे अतिदिक ठंडा, अंटारिक्टी का, अतिदिक बर्ता, मासिन राम, अतिदिक सुका, चीली में पड़ता है, एल नीनो बनाता है पिसान भासागर में, है कि तो खरम पोदे हैं, जो उपते हैं, बहुत कम तापद, मिर्दा, केसी का केपिलरी सबसे अधिक प्रभावकारी हो बहु भाग में होता है, जिसमें चूना पत्थर होता है, मिर्दा, विच्छालन, बड़ी समस्ते आए, उठन कटी बंदी है, बर्सा बनों चेत्रों में, हैलो फाइटर्स अच्छी बिर्धी करते हैं, चारिये मिट्टी में, मिर्दा में नाइट्रोजन की आपूर्ती होत ठीक है, पॉर्ड़ोल, ये आपको देखने को मिलेगा सीथ सीतोष में, समसीतोष में, चरणोजम, इस समसीतोष न सीथ स्टेपी में, इस पॉर्ड़ोल, आद सीथ समसीतोष में, लेटे राइट, उठन एवं आद में, अभी कथन ए, कैंचुए केती के लिए अच्छे नह तो लेक कारण सही है, और एक गलत है, क्योंकि खेती के लिए बहुत लाबदाय को देखने चुए, एपट जातियां, जन जातियां, इस जन जातियों से भी आपके क्विश्टन्स कई बार पूच लेते हैं, खाना बदोष जन जाती के लोग सरबादी पाए जाते हैं, सुस पिथभी के तलप पर पिथम पक्षी का परदुवाव माना जाता है, 15 करोर पर्सपूर, 15 करोर बर्सपूर, वह महादीब जो मानव जाती का जनमिस्तल कहलाता है, अफीका महादू, वह पजाती जिसके सदसों की संक्या सरवादिक है, काकिसी आई, जिपसी लोगां का मूल पर जन जाती नहीं है, पिगमी नहीं है, गरों के जो चार पिथी रूप दिखाई दे रहे हैं, इन मेंसे वह पिथी रूप जो पिगमी के घर का है, यह आप देखेंगे, यह आपका पिगमी के घर का पिथी रूप है, पिथी रूप, ठीक है, जैब एक समधायों के अंद की इश्पॉन जाती है सूची एक सूची दो को सुमलेत का ना जन जाती और देश एसकीमो कनाड़ा एवं ग्रेनलेंड मसाई क्यान्या में और बद्दू साउधी अरब बुस्मेंड बुस्तवाना कालाहरी मरुत्तर छिरगिज मदेश्या एनू जापान ए धुर्विये छित के साधन हो गया किरियाकला काया एस सिकार ही तू संकरी नाव इनकुट बरक का मकान यूनियो परिवान ही तू नाव इसलेज कुत्तों द्वारा कीची जाने वाली गाड़ी सेमांग लोग जहां के घने जहां के घने उश्ण कटिवंदिय बनों में रहते हैं मलेसिया में य दोलू जन जाती के नवाव स्तान है तच्छडफिका, कहां तच्छडफिका में छेत जाती, मदेसिया अलपाइन, इस्केंडेनीविया नाडिक, जन जाती छेत मसाई पूर्व्यपीका में, रेड इंडियंस, उत्री अमरीका में, मावरी निजिलेंड, मयाज, गवाकिमाल जमेह के ठीक है वए देश जो भूमद्व साथ भूद्पूर्ट सोविये संग का भाग था जिसमें कुर्दिश लोग रहते थे आर्वीनिया इन्वेट लोग पाय जाते हैं कनाडा रूस और अलाज कामसी ठीक है यह आपकी जनजातिया हो गई और उनके अधिवास से छेत हो गए खुलानी पर्चमी अफीका में देखने को में लेगे वांदू पूरवी मद्दो और दच्छडी अफीका में मसाई पूरवी अफीका में नूबा सूडान में वाट देश जो लेप्स जनजाती के लिए पिस इस भासा की रूम में कार करने के लिए बनाई गई एक किंतिम भासा है विसमें सरवादिक ब्यक्तियों दारा बोली जाने वाली बासा है मंदारीनी चीन की वह देश जिसकी राजबासा स्पेनिस नहीं है कांगोगड राच्छी सिंगापूर की प्रमुक बासाओं में सामि देख लेते हैं किर्सी और पसुपाद यादर की पॉइंट आपके बदलते रहते हैं इसलिए जब भी पेबर देने जाए उस साल आप लो अपडेट देख लिया गरे करेंट देखने देखना ही पड़ेगा आपको देखे उसमें अगर कुछ बदलता तो ठीक है बना पुर सरवादिक चित है भारत में वह है देश जिसमें धान की उत्पादकता सरवादिक है जापान में संकार धान की खेती सरवादिक लोगतरी है चीन में विसका धान जीन बैंक इस्तित है फिलिपिन्स में विसमें गन्नी का सबसे बड़ा उत्पादक है बिराजी विसमें गन् का अरंड का सबसे बड़ा था कि निर्यात बारत कर भारत थे विसक विरेंD गरी के सब्सक्राइब आपक भारत इंड़नेशनी बिसमें फलो अत्ताइन की रूप में भारत का नंबर दूसरी नौबर नौबर तमाकु उत्पादन में विसमें पिथम इस्तान चीन विसमें तम प्राप्ति ग्रवर्ण के दो बड़े उत्पादक है थाइलेंड और इंडोनेसिया स्री लंका में कॉफी की किर्सी बंद कर दी गई है परण कीट रोग के कारण बिसमें कहवा की दो अगणे उत्पादक देश है ब्राजी लो बेतना बिसमें कुल कहवा उत्पादन के पितिशत के डिट्टी से सीशत है ब्राजी बिसमें चाय का सबसे बड़ा निडिया तक देश है केन्या सूची एक सूची दो फसल हुग है उतपादक छेट कहवा साओ पालों पठार जूट गंगा डेल्टा चावल यांग तिशी मेधान ग्यांगूँ पेरी मेधान सूची एक सूची दो फसल उतपादक चावल सीक्यांग वेसंग चींग ग्यांगउ यह है आपका वेशन चीन चाय केंडी वेशन सिरी रंका छेट सूची एक सूची दो कोको घना कहवा आईवरी कोष्ट चाय केंड्या गन्ना दचड़ पीता युएस में को पॉना कॉपी का उत्पादन होता है हवाई में वह एक इस ती चेट जिसमें छोटे चेत्रों में सूची एक सूची दो अगिणी उत्पादक दिस्पदा चीन लोहस दूद भारत में साओधीर पेटॉलियम थाइलेंड प्राक्तिक रवर सही कतन है उठ निकटिवदनी ये बागान समुद्ध तटिये तटके किनारे जुन्नों में पाई जाती है और अमेजन वेशन में र अगर फसलों को रोपन किये गए पेड़ों की कतारों की बीच में इस्तान में होगाया जाता है वह कहलाती है एले क्रॉपिंग एक फसली किरसी बिसेष्टा है ब्याबर एक अन्य किरसी की चलवासी किरसी है चेना जूम और मिलबार जिससे आप लोग जूम किरसी कहते हैं इस्तानादित करती भी कहते हैं तुंग्या किरसी जहां कीखी जाती हो है में आनुमार कथन एक कारण आर एक पौधे एक पौधा जिसमें नत्चन नाइटोजन की कमी छोटे का विकास ओरहल की हरे एवन पीले रंग की पत्तियां जैसे लख्षन दरसाते हैं नत्चन हरी प यह व्यः जाता हैं चारोन के लिए जैविद खाथ किरूम में ब्युक्त खिया जाता है ऑजोला ध्हान की ख customization की बैदावार बढ़ाने किलिए जैव और वक रुप में प्रेय्व में लाए जाता है नील-he – तृक है कत्थन-A सुरी माप करिए अलफा-लफा है एक पेकार की घास है अलफा-लफा कई बार कुछ लेता है कथान एक कारण आए किसी भी अपीकर देश में चाय बागान नहीं है चाय गलत है यह चाय के बादों को उच्छ हूमस योग तो उर्बरट की मैदा किया वज सकता होती है बिल्कुछ सही है आर सही है फॉर्ड जोर्ड कौरदारी बन फिदेशों में पाई जाने वाली मिट्टी को कहते है मौका मौका पौकी जहां उगाई जाती हुआ है यमन चाय में पाया जाता है थैनाइन, कैपीन, पॉलीपेनाइल, टैनिन, थ्री, थीो, ब्रोमाइन, थ्री, खाइलिन, आधीतर किर्सी के नतरगत समझोती है कि अनुसार ग्रेंड बॉक्स में समलेते है किर्सी अनुसनान और पादर सारक्षन समंदी आर्थिक साहता हीरोईन पराफ्त होती है अफीम पोष्टा से स्वाइडिम अर्द्चंद में समलेते है अफगानिस्तान, इरान, पाकिस्तान वैदेश समूग का जहां मक्का मुख बोजन की रोब में प्रेयों होता है यह मत दप्रीगा सेक्रामेंटो, सौन, जुआ कुईन, घाटी जो अमेरिका में अंगूर एवं सेप्टिस, नीवु बंस फालों के उत्पादन के लिए विख्याते है वह अवस्तित है कैलिपॉनिया राज में कहां कैलिपॉनिया राज में, कथन ए, यूरोप के भूमत सागरिये, छेत्र में व्यापारिक अंगूर की खेती होती है, किती विशेष्ट है, बिल्कु सही है, आर उसका 85-30 अंगूर सराब बनाने की काम आता है, बिल्कु सही है, यह आल दोनों सही है, आर ये की सही ब्या मुंख़ली का मूल इस्थान है, ब्राजील, सहतूत जो विश्ट का सबसे सुंदर, गरम, हलका, उन माना जाता है, वेपना होता है, चीन तिब्बत में, सहतूत साल बाई, जानी जाती है, चरू के बालों से, एपी कल्चर ये बिज्यानिक भी दिए, जो सम्बंदित है, सह अंगूर के उत्पादन से, बेटी कल्चर सम्बंदित है, अंगूर के उत्पादन से, खेती हो गया, और खेती का नाम करें, फोलों की खेती को क्या कहते है, फिलोरी कल्चर, फसलों की खेती को एग्रोनॉमिक, सबजीयों की खेती को ओलीरी कल्चर, फलों की खेती को पॉम मिस्तान है चीन का वालत का दूसरा इस्तान है तथा निए और ये का सही इस पश्टीवी करण भी दे रहा है आप देखेंगे कि और ये में लोग मास खाते हैं जांद है इसलिए वो दूस से जांदा गाय का उपयव मास के लिए करते हैं विस्त की बियात्म पसू समश्टी है चीन में ये उरोप एवं उत्री अमेरिका में बीप की एक सुरक्षे देवन स्वास्त स्वास्त खाद चभी को किसने नश्ट किया मैड मेड मेड काउ रोगने विस्त में सरवादीक दुग उत्पादक देश है भारत दुगदे के अग् अब खनीच कोईला का एक उधार ने परद्दार चक्तानों का कोईला कर्चाती लोग पर आक्टिक यस कहलाते है जीवास्म की फ्यूल इनाई सद्धकताने चीन संसार में अग्डी कोईला उत्पादक है और यूक्रेन में डोनेट्स बेसेन पर मुख कोईला उत्पादक चित है जर्मनी में सार चित पर मुख कोईला उत्पादक चित है सजुत्रा जमेरिका में मुख कोईला उत्पादक चित अपलेशियन पर दित है डॉनबास चित इस्तित है कोईला के लिए कोईला चित हुए देश हुए डॉनेट्स यूक्रेन, कुजेनेट्स हे रूस, लंका सहर, यूकी, साल जर्मनी, पत्थर की कोईली के भंदार में सर्वादिक अकड़ी देश है अमेरिका, कौनसा अमेरिका, विसके कोईली का आधी स अधी उत्पादन प्राप्त होता है चीन वासा यूक्तरा जो अमेरिका से, रूर बेसिंग पिसिद हुद्धो के चित है जर्मनी में, कहां जर्मनी का, सर्वादिक कोईला पाया जाता है अमेरिका में, विसमें सबसे अधी कोईला उत्पादन करने वारे देश है चीन, इसमें लोहे अर्स्क में की तीन अगणी उटपा दखें, चीन, आस्टिलिया और ब्राजी, लोहे अर्स्क के हुगए संबदी छे, लोरेन, फ्रांस, मिड्लेंड, यूके, केरोना, स्वीडन, कुस्ताने, कंजाकिस्तान, फ्रांस का लोरेन पिदी स्पिसित है, लोहे वाइस पूर उटपादक है, चीनी, चेली, विसकी विसालतम, पोर्फरी, ताम निच्चितों से संबन है, ये आर्ल दोनों सही है, लेकिन आर्ले का सही इस पर स्टिकर्ण नहीं दे रहा है, अभी की देश, जांबिया में, तामी की विपोल भंडार है, फिर वी इस देश की पुद्री बंदरगा नहीं है इसके पास, जापान लगबर आतमिर वह है, तामा में, विसमे स्टिकर्ण उत्पादन का सही औरोई किराम है, चीन, उस्टिलिया, रूस और अमेलिका, चाल टॉप, ठीक है, ऑस्टिलिया में इस तिक कालगूरी की विख्यात है, उस स्टिकर अब आप देखते हैं, इसलिए आँगे बढ़ रहा है, क्योंकि उसके पाद खनिच चित्रों में देगी, हर चित में वो लगबग आँगे हमसे, संसार की तीन अगणने, पैटोलियम उत्पादक का सही औरोई करम है, साउधी अरब, उसे रूस, विसमे पैटोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक साउधी अरब है, मद्पूर की प अंतुल पैटोलियम भंधार प्यमाड इते हैं, सहितराज अमेरिका पैटोलियम का प्रमुखुत पादक, उप्रमुख आया तक दोनों है, यह दोनों सबसे ही सही नहां के, आपर उनको यह कुश्चन बताना है, किसी देश को विकसित या विकासिल बनाने मतलब टॉप महा सब्ती बनाने के लिए, क्या होना चाहिए? मानौसनसादन या खनिस्ससादन फ़िक सभी लोहा, तौमा, सोना फ़िए कि बताइए आप लोग्टिये मानव संसाधन बड़ा है या फिर खनिश संसाधन कोईला कच्छा तेल इस तरह कि दच्छडी पूर्व एसिया के सबसे बड़ा खनिश तेल उतपादक देश है इंडोनीसिया इसका सबसे बड़ा प्रमाड़ित देश तेल भंडा रिष्टित ह बेनोजियोला में वह देश जो गेस्टो होल का सबसे बड़ा उतपादक भूखता है सेफदराज अमेरिका तेल की बेस्विक कीमतों की संदर में ब्रेंट कच्छी तेल है का समाचारों वेरा उल्ले आता है इस पत का अभीपाय है कच्छी तेल का प्रमुक बरगी करने या जालतिक रूप इस तर पर निकालना सु निकाला गया था रोमानिया जैवी धन बनाये जा सकता है गण्ना मक्ता सुयावी रैक सीड और जीटो पासे उरेनियम संसार में युरेनियम का अग्णए उतपादक है कजाकिस्तान वह देश जो युरेनियम का प्रमुक उतपादक की एक कंटारा को वब एक क्षच जिसने रेडियू पर स्य 걸ेंड कि हैं वह जो बहुत मत को सी, अश्क नच्चेब के लिए जाना जाता है क्न hada प्राक्तिक कपूर प्राप्त होता है चीन और जाबान की एक देशत बैप्चिसे वह एक खनेज सूची जो आलोए धातु की दरसाता है निकल जस्ता तामा एलोमिनिया एक खनेज हो गया उत्पादक चेत हो गया कोईला कारागंटा बेसिन सोना हाइवेल लोए अस एह क्रवोई रो एक खनेज तेल सान ज्वाए ज्वाक्वीन गाटी तामा एरिजोना साही समलेशने सूची एक सूची दो खनेज तेल गैनेज जोला तामा जांबिया मैगनीज ग मसूल एक खनेज तेल ट्रांसबॉल सोना लोए खनेज लोए अस मैसावी खनेज तेल बाकू तामा बिगम एरिन्याम पोर्ट रेडियम बाकू पिसिद्धे पेटॉलियम के लिए अंतराश्टी इस्तर पर मैसावी रेंज जिस उत्पात के लिए जाना जाता है वाए लोए टाइटिनियम का अपिनी उत्पातक देश है चेन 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 चाहिना विसमें बॉकसाइड का बेहत्तम उत्पातक है ऑस्टेलिया जिस खनेज के कारण चीली पे से दे होगा है नाइटेट देश होगया खनेज बॉलिविया टेन ब्राजी लोएस्क मैक्सको चांदी प अपिका में सर्वादिक ताम अत्पातक देश है डी आर कांगो नगर उत्पात केंद और देश हैमिल्टन करनाडा बर्मिंगम यूनाइटेट केंगडम एसन जर्मनी आसन एंसन एचीन एक केंद होग है उत्पीटर्सबर्ग युसे लोहाइवं पिसपात संगाई चीन सू सूची एक सूची दो कहन हो गया उत्पात के लिए सूची एक सूची 2 जैकंटाइट पात के लिए जोहाइवर्ग स्वानखनत क्लिए बर्मिंगंगं लोहा इसपात के लिए पिस 와ंस्पात के लिए ठृतिकर सूची एक सूची दो नगर हो गए उद्ध्यव हो गए उसाका आपका वस्त उद्ध्यव के लिए पिसद्य है याको हुमा ओतनेरमाड के लिए हूस्टन तेल एवं प्राक्तिक गयस के लिए अंसन लोहा एवं इसपात के लिए हवाना सिगार के लिए सूची एक सूची दो चैल्लया विंस्क धाटू एकम सेंड मसीनियरी के लिए मिलान रेस्मीबस्क के लिए डेक्ट आटोमोबाईल के लिए मास्कु धाटू रसाइनिक मसीनियरी के लिए सूती बस्त पर उद्योग का प्रमुख केंद है ओसाका ठीक है सूची एक सूची दो सीफिल्ड सैफिल्ड कटवरी बैनेन कांच निर्वाड के लिए गिलासगू पोथ निर्वाड के लिए उटावा कागज के लिए पोथ निर्वाड केंद राज यूएसे होस्टन टेकसास इस पर रोज प्वैंट मेरिलेंड नियू आर्लियंस लुईजियाना केम डेन नियू जर्सी एक कोईला चेत होगा अवस्तिती कुछ वास रोज रेड रिसिंग चीन वेस्टल यूनाइटिट कंग्रम नियू साउट वेल्स ऑस्टरिया सूची एक सूची को दो गिंचित द अबहरी जांटल यह आप देखेंगे ब्राजिल में कहां ब्राजिल ठीकर सूची एक सूची दो कि लेंड लुहाइस पात के लिए मेसावी रेंच लुईयस के लिए थ्यला डेलिपिया उत निर्माड के लिए सुची एक सुची दो, उद्दोगेक पेदेश देश, लंगा सायर पेदेश, यूनाइटिड किंगरम, रूर रूर पेदेश जर्मनी, कहन पेदेश जापान, दच्छडी अफलेसियन पेदेश सेटरा जमेट का, उनका सबसे बड़ा उतपालक देश है चीन, उनी बस उतपा जापान विसके अगणी उद्दोगे देशों में से एक है, क्योंकि उसके पास उच तक्नीकी है, समझ रहे हैं, मानव संसादन है, आपको यहां पुराने questions का पूछाता ना, यहां मिल गया हुगा, आप जानते हैं कि जापान के पास कुछ जानना, आप देखेंगे, कोई यह खनिज मनिज नहीं है, फिर भी वो अगणी देशों में सामिल है, क्योंकि उसके पास दिमाग है, समझे रहे हैं आप लोग, आप ही सोची एक दूद वाला है, और वो क्या करता है, दूद आपको दे देता है, वो कितने 50 रुपे लीटर देता है, आप उसे क्या बदनत है, आप चोकलेट में बदल देते हैं, केक में बदल देते हैं, तो यह होता है दिमाग, अगर उसके पास दिमाग होता है, तो गो के मना कर लेता, ठीक है, तो आप देखेंगे, जिते 50 रुपे का दूद आप दो से 300-400 रुपे कमा लेंगे उससे, सूची एक सूची दो, र मकतरः, इनठन के रूँ में पिवत किया जा सकता है, सरे के एफनल उत्पादन के लिए पिवत किया सकता है, कागत लुखदी बनाने तो काश्ट こん पता है, यहा अगर पडाने पाय जाते हैं, जापान में, उसका को पूर, का मांचेस्ट का द एजता है, जापन के सभी लो सबसे बड़ा केंदे लंदन क्या है लंदन आप लोग कहते हैं न मैं लंदन जा रहा हूं सूची एक सूची दो उद्धेव हुए स्थान कावज ओंटेरियों रसाइनिक टेकसास मोटर कार के लिए नगवा इसे लिए अब परीवहन है कथा ने संसार में उत्री अटलांटिक संसार के दू मुखो दोगिर्चेत को जोड़ता है इसलिए बेस्थ है यार दोनों सही है और एकी सही ब्याख्या भी करा है संसार के सर्मादिक बेस्थ महासागरी मार्ग है उत्री अटलांटिक महासागर दिली से टोकेव तक की उडान हवाई पतन आते हैं बैंकोग खनव का लगवो तम बायु मारग है पर्थ मुंबई रॉम लंदन लोग थांसा विमान से वाहें जर्मनी की एस ओची एक्स रेल मार्क से है ये पार महादीपीय रेल पैरिस से वारसा पार एंडिज रेल वाल परेजो से भी उनसार्स पार साइवरिया रेल सेंट पेनिन गिरार से विलाडी बुष्टर्प तर औरेंटल एक्सप्रेस पैरिस से इस्ताबल तर ये सब ही आपके कबर किये हुए हैं उसमें और किलासों में ठेक है कुछ नहीं चूटा हुआ है मुझे लगता है कैनेडियन पैसेपिक रेल वे जिन दो स्टेशनों के वीच च स्टेश पान में बन्दरगहा पतन ॆजे मैं का श्टिलिया का पतन अगर नहीं है कनवरा बिसका सबसे बड़ा अजोई संगाई । बहार टन मान कि दिरुष्टी से विच का अज biblical संगाया संगाई वेनेजूला में तेल पतन की रूम में विखसित किया गया है मर के वो प अलेग्जेंडिया समुध्य पतन है मिस्सका, पोर्ट डायमंड इस अवस्ते थे दच्छडमी अफिका में, वह बंदरगा जिसे के कॉपी बंदरगा की रूम में जानते हैं, सैंटोस को, जिसका सबसे बड़ा जहाज निर्मादा देश है चीन, ग्वादर पतन अवस्ते थे पाकिस्तान में, ठीक है, चा बाहर हम लोग उबात यादर की हम लोगों ने इरान में बनाया है, ठीक है, ग्वादर को आप देख रहे हैं कि चीन, पाकिस्तान में इसका निर्माद कर रहा है, सही समले थे, बंदरगा हो गया देश, लाटरडम, नीदरलेंड से संबंदी, एका इगार का रोस, मॉंट वीडियो, रोपे, जकार्ता, इंडोनेसिया, मानचितरन, ठीक है, समदाब रेखाओं को दर्साने वाली देनिक, मौसम मानचितरन उधारन है, सम्मान, रेखा मानचितका, आइसो गॉनिक रेखा है, समान दूर्चुमिकी है, जोगावाली मेराई की बिंदूओं को मिलाकर खीची जाने वाली रेखा है, आइसो बात, उच्चावत दिखाने का सही तरीका है, समोच रेखा दूर्ण, अब वेविद, कुछ देख लेते हैं, इसमें भी आपके पॉइंट दिये गए है, संसार की सरवादिक मत्पूर मसंच छेत्रों में पाए जाते हैं, कुछ ने इवाँ सीध सागरे धाराओं मिलती हैं जहाँ, ग्रेंड बेंग इस्ते थे ओत्री अमेरिका के पूर्वी तटपर, भोगोल में नव नीती बात के सिद्धान का फितिपालम किया था, जी टेलर ने, किसने, जी टेलर ने, अपनी पुस्तक इ नेपाल से समद्धित हैं, रोईगा म्यानमाल से समद्धित हैं, ये भी कई बाद चैचा में रहते हैं तो पूछ लेते हैं, सही कथन, क्यूगा को विसका चीनी का कटोड़ा का जाता है, होंकून चीन का विसिष्ट पिसासनिक पिदे से पॉस्टिलिया एक संगी ये राच मनीप टोबा, मुरको, एटलस प्रवत, दच्छी डेपनीजी का केमर ले, सूची एक सूची दो, दोपतारा, उत्रीदेशा, फेदवी, गुर्दवाकरसन, ग्रिनलेंड, आर्केटिक माहस अगर, विसपोर्ट तोनी, भोगोलिक स्वरू और देश, ग्रेट बेक्टोरिया मरुस्तल, ऑस्टिलिया, ग्रेंड केनियन, उसे, लेक, लेक पेनी, फेक, याप कानाड़ा, दच्छी आलपस, न्यूजिलेंड, बिसमें पहला परमाडू बिजलीगार इस्थापित किया गया था अमेरिका में, सही समले थें, सही, कंरेज सुरंग, जापान, फेट्रो ना मीपामी, प्यूटरियों में, सुची एक, सुची दो, स्वाडेम ते कौन, दच्छिटपूर्ग एसिया का अफी मुत्पादक छेते, बर्मूडा, तेंग्वल, उत्री अटलांटिक महसागर की पश्चमी भाग का एक छेते, सुदूर्पूर्ट का चावाल का गतूरा, म् पिक्षिपन के इंदा उसके थे, कैप केनेडी में, नासा यहीं की अंत्रिक चैजनसी है, हमारी अंत्रिक चैजनसी का नाम है, इस रोग, ठीक है, वह देश जिसके उवगरों से अटलांट, अंटार किटिका का बिस्तक, बिस्तत येवन संपूर्ण मांचित, बनाने में सा इसी तरह गिन सकते हैं, कोपा कुआना पुलिन अवस्तित है, रियो डी जिनरो में, विसकी सबसे उचाई पर इस दुर्मीन बैस साला है भारत में, यूरोपे संगे का मुख्याल अवस्तित है, ब्रुसेल्स में, अंतराष्टी समुद्री संगठन का मुख्याल है, लंदन अगर 500 से 200 सब्द भी लिखने के आते हैं मेंस में, तो आपने लिख सकते हैं, संस्थाल नगर, अंतराष्टी रेड कोस सटाइटी, जनेवा, अंतराष्टी नियाल है, दाहेक, यूरोपे आर्थिक संगठन, रॉम, ये मुख्याल है, पूर्कियों और देकोनीती के नर्म स भारत पूर्वी ACI मामलों में स्वयम को एक मात्पून, छेत्री नाइक के रूम में स्थापित करना चाहता है, भारत हमने दच्चिर पूर्वी ACI परवसियों के साथ, इतिहासे के वह सांस्कृति संबंद पुना स्थापित करना चाहता है, बिल्कु सही है, कैलासमान पर तीत यात्रा के वीजा लेना पड़ता है, क्योंकि यह इस्तित है चीन तिफबत में, और श्टेलियाई वासी किसमस मनाते हैं, गर्मी के मौसम में, वह है देश जिसको आसियान में केबल वार्ता वागीदार का दज्या पराप्त है, भारत, सार्ग का मुख्याला देख रेनोबिल परमाडू अब्दा गटित हुई थी यूक्रेण में, लीप फॉरबर्ड पॉलेसी के कारण बुक्मरी से लाफों लोगों की मित्ती हुई थी चीन में, चाइना में, नाक्सी ये सक्ती चमता की दिफटी से पिरमुक्ष देशों का किरम है, सहितरा जमीर का प्र किर्गिस्तान को, चालीस कमेलों का देश किसे कहते हैं, किर्गिस्तान को, एक डियाटेक्स आगर की रानी के नाम से जानते हैं, बेनिस सहर को, ठीक है, तो ये थी आपके बिस भूगोल से समदी, कुछ मांदपूर, पॉयंट, ठीक है, ये नहीं कह सकते हैं कि पूरा मतलब सब कुछ बता पाना मुश्किल है, इसलिए वही पॉइंट उठाए जाते हैं, जो आप लोगों के लिए जानकारी होनी चाहिए, अब आप देखते हैं, मतमा गांदी की अगर आप बायोग्राफी यानि की आत्मकता देखेंगे, तो ये पूरी बुक्स है, उसे कबर कर अपाना मुझे लगता है कि मुम्किन नहीं है, तो उनके वारे में जो खास-खास पॉइंट है, उनने लिए जाते हैं, चलिए तो आप लोगों मिलते हैं, भाटती है, भारत का भूगों देखेंगे, ठीक? अभी आपकी जो भी किलास ने लिए जा रही है, ये केवल एक तरश से आप कहिए कि जिवीजेंट के पॉइंट भी से लिए जारी है, कहने का मतलब सीधा कि आप लोग जब पेपर आपके पास होता है, नजदीक होता है, और आपके पास टैंड नहीं रहता है, तो या तो आप लोग वो नोट्स पर पढ़ते हैं, जो सोवट नोट्स आप बनाते हैं, और याद रखिए कई लोगों को मैंने देखा है, कि क्या करते हैं कि पूरी किताब की किताब उतार देते हैं, तो इससे अच्छा है भाई, पूरी किताब ही पढ़िए ना, सोवट नोट्स का म पर विस्प का Google चार से पार शंटे में कबर हो जाए समझ रहे हैं आप लोग मतलब एक तरह से रिविजन हो जाए इस तरह से मुझे लगता है कि हमारे नोट्स होते हैं तो उसलिए आपने देखा होगा घटा चक जब इदरिष्टी निकालती है न करेंट बुकलेट निकालती है वही बुकलेट है तो इसमें लगता है मुझे कि क्विश्चन्स वह पूँचे जाते हैं या तो दिये गए हैं जो पूँचे जा चुके परीच्छाओं में या पूँचने की पूरी संभाव ना होती है एक तरह से आप कह सकते हैं कि भूगोल भारत का गूगोल की एक तरह से आपका यह निचोड है ठीक है और यह आपका प्रेलियम समय है यूपी एस्थी पर सेविल सर्वेस या फर एमपी एस्थी यूपी एस्थी या श्टेट पीस्यस कोई भी हुआ आपका उनके लिए मत पूर रहता है और आप देखेंगे कि वंडेक जाम वंडेक जाम कहने का मतलब है एसससी बैंक रेलवे इस तरह के जो भी एक जाम हो प्रश्टरी यानि कि रेसायंट बहुत की इन तीनों को देखा था और आपका कंप्यूटर भी वहीं देख लिया था क्योंकि देखता हूं कंप्यूटर से भी कई बार कुश्चन बन चुके हैं साइंस टेक से भी उसमें भी प्यजेक्स वाली क्लास में उसे भी कवर कर दि प्रश्टी थी ना जिसमें आपका पूरा मैप्स का साहरा लेकर पढ़ाया गया था उसे जाकर देख लें आप लो मांचित के नाम से जो आपकी विलेलेश्ट सूझी है क्योंकि उसमें मुझे लगता है कि 70-75% देखेंगे कि उसे कवर हो सकता है ठीक है और आप देखते है ही भारत के भूबल्पी और इससे देखते हैं आप लोग कुश्चन के हर परिच्छा में पूचे जाते हैं उसके बाद एतियास बचता है तो उसे भी हम लोग कवर करेंगी तो सबसे पहले मुझे लगता ही कि हम लोग भारत की एक बार इस्तिती देख लेते हैं मैप्स में क्योंकि पूरा भारत पर आज हम लोग बात करने वाले हैं देखिए यह है हमारा प्यारा भारत अगर इसके पड़ोसियों की बात करें हमारे पड़ोसी यह लक्षदीप सागर हो गया अरफ सागर बंगल की खाड़ी यह आपका हिंद महासागर है ठीक है आप जानते हिंद म मतलब भारत ठीक है आपके पड़ोसी हैं देखिए स्रीलंका यह है नीचे क्या है स्रीलंका इपाक जल्दमरू द्वारा अलग होता है ठीक है बंगलादिस मेंनमार बूटान नेपाल ऊपर आपका चीन है पाकिस्तान अफगानिस्तान अफगानिस्तान से सबसे कम सीमा लग लगती है उसके बाद आप राज्यों की बात करें तो आप लोग वो राज्यों को करम में याद रख लेना है क्योंकि मैंने देखा है कि कई बार पूछ लेता है कि सबसे जान्दा सीमा किस राज्यों से लगती है भारत में तो आप देखें को उत्तर पदेश की कई बार 370 खतम कर दीगी है, लगदात और जम्मु कस्मीर को दो भागों में माड़ दिया गया है, जम्मु कस्मीर में आप देखेंगे, विधान सभा नहीं होगी, तो यहाँ आपका जम्मु कस्मीर, और यहाँ लगदात, हिमाचल पिदेश, उसके बाद आप देखेंगे, पंजाब ज़धाय प्रिदेश भी कहते हैं आप लोग इसलिए यह उत्तर्पदेश उपर आपका ठीक है उसके बाद आएंगे गुजरात देख लिए महराष्ट ठीक है महराष्ट के बाद आप देखेंगे महराष्ट मध्वबदेश उसके बाद आप उडीसा धिचादिष गड़, आंधवड़ेश्, तेलंगाना, गौनाटक यह अपका तमिल्लाँडू लगा हुगय है केरल हो गया या तमिलाडूं केरल करना टक आंज विदेश तेलंगाना उड़ेशा पश्चे मंगाल जारिखंड चाथीश गर्दे के लिए विहार ए सक्के में आपका बूट सक्के मैगाला है असम नागालेंड और उनाचल विदेश मिजोरम मडी पूर एस सभी आके एक तरह से र सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग सामान गया एक छेत पल देख लेते हैं भारत के बारे में सही कतने या इस्थर मंडल के कुछ कोल चेत पल का 2.4 यानि कि 12 समलब 4.3 भाग अधीकेट किये हुए है कहने का मतलब है कि जो इस्थर भाग है पूरा टोटल यानि कि 100 परसें सब्सक्राइब करने के लिए किया जाता है आप कहते हैं कि नैनी से गुजरती है तो इसके बारे में याद रखी भारत वर्स आगार चेत फल में विस्थ का साथ भी नंबर पर जनसंख्या के मामले में दूसरी नंबर पर है भारत का चेत पल संसार की चेत फल का 2.4 पिती सत इसकर देखेंगे आप लोग 70.5 के थी यानि कि सोचिए कि टोटल जनसंख्या में lebih कि विस्थ में आप की जनसंख्या निवाले सकत ही तो उसमें से 17.5 की मीशर आप की देखेंगे बारत में निवास इन निवास करती है आप देखेंगे 2011 के जनगरूचा के अनुसार व भारत वस में अगर गाउं की संख्या की बात करें तो आप देखेंगे 6,40,930 जंगरना 2021 जंगरना आएगी तब तक आपके आखले महत्पूर रहेंगे उसके बदल जाएगे ठीक है अक्छांसी है अगर विस्तार की बात करें तो यह देखेंगे 8 град दिग्री चार मिनिट उतर से 37 दिग्री 6 मिनिट उतरी अक्छांस से और आप देखेंगे 68 डिग्री 7 मिनिट पूर से 97 डिग्री 25 मिनिट पूर भी देशांतर कि मत यानि की कहने के मसलब है सीधासा कि यहां से यहां से लेकार यद्न गुज्रात अरणाशल पिदेश्, उपर जम्मू गशमीर, यहां आप देखkkeेंगे कर्योंड कर्मारे आप ज़ार बिहार एक मेनेट रुपी एगा, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने कराख रेखा आपकी, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। इसमें कई बार कुष्चन्स भी बन चुखा है, क्या आप पूछ लेता है? करक रेखा किस राजे से नहीं गुजर दी इस तरह कि कुर्शन साब के कई बार कुछ ले गए है तो आपको बताओं कि मैश में साहा लेकर अगर हम लोग बात करने दो याद भी रहेगा और आपको भूलेगा भी नहीं इसके बाद आप देखें गी राजिस्थान उंपर लगा हुआ है फिर मद्रकेश डेखेंगे आप लोग उसके बाद आप देखेंगे और छत्य गड़ जारकंड जब बिहार का भाग था तब आप देखते थे कि विहार से भी गुजरती थी, लेकिन जारकंड अल्ग हो चुका है, तो विहार से नहीं गुजरती है, जारकंड से, उसके बाद देखेंगे आप लोग पर्ष ज्यमंगाल, उसके बाद आप देखेंगे तिप्पुरा और मिजूरम, याद रखिए पूरी भारत में करक रेखा इन राज्चों से उकर गुजरती है गुजरात राजिस्तान मदविदेश चाहर चाहर पर्षेमंगाल तिप्पुरा और मेजूरम यानि कि ये आठ राज्चों से उकर गुजरती है अगरतला गांधी नगर जवलपुर उज्जेन मैसे करक रेखा से निकट कम दूरी पर इस्तित नगर है गांधी नगर ये इस तरह के कुश्चन से भी कई बार पूच ले गए है दिल्ली कोलकाता जोद्पुर नांगपुर स अच्छन में बांट देता है जारकन मड़ीपुर मिजोरम तिपुरा राज्चों से करक रेखा के उत्तर में श्तित भाती राज्च है मड़ीपुर आपको देखने को मिलेगा कौनसा मड़ीपुर याद रखी लेकिन मड़ीपुर से करक रेखा गुजरती नहीं है एक बात हमिसार देखने को मिलेगा, लेकिन उत्तर में आप देखेंगे ना, तो उत्तर में आपको मडीपुर, ऊपर देखने को मिलेगे, ठीक है मिजोरब से, हैदराबा, चैन्रेई, भोपाल, दिल्ली सहरों में से, जून, माई में, दिन की अधिक्तम होगी, कहां, दिल्ली में, कहां, दिल्ली में, अगर आप से पूचें कि मानक समय रेखा, मानक समय रेखा जब भार्टी है मानक समय रेखा समय की आम उत्तर पर अधरात्री एक इस्थान सुबए 6 बजी बचता है तो इस्थान की अवस्तिती यानि की जिसके आम उत्तर पर है हुआ है क्या होगी तो यह आपको देखने को मिलेगी एक सो बातर डिग्री 30 मिनिट पूरवी एक सो बातर डिग्री एक सो बातर डिग्री 30 मिनिट गुजरात के सबसे पुर्वी पुर्श्थित वो अलाम की समय में कितने घंटे का अंतराल होता हिं। तो यह आपको दो घंटे का अंतराल देखने को मिलेगा कितने दो घंटे का अंतराल आपको देखने को मिलेगा और याद रखिए जो मानक समय रेखा है न आपकी यह पांच राज्यों से होकर गुजरती है कितने पांच राज्यों से होकर आपको देखने को मिलेगी गुजरत यह आप देखेंगे उत्तरपिदेश देखें यहां उत्तरपिदेश उसके बाद आप जाएंगे यह यहें पर मद्द पर ऐए आपका मद्धपिदेश उसके बाद देखेंगे आप लोग चतिस गढ़ंच और के बाद आप देखेंगे उडिशा से भी जाती है और आंधपदेश से भी तो उत्तरपदेश मदपदेश 36 गर्ड उडिशा आंधपदेश इन पांच राज्यों से आपकी मानख समय रेखा गुजरती है आपकी 82.5 पूर्वी इसे ही मानख समय रेखा कहते हैं आप लो सत्यकतन है औरंगबाद का अक्षांस बडोदरा वपूरे के अक्षांस के बीच है बिल्कुल सही है चैन्ने कितला में वंगलोर की अवस्तिती अधिक दच्छनवर्ती है ये भी बिल्कुल सही है रीवा सागर उजयन और संगबाद सहरों में से भारती है मानख समय रेखा देशांतर के निकटतम सहर है रीवा आप जानते हैं रीवा के पास सही गुजरती है लगवा ठीक है कहने का मतलब है कि आप देखेंगे कि एक घंटे का समय आम भी बढ़ जाएगा अगर पींचे जा रहे हैं आप लो तो एक घंटे पींचे जाएंगे एक कुश्चन साब का रीवा वाला एक बार एंपी पीजसी में एक दो बार पूंचा जा चुका है ठीक है और एंपी में कि दो बचकर सुब सामका यह दो प्यार की बाद दो बचकर तीस मिनिट कि आंद्पिदेश चतीजगर महराथ उत्तर पिदेश राज्यों में से भारती मारक समय का या मुत्तर नहीं गुजरती है तो महराथ से नहीं गुजरती है उत्तर पिदेश से महराथ उत्तर यह कहां से इलावास से जैसे आप प्रयाग राज की नाम से जाने हैं भारत की प्रमाडिक मध्यान रेखा कहलाती है 42 दिग्री 30 मिनिट पूर्वी देश अंतर बारती मानक समय एवं ग्रीन बीच मांद समय में अंतर पाये जाता है यह साड़े पांच गंडेगा क्या पांच साड़े पांच गंडेगा आप अंतर देखेंगे दोनों के बीच बारती मानक समय और ग्रीन बीच मांद जी एमटी के बीच यादि एवडान चल्पितीस में 3 सूर्य ओधर 5 बजे उतरापत होता है तो गुजरात में कांडला में अंतर बज़ेगा लगवख 7 बज़े अगर आपसे पूचे की दूरस्त बिंदू के बारे में तो भारत के दूरस्त दच्छडी बिन्दू, इंद्रा कॉएंट uda का दच्छडी बिन्दू, बाड़ा निकोखा, ग्रेट निकोबा, ठीक है। इके इसमें क्या है भारत की राज्यों का सबसे पूर्वी सबसे पश्चमी राज-जेंगी करता है भारत का सुधूर पुर्वी का बिंदू है 67 में पुर्व एक गौरघ मुत्भात में देखने करें विभाग देखे यहां की बात करा ऑर यह अर्विणाचरतरेश सबसे आप आप जानते हैं यह भी हमारा यहां जलिये भाग है ठीक है सीवावर्ति अगर हम देशों की बात करें तो आप देखेंगे असम भूटान तथा बंगलादेश की सीमाओं से लगा हुआ है असम भूटान और बंगलादेश की सीमाओं से लगा हुआ है कौन सा असम और भूटान देखिए असम यह है तो यह आपका बंगलादिश से भी लगा हुआ है भूटान से भी लगा हुआ है कई बार यह कुछ चैन्स बन जाते हैं आपके क्या पूंच लेते हैं कि वो कौन सा राज्य तीन देशों की सीमा से लगता है तो आप देखेंगे सिक्किम भूटान से भी देखेंगे एक नेपाल से लगती है इसकी सीमा और आप देखेंगे चाइना से भी इसकी सीमा लगती है और कई बार यह भी पूच लेता है कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसे एक अंतरब्ची सीमा तीन तरफ से गहे हुए तो तिप्पुरा बंगलादेश के देखें अट ती सीमा से लगा हुआ है ठीक है मेगाल है तिपुरा मड़ीपुर और मिजुरम राज में से हुए राज्य जिसकी सीमा बंगलादेश से नहीं लगती है तो आप देखें कि मड़ीपुर की नहीं लगती है यहां देखें यह है बंगलादेश तिपुरा मड़ीपुर दूर है सी मां से लगे भारत के राज्ज्नों की बात करें तो मेगाले असम प्ष्ट्रिम्erk Gef there iam यह पांच राज आपके बंगलादेश की सीमा से लगे हुए हैं, आप जानते हैं कि सबसे जाना हमारी किसी अंतराख्टी सीमा लगती है तो बंगलादेश से, मेगालाय असम, पश्चिम बंगाल तिप्पुरा में जो लगां, यह पांच राज लगते हैं आपके बंगलादे करेंगे तो मुझे लगता है कि वहतर याद भी हो जाएंगे और आपका कुर्शन्स भी गलब नहीं होगा मैनमार से ओवर निष्ट सीमा नहीं है असम की पाकिस्तान से सीमा बनाने वाले राज्यों की बात करें तो पंजाब जमू कस्मी राजिस्तान गुजराथ ठीक है यह आप देखेंगे न यह है आपका पड़ोसी पाकिस्तान गुजराथ राजिस्तान पंजाब और जमू कस्मी नैपाल की पड़ोसी भारती राज्यों की बा विर्ण मेजूरंड राज्यों में शिमा राज्यों में बंगलादीश से अपनी सीमा नहीं बनाने बाला राज्य है था मeshकर वई में मिर्दार करती है अफगानिस्तान से, लेकिन याद रख़िए, जबसे हमारी खास से पाकिस्तान चला गया है, तो यह सीमा आपकी पाकिस्तानों भारोर और अफगानिस्तान की वीच लगती है, और कास। पाकिस्तान आपका हिस्सा बन जाए, तो वो सकता है कि हमारी सीमा पर यaving लगने लग haya क्या भरत पाकिस्तान के मतब्र सीमा रेखा और ने परवर्ती सीमा रेखा भरत चीन की उस्तरपूर्वी सीमा का सिमांकन हारा ने वाली रेखा है मेंठ मुहन रेखा याद रखिए अंग्रेजों की समय खींची गई थी, तो कहा जाता है कि चाइना इस बात को नहीं मानता है, इस रेका को नहीं मानता है, वो कहता है कि अंग्रेजों की समय खींची गई थी, इसनी को लेकर विवाद भी चलता रहता है, ठीक, और यह समझो देक तरह से आपके यह तिब्बत के साथ था और आप जानते हैं तिब्बत को आप किस ने अड़प लिया है यह आपकी चाइना ने अड़प लिया है तबसे विबाद बना हुआ है भारत से लियंका से अलग होता है पाक जल्लम्रू द्वार एक उच्छें प्रिवार कुछा जा चुका है आपक कुष्चन इस तरह से बनता है कि पाक जल्लम्रू किन दो देशों को अलग करती है तो मैंने देखा है कि कही बच्चे क्या करते हैं कि भारत और पाकिस्तान लगा देते हैं पार देखकर तो आपको नहीं लगाना है आपको स्री लंका और भारत लगाना है आप अगर इस्ति कि क्या है स्रीलंका आप देखें कि रामे स्वर्म है समझ रहें ने कन्या कुमारी है आपका यहीं देखने को मिलेगी आपकी पाग चलता मुलू ए श्रीलंका का है जापना कई वाज चर्चाव में भी नारा रहता है ठीक है नैपाल भूतान चीन की सिमाओं से मिलने वाला भारती राच्छ है सिक्किम तीन तर्प से इंतराष्टी सीमाए बंगलादीश्ती गिराव भारती राच्छ है तिप्पुरा अब भौतिक विवाजन की बात कर दें अगर हम लोग तो भारत की प्राक्तिक प्रिश भारत से ओबंद पुरा चुमिकिये परिडामो लेंड याद रखी कई बार एवी कुश्चेंस पूंच लिया है कि भारती उमादी मूलता एक विसालगुकंड माना जाता है किसका गौडवाना लेंड का भारती विवाज ये थे चार प्राक्तिक जिसों में उत्राकंड में पाताल तोड कुई पाय जाते हैं तराइचित म यदि हमाले परवसेणिया नहीं होती तो भारत पर सरवादिक संबब भोगलिक पर भाव होता है देश के अधिकांस भाग में आप देखें कि साइविरिया से आने वाली सीत लहरों कारवा होता है सिंदु गंगा मैदान इतनी सुब्रस्त जलोड मिर्दा से बंचित होता कि मानसून का किती रोप बर्तमा किती रोप से भिन्न होता है आप कई है कई हैदे भी हमें हमारे हमाले परवर्त सेनियों की भारत में भुगाकर की सरचना की संबन में सही है सरचना अत्मा दिरश्टी से मिघालय पठार दखन पठार का ही विस्तारित भाग है कस्मी अगाटी यह भी सही सुम ले थे आपके दखकर टेप क्रेटी सियस आधी निवतन पश्मी घाट उत्तर निवतन अरावली प्री केमियन नर्वदा तापती जलोड निचे अतन्त नुटन आप देखिए यह आपके री एस्टुरी बनाती है डेल्टा नहीं बनाती है आपकी नर्वदा और तापती नदी यह दोनों आपकी MP से निकलती है और अपकी खाड़ी में गिरती है खमबात खाड़ी केरल का कुट्टा नाड कुट्टा नाडू पर सित है किसके लिए भारत की नियुमतम उचाई वाले छेत के रूम में इसे केरल का धान का गटूरा भी आप लोग कहते है एप यह द्वारा इसे महत्पून किर्सी वरासत पेडाली को सित किया गया है अगर बात करें उत्तर का परिवर्टी अच्छित हिमाले से निकलने वाली सभी नदिया सततवाय नहीं है बिल्कु सही हिमाले अपनी बरसा का दिकांस दक्षित फष्च मांसून से प्राप्त होता है एभी सही है आप देखेंगे बरसा में इसमें पानी बना रहता है बरसा के कारण उसके बाद देखेंगे गर्मियों में आप देखेंगे कि क्या होता है कि इसकी जो बरब जमी रहती है वो पिगलने लगती तो उससे पानी चलने लगता है एक तरह से बारव महीने ब प्राचिंतम सेड़ी है वेहत हिमाले सेड़ी उत्तर भारत में ओक हिमाले सेड़ी की सारे फेले समतर मैदान को कहा जाता है भावद क्या भावद हिमाले का परवद परदीयक देश है सेवाले सेवाले पहाड़िया इससा हिमाले की मुझे लगता है कि अगर आप लोगों के पास टाइम है तो उन किलासों को जरूर देख ले हैं जो मैप्स का पूरा उसमें भारत को भी संबलित किया गया है तो उससे मुझे लगता है कि उसे बढ़ने के पहुंच जाएंगे उसके बाद इन्हें आप लोग उसे विस्तार से पढ़गी कि एक तरह से रिविजियन के पॉइंट से आप लोग सकते हैं नोट्स बनाने की भी ज़रूरत नहीं पढ़ेगी ठीक है सेवालिक सेनी का निर्माड हुआ है सेनो जो एक प्लास्तीन योग म सिवालिक सेनियों की उचाई है 850 से 1200 मीटर की मद्द देखने को मिलेगी सिवालिक सेल समूव के दच्चन में भावर्चेतु दारन है एक ग्रीपर्द की उपस्तिती का उत्राकंड उतर पुदेश सिक्किम हिमाचल पिदेश में से हिमाले परवसेनियों के हिस्सा नहीं है तो उतर पिदेश नहीं है उतराकंड भी है सिक्किम हो और हिमाचल पिदेश भी आपका हिमाले परवसेनियों का हिस्सा है हिमाले के तरोन वालित परवत नवीन मोर्दार परवत के साक्ष कहे जा सकते हैं गड़े कहरे कड़े यूग घुमावाली नदीमार्ग और समानंतर परवसेनियां हो इसकलन के लिए और तरदाई तीप ढ़लान ढाल प्रवन्टा यह सभी एक तरह से साथ चीज़ के इसे आप लोग देख लिजे नीचे दिए जम्मू कस्मी के मालचित की ज्यांत कीजिए एक दो तीन चार में लग दाग फिर आप देखेंगे माप करेगेगा एक मेंट्रा है प्रोघारंट में अटिक्र में लिए को के अ हो मुलेगी और ये और अपको देखने काफ़को ने के लाताब उसके बाद आपको ये देखने की मुलेगी जवत वसके बाद आपको पीन ठीक है कारा कुरम लगदार जैसकर ठीड बंजाल ठीक है करम से उपर से नीची दे गई है लगू हमेले स्थित्थ है सिवालिक और महान हिमाले के मत्यश्चमी भाग में हिमाले की सेणियों का दच्षड सित उत्तर की हो सही करम है सिवालिक लगू हिमाले और महान हिमाले सबसे नवीन परवस्यणी है सिवालिक की दच्छबारत में नवीन तम चट्टान पड़ाली है गौडबाना उच्चा वच आत्रितियों का दच्छब से उत्तर की वह पड़ती हुए सही करम है एदोला अधर उसके बाद जा जासकर परवस्यणी फिरो से बाद लग्दासनी और कहरा कुरं यानकि की कहनी के मतलव है इस से आप बढ़ांगे फिरपंजार उसके बाद जासकर उसके बाद लग्दार उसके बाद कहरा कुरं अगर आपसे पूचे की उत्तर सी दर्चयण में तो आप देखेंगे पहले आप देखेंगे काहरापुरां, फिर लगदार, फिर जासकर और फिर पीर पंजार एक दो दीन चार इस तरह से आप देख सकते हैं हिमाले में पूर्वी हिमाले की तुला में ट्री लाइन का उचाई मान पश्चमी हिमाले में होता है, कम होता है हिमाले की परवसेंड श्रिंखला में उचाई के साथ इन कार्णों से वनस्पती में परिवर्तन आता है ताम मन में गिरावट वर्सा में बदलाओ मिट्टी का अनुप जाओ होना एस अभी उत्पत्ती की द्रष्टी से सबसे नमीनतम परवसेंडी है पठकाई सेंडी हिमाले की यह बाग नागलेंट तिकुरा मडीपुर उमेजुरम राज्यों में से पठकाई पाड़ियों से सलगन नहीं है क्या नहीं के नहीं डुड़ा हुए द्रष्ट पुरा आपको देखने को नहीं मिलेगा पीर पंजाल सेंडी पाई जाती है जंगू कस्मी इर्गाटी विहाद हमाले और पीर पंजाल सेंडियों के मदद देखने को आपको मिलेगी अकसाई चीन का बाग लग्दाग में आपको देखने को मिलीगा ठीक है फ़ष्टिमी हेमालय संसाधन थे देश के प्रमुक संसाधन है यहां आप देखते हैं अक्साइटीन में हमेशा लगदाग वाले से में जड़क भी होती रहती है भारत पाकिस्तन भारत चीन के बीच ग्रेट हिमालय की उचाई आप देखेंगे आठ आठ सो पचास मीटर देखने को मिलेगी और कई जगे आपको देखने को मिलेगी आठ आठ सो अर्टालीस मीटर इस नहीं देखने को मिल जाती हिमाचल का परियावची है मद्ध हिमालय का किसका मद्ध हिमालय का अगर आपसे पूंचे द्छिड एवं मद्ध भारत की परवसेंडियों के बाढ़र में पूचे तो भारत में सबसे पराचीन परवसेंड इस सिंखला कौन सी है अरावली औ अरावली सेडियों की अनुमालित आई हुए 570 मिलियन वर्थ, यह हिमालय अभी बच्चा है, तो मद रहे हैं, अरावली एक तरह से बूड़े हो चुके हैं, अभी इनमें तो आप देख रहे हैं कि उद्धान होने बाला हैं, उचाए बढ़ेगी हिमालय में, तो रैजी अगर आप से पूछे कि सबसे उची चोटी काँ से है, अनाई मुडी, भारती प्राजीप की सबसे उची चोटी, अनाई मुडी, नर्वदा तथा तापती नदी के मद इसके थे, सत्थोडा बर्वा सेडियां को देखने को मिलेगी, उतर से तुरू करकर दच्चेड की और पहाडियों का सही अनकरम है, नल्ला मलाई पहाडियां, जवादी पहाडियां, नेलगरी पहाडियां, अन्नावलाई पहाडियां, पूर्वी घाट और पश्मी घाट मिलते हैं, का नेलगरी पहाडियों में मिलते हैं, पूर्वी घाट और पश्मी घाट, करनाटक के रल त तमिलनाडू राज्यों के मिलन इस्तल पर इस्ते थे नेलगिरी पहाडियां क्या नेलगिरी पहाडियां नेलगिरी परवसें परवत माला इस्ते थे किलल करनाटक और तमिलनाडू राज्यों में दच्छन भारित की बात करूँ बार्दी समुद्य सास्तिरियों ने अरब इस दें राम क्या राखा गया था घंडराम याया था रमनसागर लमन सागर परवत्त को आरावली सथकोडत्यां महाराश्ट करनाट गॉः में पश्टमी घाट कहलाते है सहांधी किनापसी पहाडियों का दुठ्छन से उत्तर की वह बढ़ते हुए सही क्रम है सत्माला पहाडिया, पीरबंजा साड़ी, नागा पहाडिया, श्यमूर पहाडिया कारडा मम पहाडिया जिनराज्यों की सीमाओं पर इस्तित थे आप को देखने को मुलेगा केरल और तमिलाडू सेवराय पहाडिया आवस्तित थे तमिलाडू में कहां तभे लाड़ु में। बालाघाट सेड़ी, हर्ष्चनत सेड़ी, मांडो पाड़ी आपको महाराष्ट में नहीं मिलती है। इसे भाड़ी और में पाड़ी ये महाराष्ट में देखने मिलें। दूपगड चोटी इस्ते थे सत्पोडा रेंज में ठीक है रामगिरी की पहाड़ियां भागें पूरवी घाट या पिर महिंद परवत की ठीक है फार या इस तरह से आपके बुश्य पूच लेगा कि आवरेश्ट पर चढ़ने वाली पृत्म भारती महला को थी बच्चेंद्री पाल मांट एवरेश्ट पर चढ़ने वाले पहली महला को थी बिस्तो में बात कर रहा हूँ जिंको जुंको तावियर दो बार आउंट एवरे का एवरेश्ट पर चड़ने वाली दुतिय भारती महला संतोस यातम अब यह थोड़ी कह सकते हैं कि पेटेंट करा लिया है किसी नाम का ठीक है भारत की सरवच परवस्थाणी केटू गौर्डविन ऑस्टिन केटू गौर्डविन ऑस्टिन हिमालय की उची चोटी कंचन देखने को मिलेगी गौरु सिखर परवस्थाणी अबस्थे चोटी राजिस्थान में देखने को मिलेगी अरावली का उच्चितम सिखर कहां देखने को मिलेगा गौरु सिखर है अरावली जो है इसका उच्चितम सिखर कौन सा है तो आत को देखने को मिलेगा गौरु हिमाले की चोटियां , चोटियों का पूरुख सेพस्चिम देसा में सही करम है नाम्रप्चाबरवा , तर्कंचण ilsंगा , मौंट एवरेश्ट और नन्दादेवी ये पूर्फ्रे पश्चिम की उत करम में है नामचा परवा, कंचन जंगा, मांट अबरेष्ट और नंदा देवी गुसाई थान, कामेड, नंदा देवी, तरसूल परवस्थेकर शिकरों में से भारत में अवस्तित परवस्थेकर नहीं है तो गुसाई धान नहीं है, बाकी आप देखें, कामेड, नंदा देवी, तरसूल परवत भारत में देखने को में अगर आपसे घाटियों के बारे में पूचे, तो कुल्डू घाटी जिन परवस्थेकर की बीच अवस्तित है, वे कौन से ये दोला धर देखने को में लेगी ह इसके बीच आपको देखने को में लेगी, कुल्डू घाटी, नैलान घाटी इसके थे आपकी उत्राकंड में, किसमें ? उत्राकंड राज में, अगर आपसे पूचे कि मर्खा घाटी का है, जमू कस्मीर में, जुकु घाटी ए नागालेन में देखने को मिलेगी, सांगला पफ्रफवा गाटी हिमाचल के देश में देखने को मिलेगी योठांग गाटी इस सिख्यम में आपको देखने को मिलेगी एक कुष्चिन से इस तरह से भी कई बार बन चुकी है कि इस सही समलित करना है इस तरह के कुश्चिन से आप देखेंगे सेविल सर्विस और स्टेट PC में कुछ ज्यादा पूंचे जाते हैं, इनका क्रम बदल देंगे और लगाने के लिए आ जाएगा क्रम से, तो अच्छे से याद रखी जी, निमली की कत्रों पर सही चुनना है, मौन गाटी, साइलेंट वेली, राष्टी वन की निकट, पत्थर, डावू, जल्विद्धुत परियोजना बनाने का प्रिस्ताओ है, बिल्कुछ सही, कुन्ती नदी मौन गाटी, साइलेंट वेली की वर्षा फेचुर बनों में उद्बूत होती है, यह भी बिल्कुल कतन सही जाएग का, यह दर्रे हो गए, से ला दर्रा इस्ति थे अवड़ाँ चलके देश में, से ल गाट अवस्ति थे महाराष्ट में, कहा है महाराष्ट में, लिफू लेख दर्रा इस्ति थे उत्राखन में देखने को मिलीगा, लेह जाने का रास्ता है जोजिला दर्री से, नातुला दर्रा कहा है, सिक्किम में, से ला दर्रा, अणाचल प्रिस, पालगार, नेलीगरी और और अन्नामलाई पाड़ियों के मत, बोवगार, महाराश्ट, लिपू लेग दर्रा, उत्राखन, ले जाने का रास्ता जोजिला दर्रे से है और नाथुला दर्रा सिक्यम में 2006 के मत बारा तो चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए पुनाख बोला गया था, नाथुला दर्रे को पाड़ियों के दर्रे और आज जोबे, माना ए उत्राखन, जोजिला जम्बू कस्मी, वनिहाल जम्बू कस्मी, नाथुला सिक्यम, नीती ए उत्राखन सूची एक, सूची दोग्या, बुनला अरणव दाचल डिज, जलएप ला सिक्षिम, मुलिंग लाण उत्राखन, सिप्कीला, हिमाचल फिज, रोहितां दर्रा आवज देते ह हिमाचल पिदप्देश में देखने को मिले का आपको माना दर्रा उत्राखंड में देखने को मिलेगा फरबर्टी ये दर्रा का बश्चिम से पूर का सही गरम है सिंकिला लिपू लेक और नातुला बॉंगडिला हिमरेखा एवं हिमनद हिमाले में हिमरेखा है 406000 में सबसे वड़ा हिमनद आपको देखने को मिलेगा स्याचिन 14 वाड़ी इस्तित्य के फिगलने की गतिया सबसे अधित उत्राकंड की खुमायी फिचेप में अवस्तित हिमनद देखने को मिलेगा मिला हिमनद ठीक? अगर पथार की मुझे आपसे, तो भारत की दक्षन पथार पर वेसाल निर्मित लावी, लाबासेलों का निर्माड गए, क्रेटी से यूग में. मेगाला कर पथार भाग है प्राधी-पिय खन्डर. या है प्राधी-पिय खन्डर. ठीक है? भारत के अतरिक्त प्राधी-पिय प्रवत निर्मित हुए है फैले यो एक महा कल्ग में चोटा नंग पुर पठार का सरवाधिक धनावसा जिलाग इस्तित है खानन उत्योग कभीकास और उत्योग की कारण चोटा नंग पुर पठार एक अग गंभीर है नीची दिगे चित में आपको देखना है a b c d में दिये गए लिप्ट कहाटी छतिजग्ण मैदा मज़ा झोटा नंग पुर पठार और भाषएचप कि कि लिग्橋 तैयोगर्न आपो देखिए छतिजग्ण के मालवा का न पेण दोटा ह्ड़शी और व कृठार ले लेडशेए और मदैर दैवाल ह। किसका मालवा का पता दंड कारंड चेत अवस्के थे 36 गड़ और पुड़िसा में दंड कारंड भारत में इसके थे मदवर्ती चेत्र में आपको देखने को मिलेका यह भाग भारत की तट्रेखा भारत का ओसत समुद्र तल ना पा जाता है चैन्डई तट से किसके चैन्डई भारत की परादेशिक चेत्र का विस्थार है आप देखेंगे तट से 24 समुद्री मिल तक आप देखेंगी हमारा एक तरह से प्रादेशिक जलचित है। भारत की टत्र रेखा की गोलंबाई की अगर पूच है तो पस्तितर सो क्लियूमीटर यानिही साथ अजार पांसो क्लियोमीटर। भारत में सबसे एक लंबा समुद्र गुजरात राजिका देखने को मिलेगा। अगर आपसे पूचे कि भारत में तर्ट रेखा से लगे राज्यों के बारे में तो नौ राज्य आपको देखने को मिलेगे। प्राचिन भारति ये तियासे भूबाग में रजना का नाम सूचक है हिंद महासागर का है। किसका हिंद महासागर का है। पश्चमी घाट वार्द वार्द के पश्चमी तटीय सहरों कनूर, नागरकुल, जंजीरा, सिंधु दोर्ग की उत्तर से दच्छल सहीकर में जंजीरा, कनूर, नागरकुल, सिंधु दोर्ग आपको यत तथ कुछ अनौके डेन्मार्क बासी मिल जाएंगे। परन्तु उसका कारण यह ही कि डेन्मार्क की चौक की हुआ करती थी, यह अनौठा नगर उसका द्रोग और सुदूर गर्जागर, नागर जेरुसलम, सुनी सड़के और उजड तटाग सम मिलकर अधूत रतन बन हो जाते हैं। इस उक्तीक में बढ़े थे, तमिलाडू तट के बारे में कहा गया है पूरी तट्ची, ठीक है, तमिलाडू के बारे में। यह नीचे आपका मांचित दिया गया है। इसे ध्यान से देखिए। भारत के तटिये चितपर के विवाग गोतिक हैं। यह हैं आपकी दोतिक अंतर जडलिये उच्चावच रेखा की। जंजीरा, उडूपी, और उबिले, तोती कुर्ण सहरों में से भादत की पश्चमी इतटपर अवस्थि सहरे जंजीरा और उडूपी ठीक है। यह दोनों आपकी पश्चमी इतटपर आपको दीखने को मिलेंगे। यह सागर हो गए, पुलिन और जिस राज में। दीखा यह पश्चमंगाल में देखने को मिलेगा। गोपालपुर यह आपका उडिसा में देखने को मिलेगा। कलानगुट यह गुआ में देखने को मिलेगा। मरीना यह आपको तमिल लाडू में देखने को मिलेगा। कहा कोमोरिन के नाम से भी जाना जाता है कन्या कुमारी को आप लो कैब कोमोरिन से भी जानते हैं यह आपकी दूइव समूहों हो गए और बंगाली की खाड़ी अंदमान और निक्वार दूइव समूह में सर्वुच सिखर, पल्यान सिखर, सेंडल भी के इस्थेत है यह आपको उ पुक्तरी अंडवान में देखने को मिलेगा अंडवान निकुबार द्वीप सम्हूव इस्तित है बंगाल की खाडी में कहां बंगाल की खाडी में यहां देख रहा होगा आपको यह बंगाल की खाडी और यह अंडवान सागर है यही आपको देखने को मिलेगा अंडवान न यह याद रखिए कई दूइपों का संभू है अंडबान निकुवार यह किबल दूइप नहीं है इसमें कई दूइप आपके देखने कुम लेगे लगभग इसकी संख्या 220 है यानि 220 है ट्रीक है दस डिगरी चैनल पितक करता है अंडबान को निकुवार यह अलग अलग करता है अंडबान को अलग निकुवार को दूइप को अबस्ते थे बंगली की खाड़ी में आपको वेरन दूइप देखने को मिलेगा बारत के पश्मी तटी यह मैदान के उत्रीवाग को जिस अन नाम से जाना जाता है वह कॉंकर्ड बारत को वह दूइप जिसका उद्गाम च्वारम खिये है बेरन बेरन तूइप का स्री हरी कोटाच अवस्तित है पुलीकट जिल के समीर राम से तु सुरूँ है धनस कोडी द्ति लिएन,' mist को अरफ साघर के दूइप समाूग है यहां आपको अरफ साघर देखने को मिलेगा यहां आ डहिए न अरफ साघर होगा है यह बंगाल की खाडि तो इसमें जो आपकी दूइप है उनके बारे में बात कर रहा हूँ लक्षदीप इस्ते थे आपका अरफ सागर में आपको देखने को मिलेगा भारत का प्रवाल दूइप है लक्षदीप लक्षदीप एह है आपका लक्षदीप इसमें कितने दूइप देखने को भी लेगे 36 आपको देखने को भी लेगे बटकल अर्नाला मिनी कोई और हैनेरी दूइपों में सिभारतिय तर्डड़ेखा कि सुदूर बढ़ती दूइप की सेड़ी में आता है मिनी कोई दूइप भारत एवं स्रिलंका के मद्देश्थित कौन सा दूइप है रामे सुरम एक दूइप पर निर्वित भारत का बड़ा नंगर है मुंबई भारत का सरवादिक आवादी वाला दूइप है सालसित सालसित आपका सरवादिक आवादी वाला दूइप है यह आपके दूइप हो गए इनकी अवस्कति होगी वियंत सयोध पिरम खमबात की खाड़ी में, द्वारका आरप सागर तटफर्ट दुईब यह आपको काटिवार तट में देखने को मिलेगा कौरी कि जिसे आप लोग निवेश्ट के लाम से विल जाते हैं यह आपको कच्छ के रन चेत में देखने को मिलेगा सरुफर करिक ब्वेबाद, सर रोकरी्क ब्वेबाद यह भारत पाकिस्थान के में देखने को मिलेगा क्या है कि भारत पाकिस्था इससर अपने कभजे की बात किरता रहता है, अपना चेत बताता रहता है अभी खेल शोड़ी अभी कुछी दिन पहले उसने नया मांचित जारी किया था उसमें आप देखेंगे कि उसने जुनागर को भी अपना हिस्सा बताया जम्मू कस्मीर और लद्दा को पूरा अपना हिस्सा बताया समझ रहे हैं आप रूप अभी जो नया मायब जारी किया था उसने भारत की राज और केंद साथिक पिदेशों की बात करें तो लातूर जिला महराष्ट में देखने कुमिलेगा विदरव एक प्रादेशिक नाम है भारत में और अंग है महराष्ट का पार्ट अंचल अवस्तित है आपका जार्कंड में देखने कुमिलेगा जुम्री कलिया रेडियो पर गीतों की फर्माईस के लिए पिसिद्ध है जार्कंड में देखने कुमिलेगा जाद रखेए पहले जारखंड आपका विहार का एक्सा हुगा करता था विहार से अलग करके ही आपका जारखंड बनाये गए भारत का कोहिनुगूर अगर पूछे तो आंदविदेश को कहा जाता है मड़ीपुर का अधिकांस धरातल है परवर्टी है मड़ीपुर में कुछ लोग लटकी हुई गात सिब्बंधी आत अफ्तरण और सड़ती बनस्पती के तेरते हुए दीपों पर बने हुए मकानों में रहते हैं इंदुपों को कहते हैं आप लोग हो मड़ीगू बारत में सि पहली अवस्तित थे बैनलोर में इस सही समले थे और अंगबाद आपको महराष्ट में पालनपुर, गुजराद, होगली, करनाटक, गुंडोर, आंधर पिदेश में देखने को मिलेगा ठीक है ये भी आपके सही समले थे थे चातिसगड, चातिसगड मैदान में, अम्माला, खुर्जा, करनाल और रोहितक मैसे राष्टी राधानी पिदेश में अवस्तित है, खुर्जा, करनाल, रोहितक दिल्ली के अतरिक्त राष्टी राधानी चित में समले थे हर्याडा, उत्तर पिदेश और राजिस्थान के भागवोग चित मद्द पिदेश की सीमा लगती है पांच राज्यों से तिनके से गुजरात, राजिस्थान, उत्तर पिदेश, चत्तिसगर, महराष्ट ठीक है जो मद्द पिदेश के लोग हैं उनके लिए यह मद्ध कून है आपको नीचे महराष्ट देखने पिदेश चत्तिसगर, उपर उत्तर पिदेश, यहां राजिस्थान और गुजरात पांच राज्यों से सीमा लगती है आपकी चेतपल की किरम में बाद, भारत के चार बड़े राज्य हैं मतरा के लिएया कि आपको याद रखना चाहिए, कि अगर चेतपल में आप से पूछिंखे, दो राजिस्थान पहले नंब़ एंड जनसंख्या में पूंचता है तो उत्तर पिदेश आपकी पहली नंब़ एंड Kathosition उत्र ड êtesको 1 अ吧 ऀसना डूसरी पर मत्युदेश, तीसरी पर महरात, फिर उत्तर पिर नम आते हैं उत्र अराकन, उनकी चेत्वल्द्ट कीर्म राकनaráक को लगाना है राजिस्तान महराश्क करनाटक तमिलान उत्तरपिदिश मद्विदिश राजिस्तान उत्राकंड राज्यों में चेतफल में सबसे चोटा है उत्तराकंड आपको सबसे चोटा देखने को मिलेगा भारत का 30-36 तेन राज्यों में समाय थे यह है लगभाग आप राजिस्थान बद्रपिदेश महाराष्ट में भारत में जनसंक्या के नुसार तीसरा वा चित्फल से बारवा राज्य बिहार यह आपका जनसंक्या में तीसरी नंबर पे और चित्फल में आपको देखने कम लेगा बारवी नंबर ठीक है उत्तर पिदेश की सीमापर्टी राज्यों की बात करें तो हिमाचल पिदेश, हड्याणा, राजिस्थान, बद्रपिदेश, 36 जारखंड, बिहार, उत्राखंड, कैंदसासित पिदेश यानि कि देखेंगे आप लोग की आठ नौ राज्यों की सीमा लगती है उत्तर पिदेश से आपकी, कितने नौ राज्यों की एक कुश्टन कई बार पूछा जा चुका है, कई बार MPPSC में भी आपका पूंच लिया गया है कि सबसे जाने सीमाबर्ती राज्य लगने माले किस राज्य है, कौन सा राज्य है, उत्तर पिदेश, नौ राज्य लगते हैं, हिमाचल पिदेश, खर्याना, तो राजिस्तान, मद्द पिदेश, चतिसगर, जारकंड, बिहार, उत्राकंड, और नई दिल्ली की, ठीक है असम घिरा हुआ है, सात राज्यों से, महराष्ट बिहार, उडिसा, अंद्द पिदेश में से, चतिसगर की सीमाब, उभाय निष्ट नहीं है, तो बिहार के साथ, दिली योद्पोर, नागबुर, बंगलोर में से, माद समुद्द तर्ट से, मुचाय यदिक्तन में, जाके बल चाली से साथ किती सचेत की किरसी, चेत की किरसी के उपधे तो उपयोगत है, और सुद्द बोए गए चेत में विद्दी के कारण चारागाह चेत की विस्तार पर कूप प्रभाह बढ़ा है, यह बिल्कुल सही है, राजिस्तान के बारे में, यह सभी पॉइंट आ यह सही है, तो इस तरह से आपको याद रखना होगा, इससे पर सर्विस में आपके questions पूंचे जाते हैं, बारत का एक विस्तार राज्य है, जो इप्त है, इन विस्ताओं से, या उसी अक्छांस पर रस्तित है, जो उत्तरी राजिस्तान से होकर जाता है, इसका 80-30 से अधि इस राज जी के रक्षित चेतर नेटवर्क के रूम में है, एक अनुडाचल के देश के बारे में कहा जा रहा है, जिसके अनुडाचल के देश के बारे में, जिसके बारे में चाइना कहता रहता है, कि हमारा भाग है, यह है अनुडाचल के देश के बारे में, कई बार आप राज जी एक अलग राज बना तब उसकी राधानी थी कॉर्णूल इस तरह के पुश्चन से भी पूंच लेता है कभी तबी सबसे अधिक जिले हैं उत्तर प्रदेश में 75 जली देखने को मिलेंगे आपको और याद रखिए बदलते रहते हैं कभी कभी कई जगे आप देखते हैं कि क्या करते हैं कि कई जगे अपने जिलेव बनाने की बात करने लगते हैं आंदूलन होने लगते हैं तो यह कोई निष्टित आंगडा नहीं रहता है ठीक है वीहार, जारेखन, मतवधेश, 36 गड़, सौनवर्थ को देखेंगे आप लोग, सौनवर्थ क्या है एसा एक तरए से जिला है जो जिसकी सीमा चार राज्यों से रखती है किनसे चार राज्यों से आपको देखने को बिलती है कि रवाज़ रहे हैं आप लोग यहां आपको देखने को मिलेगा कि सौनभर्द कि बिहार में पहुंच वे लिए कि चंद प्रभा वाइल्ड चंद प्रभा वाइल्ड लाइप सेंचूरी है दिख रहा है आपको कि पता नहीं यह मैप सेट तो बड़ा अजीब टाइप का है कि इसमें आपको देखने में कुल ही लिए बिहार जार्खंड मद्विश चतीजगर यानि कि यहां रहेगा आपका ठीक है जार्खंड हो गया बिहार हो गया उपत और यहां आपका सब्सक्राइब हो गया है और यह मद्विश हो गया ठीक है यहां कर दो कर दो कि इसमें सबकुछ मद्विश आमार गया रही कबर कर दिया था चारदच्चडी राज आंद्विश करनाटक केरल तमिलाडू मेंसे सबसे दिख भारतिया राज्चों के साथ सीमा लगती है आंद्विश और करनाटक मेंसे पितिक की ठीक है तेलंगाना राज्ची की सीमा बनाती है तेलंगाना राज्ची की सीमा बनती है आंद्विश करनाटक महराज शंद्शकर से बात कप्ति कर आओ जब आपने देखा है कि आंग्रिदे से अलग करके जो आपका तेलंगा ना बनाए गया था लेकिन आपको मालू है कि 2019 में जम्मू कस्मे से 370 हटा दिया गया है उससे दो भागों में बाट दिया गया एक लगदा उस दूसरा जम्मू कस्मे तो अभी सेप्टमबर 2020 की बात कर रहा हूँ अभी आठ आठ आपको राजी देखने को मिलेंगे और 28 आपको राजी देखने को मिलेंगे ठीक है याद रखिए आगे बढ़ते रहेंगे घरते रहेंगे आगे वाले समय में आप लोग करेंट से जोड़े रही है क्या है कि करेंट से जोड़े रहते हैं तो कापी अद तक आपको मद आज़ मिलती रहती है मालू चलता रहता है कि क्या क्या घट नहीं है अब के अधसासित पिदेशों की संख्या 8 हो चुकी है अभी सेप्टमबर में पहले साथ थी बारत का सबसे बड़ा संगराज है दिल्ली भारत का सबसे छोटा परेंदसासित चेत है लक्षदी, पूडूचेरी का चेत विभाजीत पाये जाता है टम्लानु केरल आंधपधिस राचोशित, तीधपुरा दमन बाधुईब, लक्षदीब पडूचेरी में परेंदसासित चेत नहीं है, तिधपुरा नहीं, दमन बात की खाड़ी इस्ते थे इसकी राध्णानी दमन है, सिर्वासा राध्णानी है दाधरा एवं नगर हवेली के अंधर सासुत पिदे दिली, चंडिगर, लक्षदीप, दाधरा नागर हवेली और पुडुचेरी, अंडवान एको बार दुईप्शनगु और दमन दुईप याद रखें, दमन दुईप और दाधरा यहों नगर हवेली को एक कर दिया गया है और जम्मु कस्मीर को दो भावों बाट दिया गया है, तो छे, छे, दो, आट बच्चे, आट हो चुके हैं, लग्दाक और जम्मु कस्मीर, लग्दाक में आपकी विधान सभा नहीं होग किसके बारे में एक कहा जा रहा है, यह मंगोलाइड जनों के बारे में कहा जा रहा है, एक तरह से कह सकते हैं कि मंगोलाइड जो जन जाती है, इनके तरह से विसेचता है, उत्तर पूरवी भारत के पहाड़ी वा जनली चेत्रों में प्रजातिय समग पाए जाती है, मंगोल में ठीक है, राज जिसमें जन जाती है, समगा है कि बच्चा नहीं की गए, हरे अडा में, यह जन जाती हुगे, मोलाज, थारू, उतरा खंड में देखने को मिलेगी, भौटिया, सेक्षय में, मॉंडा, ज्यार खंड में, और कॉल, आपको महराष्ट में देखने को मिलेगी, जन्जाती जो दीपावली को दीवाली को सोग का तेवार मनाती है थारू जन्जाती याद रखी इसके बारे में पूछ लेता है कि दीपावली को सोग तेवार में तेवार की तरह मनाने वाली जाती कौन सी है जन्जाती यह आपकी थारू थारू लोग का निवास है जानजाती है यह आपकी देखेंगे धुलापुर सभडी छित की जनजाती है गदी लोग निवासी है हिमाचर किदेश की संथाल निवासी है पूरवी भारत की रितु परवास किया जाता है बोडिया द्वारा गारो जन जाती है, मेज़ो रम में पढ़ती है, गारो खासी गारो भासा बोलने वाली जनसेंगता है next सब से जाना असम मी जोरम तीदो राजुमे में, चैन्चु, लेप्चा, तफला, डाफर, जैन्जातीयों में से केरल में पाई जैने वाली जैन्जाती है, एजुर नेखने को मिलेगी, भारत की सबसे बड़े transaction खरी जैन जातीई, कौन सी भीज जन जाती टोड़ा एक जन जाती है जो निवास करती है नेलगिरी की पहाड़ियों पर आपको देखने को मिलेगी एक जन जाती जो सरहूल तिवार मनाती है एक मुंडा जन जाती है जो सरहूल तिहार मनाती है उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचे जाती जौन सारी है मेजुराम में वस्ती संरोब मुकता आप कटकों के साथ रहकी पिती रोब है क्योंकि गाटियां कटकों की अफिक्षा ठंडी है इसलिए ठीक है ये भी आपका सही समलेते बोटिया उत्तराखंड उत्तरतित ख पॉंगल तमिलाडू में मना जाता है पैसा की पंजामी ते वहारें राज्यों के मुक्वासा गॉआ कॉंक्री मेगाले खासी सिक्किम लेख्चा ए अंगामी नागलेंड आपातानी अर्णवाचल पिदिस बोटिया उत्तरपिदिस उत्तराखंड गॉंट मद्विदिस में आप जानते हैं मद्विदेश में सबसे जानदा जन जाती है संक्या में और याद रखिए आप जब भी एक्जाम देते हैं उसमें आप पो देतने मिलता हुगा कि सबसे जानदा कुश्चन्स पूछे जाते हैं इनी छेट से मद्विदेश में भील जाती पाई जाती है, आपको देखने को मिलेगी महराष्ट गुजरा, राजिस्तान, मत्यपदेश में बहु पतित्य की पिथा मानी जाती है, जौनसारी, टोडा, खस, कोटा, बोटा, तिवान, इरावा और नायर जन जाती हों सोची एक, सूची दो, जन जाती हो गई, और निवास इस्थद, भील, आपको जारखंड में देखने को मिलेगे, संथाल जारखंड में, सोरी भील राजिस्थान में, संथाल आपके जारखंड में, राजी आपके ओत्राखंड में देखने को मिलेगी, अभी आपने देखा होगा, यहां इनके छेत में अगर कोई भी जाता है, तो यह उससे मार देते हैं, अमेरिक ही व्यक्ति कोई गया हुआ थे तो आपने सुना भी होगा कि उसे अपने तीर बान चलाती है अभी भी यह लोग उन्हें मार दिया थे तो इस तरह के छेत्रों में जाने से पहले वहां की जानकारी खट्टा कर लिया करेगा ठीक है सूची एक सूची दो तोड़ा तमिलाडू लेपचा सिक्किम बीरहोर जारकंड गारो मेगाले सहरीय जंजाती के लोग जो हाल में चच्चा में थे यह निवासी हैं राजिस्था कि यह सुमिले थे आपके जंजाती हो गए और निवास्तन जौन सारी उत्राकंड में भील आपको मद्वदेश में भारत में जंजातीयों के नधारन का आधार है सांस्कितिक विसेसी करण और विमिन आवाज ए पहाड़ी कोरवा जस्पुर बेगा मंडला मरिया पातालकु चड़वारा, सहरिया, ग्वालियर, MP की हैंसार, मौपला, केरल, मुरिया, चतिसगर, तोड़ा, तमिलाडू, मुंडा, जहार करने। भारत की चांगपा समदाय के संदर्व में सही कतन हैं बेच्छे किसम का उन देने वाले पसमीना बक्रों बक्रियों को पालते हैं उन्हे चांगपा समदाय के बारे में कहा जा रहा हैं बुखसा, फोड़ी गैडवाल, कोल, जबलपुर, मुंडा, छोटानागपुर, कोर्भा, चतिसगर में देखने में मिले हैं यह राज्यों और उनने की जनजाती हैं असम, मेरी, नागालेंड, कुन्डे, अरणा चलकदेश मे आपतानी, राजिस्थान में लंबाडा, जोलू जनजाती निवास करती हैं दच्चडपी का में, कहां दच्चडपी का में, याद रखे, वर्ड जोगरफी जब देखी थी उसमें आपके जो भी विस्व में जनजाती हैं, उनके बारे में हम लोग बात कर चुके थे, हुआ भी शिवपुरी, शहरिया, लोहासर को अपना देवता मानते हैं, अगरिया जनजाती, लोहासर को अपना देवता मानती है, सौमपेंट जन्जाती पाइजाती निकोवार दूःट्टसभू न हांज जन्जाती और निकोवार धुरुटसभूमीक于 हुआ यह के सिता है। नौनेे काे पीयाहता,न्वार जन्जाती आप कि यहीं निकोवार धूरूम। तो questions वही वही से बनते हैं जो current में रहता है बारत की सरवादिक आत्व जन जाती है जारवा मगनेयार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समधा है पश्चमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्या थे करते हैं खासी जन जाती के लोग जो में फ्रिकर यह भासाइं हो गई आपकी बारतियों महादिम में बोली जाने वाली भासाओं में बोलने बालों कि सरवादिक जिसंग्या की आधर पर के आंकित ओनार ही 50 to 90 इन होनी डिकार में इक नंबर की नंबर के नंबर आप देखें कि 40-40 परशन परिकंट के करीब आपकी हिंदी बोर ने बाल देखर दव्हार आप देखेंगे भासक प्रमसा है आपको देखने में को मिलीगी ब्रेज भासाँ, बही में आपके आत्य हमें। और D में आपको मैथिरी, ठीक है, बरेजभासा, ओधी, बोजपुरी, मैथिरी, यह आपकी अपवाद तंत हो गए, गंगा नदी तंत, गंग्यान नदी उधारन है, पूरवर्ती अपवाद तंत का, बंगलादेश में गंगा नदी कुपकार है जाता है, पदमा के नाम से, ज वंधार बर्छी डिल्टा का निर्मार करने वाली नदीया है, गंगा और ब्रमपुत, कथन ए, गंगा बहुत ही पिदुसित नदी है, बिल्कु सही है, कारण आच जो नदी जितनी पवित्त होती है, वह उतनी ही आधिक पिदुसित होती है, यह बिल्कुल गलग है, इससे क तो भी नाली रहते थे, डारेक्ट छोड़ दिये जाते थे, बिना अपचार की पानी का, तो अब काफी पिती बंद लग गया है और जो कानपुर के आपके चमड़ा उत्ते हो थे, यह भी अपना डारेक्ट पानी नदी में गंगा में ही छोड़ देते थे, तो इस पर भी काफी साब भी हो चुकी है गंगा, ठीक है? गंगा की जलोर मेर्दा की गहराई भूमी सतय की नीचे लग बगय है, यह आप देखेंगे 6000 मीटर तक, 6000 मीटर तक, देव प्याग, अलग नंदा, एवन भागी नती नदी के संगम पर इस्ते थे, क्या? देव प्रयाग, अलग देव प्रयाग में आपको देखने को मिलेगा. कहां बख्र्याद मन्दाकनी नदी जलब वा दभा मुख नदी समभंदीत हैं अलगननदा से तो कैदारनाथ से रोध प्रयाद किमाद बैती है यह मंन्दाकनी नदी कस पर बंदीरी नद की मनदी रिस्ते त्रिष्टृ यह अलगनननत भारत की सबसे बड़ी विवाह नदी है गंगा, भागिरेती नदी निकलती है गौमुक से, गंगा नदी एक मात्साइग नदी जिसका उद्गम मैदान में है गौम्ती, कथन एक कारणार, दिल्ली और आगरा के मत्दे वर्ष के अधिकान समय में यवना नदी मिर्थ हो जाती यह नदी का भी यही हाल था कि आप देख रहे हैं सबसे गंदगी आपको यहां देखने को मिली लेकिन काफी इस पर भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं देखते हैं कब तक सब साथ हो जाती हैं वो बोलते थे ना कि वो जो उद्धार दूसरे लोगों का करती है वो आज खुद अपने उद्धार के लिए चिला रही है नदी इतनी गंदगी फैल चुकी है वैधवा चमबल केन रामगंगा नदियों में सिक यमना की साइक नदी नहीं है रामगंगा नहीं है रामगंगा नहीं है यमना नदी का उद्गम इस्थान है बंदरपूर छोटी से बैतवाण मिलती हे किसे । गंगा की वह सकतर वाहनी है … सौन गंगा नदीir में बाइ से नहीं मिलती है यमणा और सौन की मत्र जल दूविभाजक करने वाली संडी है कैमूर संडी sucas कैमूर सैडी। यह आपकी ब्रमपूत नदी तन्त हो गया। तिवबत में उतुपत्ति बाने वाली ब्रमपूत इरावती और मेकांग नदीया अपने उपूरी पाटों में संकीन और समानंतर फर्वस्थ सैडियों से होकर प्रभाहित होती है। इन नदीयों में ब्रमपूत बहात में प्रविष्ट होने से पहले अपने प्रवाब में यूटर्ण लेती है या यूटर्ण बनता है भुविज्ञानिक तरोन हिमाले के अच्छ संगी है नवन के कारण भारत में यरलूंग जंगबो नदी को जाना जाता है ब्रंपुत नदी से एक तरह से याद रखे ब तिब्बत में मालसरोवर जील के पास से ही निकलती है अरणाचल पितेश से हुकर बहने वाली नदियां है लोहित और सोवनगिरी सोवनगिरी मानस नदी साएक नदी है ब्रंपुत की ब्रंपुत नदी तिब्बत में जानी जाती है सांध्पु नाम से ब्रंपुत नदी का अगर दच्छन भारत की नदियों के बारे में हम लोग बात करें तो पश्चमी गाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, बिल्कुल सही, एस्ट्वरी बनाती है, बे छोटे मार्क ये मार्क से, टीब गती से कड़ी, चत्तानों की उपर से प्रभाहित होती है, ए भी आपका सही है, ए आद दोनों सही है, और ए की सही व्याक्या भी दे रहा है, टीक है, ए कई बार कुछ लेता है, नर्वदा नदी डेल्टा बनाती है या नहीं, ए डेल्टा नहीं बनाती है, टीक है, कथन ए, प्राइदी पीए भारत की सभी नदियां, प्रमुक नदि कि और बहती है जबकि आधिकान्स अंड़ प्राइधी पिया बड़ी नदियां पूर की और बहती है यह एक रेखिये यानि कि विवंस रिप्ट घाटी में विश्तित है नर्वदा नदी नर्वदा घाटी जिन परवसंखलाओं के वीचिस्ते थे वह बिंद और सत्थपुड कथन एक कारणार नर्वदा अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्मार करती है गलत है क्योंकि आप देखते हैं कि नर्वदा एस्ट्री का निर्मार करती है डेल्टा नहीं बनती है वह एक ध्रेंस घाटी में बाइती है यह सही है आपका यानि कि आर सही है एक गलत है ठीक है यह कथन गलत भारत की पष्टिम की और बैंने वाली नदियों जो डेलटा का निर्माण नहीं करती हैं नर्वधा, ताथी, ओर यह तेतीनों आपकी डेलटा का का निर्माण करते हैं किष्णा गोदावरी तापी कावेज नदियों में से वह नदी जो भ्रहांस घाटी से उकर वह प्रभावित होती है तापी नदियों कि राजनन्धा और आपूर पस्तर कोर्भा जिन्पत हों में से नर्वदा विषिन का भाग कौनसा राजनन्धा अमर कंटक से उत्गम होता है नरवदा नदी का नरवदा घाटी उधारने फ्र div improving घाटी या गोदावरी तापती किष्णा महानदी में से अरपसागर में गिनने वाली नदी है तापती वह नदी जो तीन वार दो धाराओं में विवफ्थ हो जाती है कुछ मील आगे जाकर पुना मिल जाती है कावेरी नदी का उद्गम है ब्रह्मगरी पहाड़ियों में कावेरी नदी जिस राज्यों से उकर बुझाती है करनाटक केरल तमिलाडो दक्षण की गंगा कावेरी को कहा जबता है यहाँ आप लोगों पर एक बता दूँ अगर आप से पूचे कि दच्षण की गंगा देखी कावेरी नदी है क्या है कावेरी नदी है यहाद रखी केवाल यहाँ दच्षण की गंगा दिया गया दच्छिर भारत की गंगा नहीं, दच्छिर की गंगा कावेरी है, किष्णा नदी जल विवाद है, आंद्पदेश कानाटक महाराष्ट किमत, दच्छिर की अगर गंगा पूंच रहा है, तो आपको कावेरी बना आना है, और आपसे पूंचे की दच्छिर भारत की गंगा, तो आपको बताना है गोदावरी, ठीक है, गोदावरी, वह नदी जिनको जोडने का तार किया गया है, गोदावरी और किष्णा को, गोदावरी, कावरी, तापती और महानदी में सी, वह नदी जो एश्चुरी बनाती है, तापती, गोदावरी, महानदी, नर्बदा, तापती, नदीयों की लंबाई के औरो ही किरम में, सही किरम है, गोदावरी, नर्बदा, महानदी, तापती है, प्राधीपिय भारत में, प अपवातन थे ब्यक्ष नुमांग, सौन नरवदा महानदी निकलती है अमर कंठक से, वह नदी जो एश्थुरी नदी बनाती है, वह महानदी, उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है, महानदी, वह नदी हैं, वह नदी हैं, जिनके घाटों में जल का अभाव होए, वह को नदी में मिलती है, दूसरी एरद सागर की तरफ प्रभाहिपी जो थी है, अमर कंठक मदववदिश, कीरव में पूरुक की ऊओर प्रभाहिप होने वाली नदी हैं, नर्वदा, तापती और माहि, नर्वदा महानदी गोदावरी और किष्णा नदियों में से सरवादिक बढ़ा जल गिनंट चेते गोदावरी नदी का, प्राइदी प्ये वारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी, बंसधारा इंद्रावति, प्रण हिता और प्ण्यान नद दूद गंगा नदी अवस्तेत है जम्मू कस्मीर उत्राकन भाराष्ट में बैठती है बंगाली की खाड़ी में गिरने वाली नदीयों की अगर पूछे तो गंगा, ब्रंपुत, गोदावरी, महानदी, केष्णा, कावरी, पिन्यार, उस्वनरेका, ब्रंबरी ये सबी आपके बंगाली की खाड़ी में गिरने वाली नदीया है किष्णा नदी की सायक नदीयों की पूछे तो कोईना, यरला, डीना, बढ़ना, घाट करवा हगरी सायक नदी है तुमभद्दा की सौन नदी का बस्विक्षरोथ है सहडोल जिले में अमर कंटक से उत्ता दच्छिड दिषा के आधार फर नदीयों का सही अनुकरम है फिसन गंगा, गंगा, बेन गंगा, पैन गंगा हिमाचल कर दिश से उकर बहने वाली नदीया है ब्यास चैनाब रावी, सतलः, यमना ब्यास, चैनाब, रावी, सतलः, यमना दीगे चित में फिदर्सित एक दो तीन चार से अंकित नदियां है यहां आपको गंडग देखने को मिलेगी ठीक है और यहां कि क्या है गंगा यहां को देखने को मिलेगी गौंपती और यह आपको घावरा ठीक है याद रखिए मैन यहां है जो एक गंगा ही कहलाती है आपकी पूरी मिलने के बाद ठीक है दावोन दामुदर नदी से निकाली गई नहर है एडन नगर दामुदर सा एक नदी है होगली की दामुदर नदी निकलती है छोटा नाकुर के पठार से पूर की और वहने वाली भारत की नदी जिसमें निमना उलन के कारण भरन से घाटी है दामुदर नदी भारत की सरबादी के दूसित नदी है दाम दामुदर भारत में भूमी बंदित नदी है यह आपको देखने को मिलेगी लूनी क्यांती लूनी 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 नदी की संदर में सही कतने यक अच्छी की रन की दल्दली भूमी में लुप्त हो जाती है महानदी गंगर, नरवदा, किष्णा नदीयों में से अंताच थली है अबवान नदी के उधारने गंगर, सबसे अधिक नदीपत परिवर्टन करने बाली नदी है कोसी नदी, खारी नदी जिस अभवातंत का अंग है, वह बंगाल की खारी, वह नदी जिसका सरोथ हम नदों में नहीं है, कोसी है, याद रखिये से बिहार का सोगवी तो कहते हैं, कोसी नदी को, तरवेणी नहर में पानी आता है, गंडग नदी से, बिहार की वह नदी जिसम सच्छन के और जाते हुए नदियों का सही किरमें सेउग जाजकर इस्पिती सतलर याद रखिए अगर नदियों के बारे में आपके पास और भी पॉइंट हुआ करेंगे इस्तिहट कर तो आप नीचे लिख दिया करेंगे कि अधिया कि संधाल परगना में लगने वाला दूंका का है इस जिला मेला आयजित किया गया जाता है मैयुराक्षी नदीवा कि दो राज्यों में पहली बार दो नदियों को जोड़ने की परियोजना के संब्द में समझोती कि इसमीती प्रत्त पर हस्ताक्षर किये गए संधर्वदेश मद्वदेश राज्यों में सयुत राजिगाट नदी गाटी प्रियोजना लागू की गई वह ऐसकित है बैतवा नदीवा काली नदी भारत के दच्छन भाग में पूर की और बहने वाली नदी है गलत है दक्कन पठार अपनी पश्चमी किनारी पर उच्छ कब पूल बनाये जा रहा है चेनाब नदी बद मात्मागांधी सेतु इस त रहे भिहार में वै नदी जिसका पिस्तल भारत में नहीं सतलज कपीली जिसकी साहिक नदी है ब्रम्मा यानि कि ब्रम्मपुत या कि नदियों में सूची एक सूची दो नदी साहिक में गोदावरी मंजरा किष्णा भीमा ब्रम्पुत तिस्ता गोदावरी इंद्रवती अध्यारोपी नदी का उधारन है चंपल संकोस नदी भी सिमा बनाती है असम और पश्चे मंगाल की वी वह नदी जो मद्यपदेश से निकलती है और खंबाद की खाड़े में गिरती है यह महा नदी है माही नदी आपके यह माही नदी किसन गंगा एक साहिक नदी है जेलम की मुममई की मीठी नदी जेल से निकलती हुआ है वीहार जी अब बात कर लेते हैं नदीयों के किनारे इस्तित नगर इनसे भी आपके कुश्चन स्कूचे जाते रहे हैं गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा सहर कौन सा है कानपूर भागी रती नदी के किनारे इस्तित सहर क जब आपकी किरन सामान ग्यान वुक्स कबर की थी ना तो उसमें आपका बताया भी गया था तो आप लोग जाकर उसे जब टाइम हो तो आप लोग उसे जरूर पढ़ लिए बढ़िया वुक्स लिखी गए है हैदराबादा अवस्ति थे मूसी नदी मूसी नदी के तथवकण भौमनोईशर अवस्ति थे महानदी के तथवगपद ये नगर हो गए, ये समीबर्ती नदी तक हो गए, बैतूल, ताक्ती नदी, जगदलपुर, इंद्रावती नदी, जबलपुर, नदवदा नदी, कटर, महा नदी, नासिक, गोदावरी, उज्यन, छिप्रा नदी, पहले बता है हम लोग हमें इसे क्या कहते थे, छिप्रा पर किसी ने बोला कि ने छिप्रा है, जाय कि मैं कई बार सी छिप्रा गुद सिप्रा, और जैन आप देखते हैं, यहां महाकाले सुर का मंदिर है, ठीक है, कॉम्भी भी लगता है, यहां होता है, गोविन दिगाट अवस्तित है, अलक्नंदा उलच्वन गंगा नदी किनार परपात और जीले होगे, हुंदू परपात इसते थे स्वड रेखा या स्वड रेखा नदी पर, यह जल्पेपात और नदी, कपेल दारा जल्पेपात यह नर्वदा नदी पर, दोग्दे दारा जल्पेपात भी आपका नर्वदा ही नदी पर है, मद्देश में, जौपे प्रिपात आपका सरावती नदीपर, सिफ समुद्रम प्रिपात आपका काविरी नदीपर, भारत का सबसे बड़ा जल्पिपात जौंप प्रिपात इस्तित है सरावती नदीपर, भारत को वह जल्पिपात जिसे लोगतिरे रोप से न्याट गया जल्पिपात की तौर पर भारत की गुवा में इस्तित जल पर पात कौन सा है दूद सागर पर बेड़ागाट पर इस्तित जल पर पात है दुवाधार पर यह आपको नर्वदा नदी पर देखने को मिली गाँ विस जल पर पात डाटावेस की वर्तमान इस्तिति के अनुसार भारत का सबसे उंचा जल नोह काली कई मेगाले में है ठीक है कुछी कल जल पर पात की सही हुचाई है थी यह 45 मीटर बिमिनाद जील अवस्तिते ते केरल में बिमिनाद जील कहां जिसते ते केरल में केरल में ठीक है पिर्यार जील 55 km शित्फल में पहली है जो है किंतिम जील है चिलका जील जहां इसते थे वह उत्तरी सरकार तक चिलका जील इसते थे पुरीशा में लोक्टक जील अवस्तित है मडीपुर में ता मडीपुर राज्य में दो भारती राज्यों की सांजेदारी वाली जील है पु कोलेरु आंद्प्रेश डल कस्मीर पुली कट आंद्प्रेश और तमिलाडु सीमा पर असं में अवस्तित जील है चप नाला जील रहस्माई जील कहा जाता है रोपकन्ड जील को आपलो रहस्माई जील कहते हैं जम्मू एभम कसिमीर में अवस्तित जील है, अंचार जील शरी नंगर में, आपकी जीले हो गई अवस्तिति, अश्टा मोडी केरल में देखने को मैं लिगा, पुली कट, तमिलाडू, रोग कुंड, उत्राखंड, सूरज कुंड, हरेहाडा, रोग कुंड, उत्राखंड और स सम्मंदी कुछ point दिये गए है मानसुन सब्दी की वियुत्पत्ती हुई है अर्वी भासा से किस से अर्वी भासा से अर्वी भासा से निमने कथनों पर आपको विचार करना है कथन A, भारत मूलता एक मानसुनी देश है, बिलगू सही बात है कारण R, उच्छी हमाल है उच्छी जलवाई वी सम्मंदी विशिष्ट पिदारन करता है विशिष्ट था, ए भी आपका सही है A, R दोनों सही है R, A का सही सपश्टी करन भी दे रहा है अभी कथन A भारत की जलवाई उच्छ निकटी बंदी है अभी मांसून की तरह है बिलकुँ सही है तरक आर यानि की कारण आर भारत उच्छ टिकटी बंदी है चांसों के बीच वीच अवस्तित थे यह गलत है यानि की एक अथन सही है आर कारण गलत है भारत का उयराजी जहा मांसून का आगमत सबसे पहले होता है केरल में पुआ भारत में मांसून के फिरुआ की सामान दिषा है दच्छ पर्षण से उततरपूर याद रखना चाहिए कि इसी मांसून के कारण सबसे लिए बरसा की भारती ऑसरिश गर्मी वायू का कर्वसंड करते हैं जिसके कारण प्रभावीत होती है दच्छडपष्टिम मानसुन नीचे दीगे जलवाई आरेक पर ध्यान दीजे कि उपिफ जलवाई आरेक पिसंग भारत की उत्तरपूर्वी चेत्का उत्तरपूर्वी चेत्का थे भारत का सबसे सुखा आधार के रूम है, मानी गई जन्वरी की सम्ताप रेका है, अठारे डिग्री सेल्सियस, यह है हमारा प्यारा भारात, देख लिए, उपर दीए के मानचित की चाया चित, चायां की चित में जुलाई माय के वद्धे, तामान परिविटेश होता है, पचीश डिग्री सेल्सिय देनिक्ता पांतर पाया जाता है, राजिस्थान की मरूस्तलिये चेत्रों में, तमिलाडू में मानसून की सामान महिने हैं, नवंबर दिसंबर, नवंबर दिसंबर, भारती मानसून मौसमी विस्थापन से यंगित है, इसका कारण क्या है, इसका इस्थल और समधिकी का वि करती है दोनों कतन आपकी बिल्कुल सही है अमरस्तर इवंसिमला लगवग एक ही अक्छांस परिष्थे थे परंत उनकी जल्वाई में बहनता का कारण है उनकी उचाई में बहनता उनकी उचाई में बहनता आगे आपका 36 गड़ राज्य में ठेलाव पाये जाता है आद दर्चिनपूर जलवाईव का आद जलवाईव का अलवा होता है कोच्ची और तेजपूर में मानसून का निर्वर्तन इंकित करता है साप आकास से बंगाल की खाड़ी में अधिक दाप परिस्तिती से इस्थल पर ताम मान के बढ़ने से सही कथन है पूरे वर्स 30 डिग्री नौर्ट और 60 डिग्री साउथ अक्षांसों की बीच वैने वाली हवाएं एंपक्षुआ हवाएं यानि कि वैस्टर लीच कहलाती है वारत के उत्तर्पस्च्टम से में सीथ व्रसा लाने वाली से मुक्कित होती है नंग से आम जानादे ही हमारी की मही खेती है किर्सी है, वे मांसून का जूगा करते हैं कि अधिक्तर केसी आमकी मांसून पर निर्भाई रहती है. अगर मांसून अच्छा रहा, तो खेती अच्छी रही, और नहीं रहा, तो आप समझते हैं, इसके लिए आप बंदेल खंडो और वगेल खंड चित को देख सकते हैं, सबसे जान्द यहीं लोग, आप देखिए कि पानी से मदलग पानी यहां कमी है, और एक तरह से आप सोचे कि इसी चित में सबसे आप फसल देखेंगे, सबसे जान्दा मांसून पर ही निर्भाय रहती है, उत्तर पूर्वी मांसून से सबसे पहले, सबसे अधिक बार्सा प्राप्त करने बाला राज है, तमिलालू, अवना चल पर देखिए सिक्क्यम के रहल और जंगू कस्मी इसी अधिक्यूश्त है, कि अजमेर और सिलांग में, एक मौसम विग्ज्यान केंदय का आसथ, बार्सी तापमान चपीडिरी सेल्सियस, और इसकी तापमान का बार्सी पर इसे 9 तिगरी सेल्सियस है, संदर्वीत करता है चैन्ड़ी को, किसे चैन्ड़ी को ? बार्ती नगरों पटना कोची कॉलकाता डिली में सामान, बर्शा क्या सही और वही क्रम है? कोची, कोलकाता, पटना, डिली आं में बर्शा समंधी थे आमकी पशल से भारत में सबसे कम बर्शा वाले इस्थान है ले तिली में सब से कम बर्सा होती है, चैरापुजी अवस्तित है Megalae भारत बर्स में सरवादीक बर्सा वाला चित है, पश्चमी गार्ट, हिमाले चित, मेगाले Megalae को मासिन राम है यह सब से जान्द आप देखेंगि भिस्त नाधा बर्सा है यह होती है भारत में वर्सा का अधिक होते हुए भी यह अधिस 85 धर्ती समझा जाता है. इसका कारण क्या है? वर्सा के पानी का तेजी से बह जाना, वर्सा के पानी का सीगता से भाब बनकर उड़ जाना, वर्सा का कुछ थोड़ी ही महिनों में जोड होना. याद रुकिए अगर इसके लोग एकट टक करें, ताला बनाएं, बांध बनाएं बड़े होड़ें, तो हम पानी से कभी नहीं जूच सकते हैं. आप सोचिए कि बुंदिल खने में आप समझते हैं बैतवा नदी है, तो आप समझे कि अगर आप सोचें कि उसका पानी अगर हर चेत में पहुंचाए जाए, जहांसी मुझे लगता है पास ही होगा 14-15 km वह से बाद, अगर उसका पानी जहांसी में पहुंचा दिया जाए तो कोई प्यास से नहीं मरेगा, लेकिन आप दिखते हैं पानी से सबसे जांदा जूशता हुआ है बुंदिल खन, तर भी सब कुछ प्रिवस्ता होने के बाद, वह जल पे बंदन न युक्ति जो भारत में लागत का अधिक्तम लाप देने बाली है बर्सा की जल का संचे, बारत में 200 mm वर्सा होती है जम्मू कस्मीज में, जहार खन में वर्सा पराप्त होती है 1060 मान सून से, आपका नीचे मान चित्या गया है बार्सिक वर्सा, भारत के रे खांकीत बाग में 12 वर्सा का माद कितने से कितने तक घर्थता जाता है 100-1.500 cm तन, 100-1.500 cm जब वुस्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बार आती है बालो तरह में बालो तरह में बारती मोसम विवाज परिवासा के इंसार वर्षा का दिन वह होता है जब किसी विशेस इस्थान पर वर्षा की मात्रा होती है 24 गंटे में 2.5 mm से उपर कथन एक कारण आ गंगा की मैदान में यदि कोई पश्चिम और उत्तर पश्चिम को चले तो मानसुन बर्षा घटती हुई मिलेगी बिरबों सही है गंगा की मैदान में कोई जियों जियों उपर को बढ़ता जाएगा तो आज़ता मांसुनी पवन और उमची जाती मिलीगी A.R. दौनों सही है और यह की सही बयाक्या भी कर रहा है A. की सही बयाक्या R कर रहा है यह नीचे देगे आपके चित दर्स आये है इस क्या है अकिर भारतिय जल्व भाज़क को ऐंगेत करती है इस पूरा भारत है आपकी केबल अकिर भारत है इसे आप पाकिस्तान को इताकोई देने ऐसा नहीं है और यहाँ, सूची एक, सूची दो, जलवाई परिस्थितिया कारण, कोलकर्टा की अपेक्छा चेर्नेई अधिक गरम है, अक्छान्स की कारण, किसके अक्छान्स की कारण, हेमाले में हिमपाथ, तुंगता की कारण, पश्चे मंगाल से पंजाब ही और आते-ाते वर्सा कम हो होती ही जाती है समूद से दूरी के कार है सतलच गंगा मैदर में सीतकाल में कुछ वर्सा होती है पक्ष्चमी दाफ कार है भारत के आधिस्टुस्क छेत्रों में जल-धाल विकास का प्रमाड़ा चिन है मौसमी अधियों से जल का तटवन दिये करके जलाशियों के तंध की स् बारत की अधिकतर भागों में बरसा इस साल की चार महीने में होती है, A-V सही है, R-A सही है, दोनों आपकी, जाद रखिए अप लेकर आप देखें कि पर्याप्त बिखास होने लगा है इसमें, ठीक है, पर्याप्त नहीं है लेकर आप चालू हो चुका है, गंगा नदी पर आ करता रखिए, जसमें जादे के मौसम में बारिस मिलता होँ चुका है, गंगा? कथनE कारण दो fiешь चक्वाति स्तितियां सीध रिटू में तप बनती है जब दाउय मंदलिये दाप उच्छ होता है बाई'm दाप निम्ध होता है फिलकुस है उत्तर भारत में सीट-कालीन वर्स दोजार चार की सुनामी द्वारा भारत के तटों में सरवादिक दुस प्रभावित हुआ था पूरुमंडल था याद रखिए जब भी जो आपदाएं आती इस तरह की तो करेंट से जुड़ा रहा करिएगा क्योंकि हाल में जो आपदाएं आती हैं उनके बारे में पूंच लेता है कईगा जो चक्कवाद आती हैं बाना भारत में सुनामी सुनामी वार्निंग सेंटर हो उसके थे हैं है धराबाद में देखने को मिलेगा भारती मौसम बिग्जान विवाग इस्ताफित है नई दिल्ली में कहां नई दिल्ली में सुनामी वार बिहार की मैदान में, भूकम, हिमालय का ग्रीवाद, चित, सूखा, मदपूर्वी भारत, चेकवाद, जारखंड और उत्री, उडिसा में, आप खुछ सोचिए, मालू है में कि उत्तर पदीस और विहार में सबसे जाना विहार में बाढ आती है, फिर भी हम लोग आने, यही कारण है पिचलने का विहार कार, कि नेत आपने वही है कि अपनी जातवात को लेकर, बहुत हो बढ़े होगा, लेकिन जात की लोग अभी भी वही जी रहे हैं, सुमय है किसी भी जाती के नेता को ले लीजे, उसके बच्चे का भी गरीब नहीं होगी, और उनके को तो जिटन के लिए वह लड़ते है वह गरीब बने रहते हैं, खुद अमीर हो जाते हैं कहीं लिखा देखा था मैंने की…! पता नहीं क्यों? जो लोग गरीब लड़ते लड़ते हैं, अमीर कैसे बन जाते? यह हकीगत है हमारे देश की नेताओं की कथन A और कारण R हिमाले में भूस कलंग की आविट्थी में बिड़्दी हुई है बिल्कुल सही है हाल की वर्सों में हिमाले में बड़ी पर्माने बर खननकार हुआ है A, R दोनों सही है बंगाल की खाड़ी में अधिक गर्मी के कारण कथन A कारण R पर्षमी तट की तुल्ला में पूर्वी तट चक्वातों द्वारा अधिक प्रवावित है यह बिल्कुल सही है महराट के कोईना चित की निकट भविस में अधिक भूकम फिरभावित होने की संभावना है, बिल्कु सही है, कोईना बांध एक पुराने भ्रैस तल पर अवस्ते थे, जो कोईना जलासे में जल इस तल की परिवतन के साथ अधिक सक्रिय हो सकता है, ये आर दोनों सही है, आर अधिस उडिशा विहार गुजरात राज्यों में से सरवादिक प्राक्तिक आपदाया आती है, उडिशा में, कहां? उडिशा में, देश के पहले आपदा वेबंदान पिसीख्छा संस्थान की स्थापना जहां की जा रही हो है, लातूर महराष्ट, लातूर महराष्ट, व उकम मंदर, भुज, पार्च, हैदराबाद, दो, स्रीरंगा, पार्च, चैन्री, सेकेन, एक अथन और कारण, पिछले दो दस्कों में उत्तर भारती मैदानों विबाड की बढ़ी है, बढ़ी है, बिल्कु सही है, गात के निच्छेपन के कारण नती, गाटियों की है, भारत का सबसे अधिक बाड़ गरिस्तराज है, बिहार, उत्तर पिदेश का अधरवाधिक बाड़ प्रभाविचित है, पूर्वी चित, अभी आप देखे, अभी चुनाव है बिहार में, आपके 2020 में, देख रहे हैं आप लोग, तो एक केस आपने देखा होगा कि CBI के हो रहे ही, वो अलग मैटर है, होनी चाहिए, उसके दिरोध में कोई नहीं है, लेकिन आप सोचिए, उसका मतलब जो व्यक्ति मर चुका है, उसके नाम पर बोर्ट, वटोरना एक गलत है, आप देखिए बिहार का पूरा चुनाव इसी मुद्दे पर खत्म हो जाएगा, बा हैं सकते हैं, याद रखिए, जिस देश में, जिस राज्य में, जिस छेत में भी आप देखें कि सिक्षा, स्वास्त और रोजगार इन तीन मुद्दों पर चुनाव होते हों, उस देश को आप लोग हमेशा टॉप पर देखेंगे, ठीक है, कभी भी आप देखेंगे, मिट सबसे जानदा देखने को मिलेगा महाराष्ट में, कथन एक कारण आठ, जच्छडी टेफ की रहगुर मिट्टियां काली होते हैं, उसमें यूमस पिचोर मात्रा में होता है, ये तो सही है, लेकिन आठ विल्कुल गलत है, कथन एक कारण आठ, काली मिट्टी कपास की क्यती के लिए उपयोक्त है, बिल्कुल सही बात है, उसमें जच्छ पिचोर मात्रा में होते हैं, ये बिल्कुल गलत है, कपास की क्यती के लिए सरवादिक उपयोक्त मिट्टी है, रहगुर मिट्टी, काली कपासी मिट्टी बोल देना, इसे आप लोग, कारण आठ, काली से मिट्टी कहा जाता है कापास की काली मिट्टी को लावा मिट्टी अपाई जाती है मालवा पठार में मालवा पठार की पिरमुक मिट्टी है काली मिट्टी वह मेर्दा जिसे सिचाई की कम आवसकता होती है क्योंकि वह नमी रोख कर रखती है काली मिट्टी ठीक है यार बात करते हैं लेटरायद मिट्टी होती है और इन मिट्टीओ में काजू की अच्छी मकरला यानि कि लेटराइट पिकार किये ये गलत है आर गलत है और कथन सही है इसमें लेटराइट मिट्टी मिलती है महराष्ट में लेटराइट मिट्टीयों का प्राधन है मालावार तटी ये पिरिश से लेटराइट मिट्टीयों के लिए सही कथन है उनमें चुना पेचोर मात्रा में नहीं पाये जाता है वह है मिर्दा प्यारूप जो लोहिक का अत्रिक होने के कारण अनुवर होती है यह है लेटराइड मिर्दा मिर्टी फर आपकी दौमट या जलोड मिर्टी आपको बताना है आपके छेत में कौन सी मिट्टी पाई जाती है आप जिस छेत में रहती है बताईए आप लोग नीचे किस छेत से रहते हैं आप लोग बारत में सबसे अधिक अभजाव मिट्टा है जलोड मिट्टा बारत में सबसे बड़ा मिट्टी के वड़ है कछारी मिट्टी हो विवित पषचें वी राजिस्तान की मिट्ट्टा वे सरबादिक मात्रा में होती हैं कैल्सीयम की एलवानीकी मात्रा देखने से आप लोग भारत क्यों कुछ भागों में यात्रा करते हुए आप देखने के कहीं कहीं लाल मिट्टी पाई जाती है मिट्टी के इस रंग का प्रमुक कारण क्या है फेरेक ऑक्साइड की मानता है भारती मिर्दाओं में जिस सुख चम्तत्तों की सरवादिक कमी है हुआ है कथन एक कारण आप हिमाले की मिट्टियों में हिमस पिचल मात्रा में पाई जाता है बिल्गों सही है हिमाले में सरवादिक चेत बना अच्छादित है यह आपका मार करिएगा एक गलत है लेकिन कारण सही है ठीक है यार इस तरह कि अगर मैं गलती से बोल देता हूं तो समझ रहे हैं आप लोग पौदों को सबसे अधिक पानी मिलता है चिकनी मिट्टी में मिट्टी में मिट्टी वयंकर जिसका ब्याद 0.002 mm से कम होता है मिट्टी क्या है अमली एवं चारदीय मिर्दा सामान फसले होगाने के लिए पूरवरक भूमी का पी एज मान होने की सम से उपर जाते हैं चारदीय अगर साथ पर रहते हैं तो गदासी आपको बताना है रक्त का पी एज मान गया होता है कई बार पूंचा जा चुका है और बिलकुल सरल है आपका तेजावी मिट्टी को किर्शीयोंग बनाने ही तो उपयों किया जा सकता है लाइम का किसका बारत में शरौदिय के शर्वादीक चारीय स्थपाया जाता है उथर पदिश राज्य में बारत में लबनीय मिड्वण का शर्वादीक छेत पैले गुजरात में गुजरात में व्री दाका लोमों मिल्दा में एकटित स Нचेत जलकी वास्फी कत होने से पीच्छे चुट च आपका चाय बागवनों के लिए उपयोक्त मिट्टी कौँ सी है अमली है मिर्दा पर्दन और सुधार भारत की जिस्चित में मिर्दा पर्दन की समक्ष्या गंबी रहो है सिवाली पाडियों के बाद और चंबल गाटी चंबल नदी आप जानते हैं इसके जानते सबसे ज़् अपर्दन के कारण फिर आप जानते हैं कि डांकूओं की सरण स्थली बन जाती है आप लोग देखते हैं ना चंबल के डांकू सुनते रहते हैं चंबल गाटी की खोई खुंडों खंडों की निर्मार का कारण अपर्दन है वह अपर्दन प्यारुक है आउनालीका का इसे भूमी में वयप वदा जिसके कार्ण भूमी का पर्दन अधिक्तम तीपता सिखुता है यह सोर्गम फसल चक आवस्सके मिर्दा की उर्वर्ट सक्ती में विट्थी है तो मेर्दा सरक्षण के संदर्व में पिछले पतिती आए सस्या वर्तन फसलों का हिर्वी बेदी का निर्माट टैरे सिंग बायू रोध है भारत में मेर्दा अप्चे समस्या संबंदी थे बनो रूमूलन से मेर्दा पर्दन को रोका जा सकता है बना रोपन द्वारा एक दराक्तिक बनस्पती हो गई आपकी बोचपत बेक्ष मिलता है हिमाले में कार हिमाले में कथा बनानी तुझ जेस पेड़ की लपी का प्रेव होता है वह है खेर कौफ़ी खेर वह बन जो भारत की सर्वादिक मेर्चित में पाए जाता है यह उष्ण कटी बन दी आत पड़पाती बन सागोन तरह साल उतपाद में उष्ण कटी बन दी है सुस्किक पतजड़ बन की परश्चिमी जमाले की सीतोष्ण पेटी में एक बेक्ष का बहूल है वह है देवदार वैक्ष वायराज जहां करुं बन पाए जाते है MP में मदबते हैं कर उष्ण परबंध में उच्चे परवशपण तक यह उपन्ध होती है जोगारther वह 46 मीटर की उचय तक उपलब्ध होती है एक ही परवस इंखिलां में इस विवर्ता का कारण क्या है क्योंकि आप देखेंगि पूर्वी हमालय का गुंगद्रेखा और समुद्र तट से पश्णिवी हिलाए हिमाले के बेक्चा अधिक निकट होना इसका कारण है एंटी लोपोल और एक्स और चेरू के बीच अंतर है और एक्स गरम और सुसक चेत्रों में रहने वाल रहने के लिए अनुपूले थे जाकि चेरू ठंड और उच्चे परवर्टी पाथ घास की मैदान और अर्द मरुस्थल चित्रों में रहने के लिए है ठीक है याद रखिए आप लो क्या-क्या याद रखें सब कुछ याद रखना है यह नगर हुए बूकम मंडल हुए सागोन मधभारत देवधार हे मालाई कुछ संदरी संदर्वन सेंगोन हीमाले की तरह है मारकर आपके चेत्त हुग और यह वेक्ष हाए आपके पर सुभी का व्याख चपाया जाता है पश्ठी मंगाल में सुची एक सूची दो वनपेकाद और पिदेश पोल सीघल मेंucktि अपको मदगें मेरे अणठी मेरे देखने को मिले। लंबी जड़ों और नुकिली काटों अथवा सो लिप्त जाड़ियों और लगू व्यक्षों बाले आरक्षित और अवरुद्ध बन सामान रूप से पाये जाते हैं कहां पश्चमी आंध्विदेश में वह व्यक्षि जो समधतल में सरवादी कूशाई पर पाये जाता है दे अरी एवम दच्चडी अमेरिका बाद के उष्ण कटी बन दिये 6 सामाजिक बन की में प्रयोकते बहुत देसी है ब्यक्षों का ये कुदारन है छेजरी लीशाप राप्त होता है हमें चीड के ब्यक्ष से किसके चीड के ब्यक्ष से ये आपकी सूची एक सूची दो कच्छ बनस्कति आप आई जाती है विमनायट कुन्नूर में ठीक है ये सचाई होगी नहरे फ्रादीफिय भारत में सचाई का एक रोक साधन है तालाब बिलकुर सही है और फ्रादीफिय चित की अधिकास नदियां मौसमी है ये भी बिलकुर सही है ये आर दोनों सही है और आगल क सही व्याक्या भी दे रहा है ठीक है भारत की संदर्व में सही कथन है देश की सचाई का युगदान सरोत सबसे जाना नलकु है भारत में सचाई के अंदर के सरवादिक छित वाला राच्चे पंजाब संदर्व में कतन सही है मिर्दा से और वरक पोसक हानी कम की जा सकती है इससे कुछ चित्रों जैसे किर्सी चित्रों में बहुं जलेक्सतर को कम होने से रोका भी जा सकता है जीवन रक्षक अतबा बचाओ सचाई एंगित करती है पी डबलू पी सचाई गतवर्स 25 बरसों में नलकु सचाई के सरवादिक सांदार विकास हुआ है सरीव पार मैदान में भारत को वह राज्य जिसमें सरवादिक सचाई नलकुपों से होती है उत्तर पिदेश में यू भारत में माता नहर को पिस्तावित किया था देंट साच जीद दस्तूर ने भारत की सचाई चमता का सरवादिक भाग पूरा होता है लगु एवं बेहत परियोजनाओ से फराटका नहर की जल्व बहन चमता कितनी है 4000 क्यू से मगलम सचाई परियोजना है केरल में कहां केरल में सारन सचाई नहर निकलती है गंधक से इंद्रा गांदी नहर का उद्गम इसकल है हरीकेन बेराच हरीकेन बेराच इंद्रा गांदी नहर का प्रमुक्ष जल्सरोत है जिन नदियों की संगम पर है नदी कौन से है चाजिश्टान इंद्राणी निकलती है सतलर से।ि का निर्मान बर्स 1998 में से लिराम हुए। इसका उधों हो क्या है सतलर नदी पर हरे बांग से। इंद्रागांधी नहर जल्ब पराफ्त प्रेत्त करती है व व्यात नदी का पॉंग बांध जलका उपयोग करती है। इंद्रा गांधी नहर परियोजना। सबसे बड़ी परियोजना है। इंद्रा नहर है। बारत में विस्ट की सबसे पुरानी वा विक्सित नहर है गंग नहर। गंग नहर जो सबसी पुरानी नहरों में से एक है। का प्रुमियों की उपयोग की रूमें को बदला भूफ वण्धन का शुलार करना निचली गंगा नहर का उदगम इस्तल है नरोरा बुलंद सहर में गंगा नदी है इसका हर्याली एक नई योईना है जल संगरर से संबन्दीत विकास योईना और व्यक्षर उपन के लिए तथा बहुत जलिष्थर का फोनर्बरण और प्रयाक्तिक बनस्पतियों का फोनर जन्द एक कारिकरम हो गए मत्राले सूखा प्रमणचेत कारिकरम भूमी संसाधन विवाग मरूर्स्थल विकास कारिकरम ग्रामीड विकास मन्तराले बासापूरित छेत्यतूर राष्टी है जल संबर विकासमंद परियोजना किर्सी एवं साहिकारता विवाब ड्रप्स यानि कि ड्रप्स चाहिए पदिती के प्रियोग के लाव हैं खरबादवार में कमी मिलदा पदन में कमी यह आपकी बहुत देशी है नदी गाटी परियोजना है इनसे भी आपके कुश्चें से बहुत पूंचे जाते हैं सर्दार्षरोवर परियोज्बूत से लावंविक होने वाले राच्च सर्दार्षरोवर बनाया जा रहा है कहां बनाया था नर्बदा, नदीबर सरदा सरोवर्बां से सरवाधी क्लाप मिलता है गुजरात को सरदा सरोवर्ब परयोजना की बिरूद में है मेधा पार्टिकल इन्हों ने आपने देखा है कि नर्बधा बचाओ अंदोलन बी चलाया था मेधा पार्टिकल बरगी औंकरीसॉर इंदरा सागर और भाणा सागर। न्हों नर्बधा नदीपर नहीं है। तो नर्वाणा नदीपर नहीं है।ाँ बरगी ओकारीसॉर और ชुर न mechanics नन मिल इस्तप नर्वदा नदीपर मद्रदेश का हरसूत कस्बा जलमंगन हुआ है इंदराशागत जल जलासे में उंकारिस परियोजना सम्मेद्ध है नर्वदा नदीशे नर्वदा बचाओ आंदोलन जिस बांद की उच्छाई बढ़ाने के लिए किया गया था एक कौन सा है सल्दार भागडा नागल एक सेफत परियोजना है हर्याणा पंजाब राजिस्थान के भागडदा नागल बात बनाये गया है सथमिक न लेअ तमिलनाडू, करनाटक, केरल, और पुरुचेली एक एगार पुठेंच बन चुका है कावेजी नदी जो बिबाद है इसमें कौन-कौन राजी सामे ने तमिलनाडू, करनाटक, केरल, पुरुचेली नागारुजयन सागरपरियोज्या अवस्तिते थे किष्णा नदीपर भार चंन बलनदीपर निर्वित बानध है गांदी सागर, याद रखे हैं चंबल नदी पर आपका राणापिताप सागर भी हो गांदी सागर भी, वो नदी गाटी परियोज्या जो एक से अधिक राज्यों का लावन वीत करती है, चंबल गाटी परियोज्या और मयु राक्छी प्रियोजना, चंबल गाटी योजना से संबंदी थे गांधी सागर, जवाह सागर और राणा पिताप सागर, ये चंबल नदी की घाटी की योजना देखने को मिलेगे, तेहरी बाद उत्राकन में निर्वित किया जा रहा है, ये भागी रथी नदी पर देखने को मिलेगा, दामुदर गाटी कॉर्पोरेशन के विकास के पूर, दामुदर नदी बश्चमंगाल में दुख की नदी मानी जाती है, थी, सही है, दामुदर अपनी उपरी भाग में तिव्दा से प्रवावित होती है, और निचले भाग में इसका वहाओ बहुत दीमा हो जाता है, दोन तवा परियूजन आपकी एक तवा नदी भी है, याद रखे, क्या है, तवा नदी भी है, आप देखेंगे तवा सबसे जन, एक तरसे, यह आपको माप करिये, वह देका का है न, गलत है यह तवा परियूजन आपको देखने को मिलेगी तवा नदी पर, किस पर तवा नदी तबाह नदी पर देखने को मिलेगी आपको और याद रखिए इसलिए अगर तबाह नदी नहीं दिये होगी तो आप नर्वदा नदी लगाईएगा क्योंकि आप देखें कि तबाह पर योजना भारत की एक प्रमुक नदी घाटी पर योजना है इसके अंतर के नर्वदा नदी की जो साइक नदी है इस पर बांग बनाएगा और मदो देख और जिली में देखने को मिलेगा तो अगर आपका तबा नदी नहीं दिया गिरा हो और अगर नर्वदा दिया जाता है तो नर्वदा आप लोग लगएगे ठीक है क्योंकि इसकी सहायक नदिया की तावा सही सुमलित हैं हीराखुंड परियोजना, उडिसा हल्दिया रेफाइंडरी, पश्चमंगाल तारापूर पडवाणुकें, महाराष्ट कुद्दे मुख पाडियां, कर्नाटक में हीमाचल पिदे इस बांद अब सतलन नदी पर बनाया जा रहा है इस बांद को बनाने कमों खुद्दे से भागडा बांद में आने वाली तल्चट मिट्टी को रोपना वह परियोजना जो भारत में ने भूटान की सयोग से बनाई यह चुक्का बांद परियोजना किस-किस के बीच है भारत और भूटान के सयोग से दोनों के बीच यह परियोजना है हो गए यापकी यह अबस्तिती हो गए भागडा यह सतलज पर हीराकुंड महानदी इडुकी पिरियार नागार्जुन किष्णा तमिलाडु मांद पितिस और कर्णाटक की सैट परियोजना है तेलगु गंगा परियोजना से पेजल पितान किया जाता है मद्रास को किसी मद्रास को बहुत देशी नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत के मंदीर कहा था किसने पंडित जवालाल नहरु ने जो पहुत देशी नदी घाटी परियोजनाओं थी इन्हें आधुनिक भारत के मंदिर के नाम से संभूधित किया था पंडित जवालाल नहरु साहम ने यह आपकी नदियां हो गए यह बांद हो गए कावेरी पर मैटूर बांद अलमटी बांद की पूँचे तो आप कृष्ण नदिया पर देखने को मिलेगा मैटूर तमिलाडू में मयूराक्षी यह पर्ष्ण मंगाल नागारुजिन सागर आंध्विदेश ही रापुन्द आपको उडईशा में देखने को मिलेगा यह आपके बहुत देश यह परियूजना है नदिया है एडुकी त्रियार में मात सागर किष्णा नदी पर जैगवाडी एगोदावरी नदी पर टेहरी भागिरेति नदी पर कल्कॉंग जलविद्दू परियोजना अवस्तित है यह आपको अन्वा निकवार दूई समों में देखने को मिलेगा बारत में सबसे पुराना जलविद्दू इस्टेशन है यह सबसे सद्रावाग देखने को मिलेगा बारत में पितम जलविद्दू सैयंद की स्तापना की गईती दार्जिलिंग में कहां दार्जिलिंग में यह आपके बांध हो गए उपेदेश ठरक्का पष्चे मंगाल में देखने को मिलेगा धार्ट परवा करनाटक में हीरा सामें कपरा पार एक गुजरात में तहां गुजरात में सूची एक सूची दो रहंद उत्तरपेदेश में ओकई आपको गुजरात में कोई ना महाराष्ट में ए बांध हो गया जील हो गया गोविन सागर सतलचपर कोलेरु जील किष्णा एवं गोदाबरी द्वापचित म जलासा आपको ताकती नदीपर और बुलड जील एक आपको जेलमपर कालागर बांध बना हुआ है रामगंगा नदीपर तावा परियोजना संब्दीत है होसंगा बात से संब्दीत है पउंग बांध बनाए गया है व्यास नदीपर मेजा बांध का निर्माड़ हुआ है कोठारी नदीपर किस फर कोठारी नदीपर तॲबं परियोजना का संब्द है जेलम नदीष बगले आर्प फवर प्रोजेक्ट है जिसके विसामें पाकिस्तान द्वारा विस्टबैnn क चर्चित रही है जमू कस्तिमिने में आपको देखने को मिलेगी एसे चाई परियोजना होगे है राज दमन गंगा गुजराद गेरना महाराश्ट पंबार केरण तपुबन और विश्णुगर्ण जलविदुर परियोजना अवस्तित हैं उत्राकंड में कहां उत्राकंड में महाकाली संदी जिन देशों के मद्ध हुई थी वह है नेपाल और भारत कल पक्कम दमिलनाडू राणा पिताब सागर राजिस्थान नरोरा उत्तरपदिश तारपुत महाराश्ट मेठे पानी की कल्प सर परियोजना वस्तिते ते गुजरात में कहां गुजरात में वहराज भार नेधितल नराज जिसमें स्यूं है हिमाचल कि दीशन लोग दम प्रोजेक्ट इतिती है तिस्ता नदी पर विश्तावितलस on a.पे सब्सक्रापीरい रिया वस्तमति नदी पर किस पर है जैसे आप سब्सकी पूचे है रियंद परियोजना है किस पर है ये सान नदी पर ह रानी लच्छमिभाई वान परियोजना किस पर है बैदवा नदीपन, राम गंगा परियोजना राम गंगा नदीपन, ठीक है, रेहंद परियोजना सौन नदी, रानी लच्छमिभाई परियोजना बैदवा, राम गंगा परियोजना राम गंगा नवीदीपन, ठीक है, उत्त पर किस पर चिनाब नदीपर कि ए जलासे हो गया ए राज भद्रा एक अना तक में देखने को मिलेगा भवानी सागर ए तमिलालू गांधी सागर MP मद्धविदेश राणा प्रिताप सागर ए आपको राजिस्थान में देखने पूरीगा तिलेया बान अवस्ते थे वराकन बाउत्तर पिदेश की वह फिर मुख राज जो पिस्तावित है किसावू बान परियोजना से लावान बित होंगे उत्राखंड और हिमाचल पिदेश उत्तराखंड हिमाचल पिदेश सूची दो नदीघाटी परियोजना नदीगोई पंचेठ हिल बान फिर्दामुदन वह बान जो सिचाई के लिए नहीं है इस सिपसमोच द्रम बान सिचाई के लिए नहीं है अतीव बात बबली तरोजेक्ट अवस्तित है महाराष्ट में एक बात और याद रुकिया तो कोई भी बान बजाए जाता है कोई भी एक तरह से आप घार्ड सोचिए इस तरह एक ब किरसी भारती किरसी का इतियास लिखा जाता था MS लिखा था किसने MS रंदभान है भारत में एक ग्रो एक एक इको लोजीकल जॉन्स किरसी पारिष्टित की छेत्रों की को संकितने कितनी है 20 20 कथर एक और कारण आर भारत सुस्क पेटी की अर्थवयस्था फिधानता किरसी याद आ रही थे बिल्कुत सही है इसमें दूती अहरेत करांती के लिए बहुत चमता भी है ये भी सही है ये आर दोनों से ही लेकिन आर एकी सही व्याक्या नहीं करता है एक दूसरे से संबंद नहीं रखता है आँखे आपका भारत की खाद देवं पोसंट सुरप्चा की संदर्म में बिवेन फसलों की बीच पित्ती इस्थासंदरों को बढ़ाने की भविस्था दूत पादल लक्षों को प्राप करने में मदद मिलती है किन्तु इसके अपेप्चा के बड़े विस्थित कयानवित कयानवन में बाद हाए हैं वह हैं नेजी चेत की बीच कंपनियों की उद्यान किरसी पसलों की रोपन सामगरियों और सबजीयों की गुरवत्ता की वाले बीजों की पूर्ती में कोई सहवाईता नहीं है देश का पहला किसी विस्थ विद्याला है यह है आपको देखने को मिलेगा जेबी जेबी पी ए यू पंतनगर में उत्तरप देश में ठीक है भारत बस में पिथम किसी विस्थ विद्यालाई की स्थापना हुई थी 1907 में यदी खाद्यानों की सुरक्चे संग्राय सो रूपन है नेट वाई चेत 47 पी तीसद बन 23 और अनचेत 30 पी तीसद किरसी में यूग में पैदाबार का आसा है विभिन मौसम पर दो फसले होगाने से मिसरित खेती की प्रमुक विसेशता है पसूबालन और सस्त उतपालन को एक साथ करना देखे हमारे याग कम ही आप देखते हैं मिसरित खेती कम ही की जाती है कहने का मतलब है कि आप किसान है तो मैं तो कहता हूँ किसान है तो अच्छी तरह से किसान ही करिए ना उसमें आप यह भूज़ता है कि पसुलपालन प्रवाब भी खिल सकते हैं, अगर फसल भरवाद भी हो जाती है तो कोई बेकप देने के लिए आपकी पीछे हो, समझ रहे हैं, कि आपके पास पसुलप हैं कम से कम, तो वो दूद दे का आपका मतलब ठेट तो चलाएगा और अगर फसल अच्छी भी नहीं होती है तब भी आपको दुबनी आमदा नहीं होगी और आपका परिवाद की स्थिति ठीक रहेगी लेकिन हम ऐसे अधिक तर किसान क्या करते हैं कि एक ही खेती पर पर निर्भर रहती है जब खेती भरबाद हो जाती है तो आप देखते हैं स्वसाइल करने की नहीं बता जाती है परक्ती पर अधिक निर्वर्धा उद्वादन का निम्निस्था तधसलों की विवित्ता और बड़े खेतों की पदान्ता में से बारती किसी की विशिष्टा नहीं है तो बड़े खेतों की पिधानता नहीं देखने कूं मिलेगी कठन एक कारणार पारंपरी क्येती के आदूनिक बिज्ञानिक खेतों में केती में रूपांतरन में हरित क्रांधी की तकनीक की मत पुन बून करेगी है बिल्कु सही है, इसमें सामजीक परियावणी लागत समलित नहीं होती है, यह होती है लेकिन आर एकी सही ब्याक्या नहीं करता है, जनसंख्या के दवाप पिछन बेरोजकारी, सहकारी किर्सी, भुजोत का चोटा आकार मैंसे एक भारती किर्सी की निम्न उत्पादत्ता का का नहीं है, सहकारी किर्सी नहीं है इसका, भारत में संकाय चालू जोतों का सबसे बड़ा ओसताकार राह राजिस्थार्म, भारत में किर्सी को समझा जाता है, जीव को पार्जन का साधन, भारत किर्सी की संदर में यहीं सही कतन है, भारत में दालों की खेती की इंतरगत आने रसानिक उर्वरकों में दो बड़े उप्भोकता हैं उत्रपदेश और आंद्रपदेश नई सुधार सुधारी गई उसरस में हरी खाद के लिए उपयोग फसल है डैंचा डैंचा सनई बोड़ा और ग्वार जैसी हरी खाद बली फसलों में से नाइट्रोजन की मात्रा सरवा पाई जाती है बोड़ा यानि की लोविया में संतुलित और वरक प्रियोग किया जाते हैं उत्पादन बढ़ाने के लिए खाद की गुडवत्ता उन्नत करने के लिए और भ्यूमी की उत्पादक्ता बनाया रखने ही तुँ ठीक है केरल तट तट तमिलनाडु तट और विदर्म वैसे दच्छिर भारत में उच किसी उत्पादक तक अच्छित पाया जाता है यह आपको तमिलनाडु में देखने के मिलेगा कहां तमिलनाडु तट पर उनर भारण योग भूम जल संसादन में सबसे संपन्न राच है उत्तर विदेश यूपी भारत में ठेकेदारी किसी को लागु करने में अगणी राच है पंजाब हरे खेती में संहेत है समयकित कीट प्रवंदन समयकित पोसंट बदायत आपोती और समयकित प्राक्थित संस सभानता में विर्थी आर्थिक साहेता में कट होती इस सभी एक तरह से आपके वेस्पी गर्ण की प्रभाव पड़ी हुए बीज ग्राम संकल्पना यानि की सीड विलेच कॉंसेप्ट के प्रमु कुद्देश का सरवुत्तम बारण करता है किसानों को गुडवत्ता युग्त बीज उत्पादन का पिस प्छंड दिने में लगाना और उनके द्वारां दोसरों को समोची समय पर तथा बौहन करने यह हुग लागत में गुडवत्ता युग्त बीज उत्पादन कराना इसा होता है अभी भी आपकी ग्राम बंचयात में लेकिन जहां एक तरे से आप कितनी ही उपर से युजनाय लाईए किसानों के लिए लेकिन जब धर्थी पर हो युजनाय अच्छे से लागू ना हो तो किसी को फायदा नहीं होता है तो आपने देखा है राजीद गांदी और अटल वियार इवाश्पेटा कतन सुना भी होगा कि मैं उपर से एक रुपया विश्ता हूं नीचे तक पहुंचते पहुंचते दस से बाराइप यसे बचता है बीच का कोई और डकार जाता है तो खात भी जाते हैं ग्रामपन शायतों में लेकिन अधिकत सर्पन साहब खुड़ डकार जाते हैं या कोई और आपके यहां का है तो आप समझे कि कहां से उद्धार हो पाएगा एग मार्क है क्या है गुड़बत्ता गारंटी की मुहर एक पर ऐसे मुहर लगी रहती है हरित करांती नई किर्षी ब्यू रचना का परिड़ाम थी जो 20 सदी में पैरम की गई थी साथ विद्धसक की दोर में कैम सदाभार करांती भारत में किर्षी उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रिदव मिल्मय गई से गेरा समंध रहा था डॉक्टर स्वामी नातन का अरत क्रांती से अभी प्या है उच उत्पाद बेराइटी प्रोग्राम का मोटे अनाच दलन ग्यहूं तेलहर में से हरित-क्रांती शंब्ण्धी थे ग्यहूं उत्पादन से और याद रहे कि हमारे देश में हरितकरांती का प्रभाव ग्याउं और चाबल पर देखा गया था और कुछी छेत्रों तक एक सीमित भी रही हो तरक दिसका कुछ चेत और पंजाब का उच्छ यहीं तरवेस वो एक असल जिसको हरित करान्ती का सरवादिक लाव उत्पादन एवन उत्पादक का दोनों में हुगा यह देखेंगे ग्यामू में किसमें ग्यामू में सोतनता प्राप्ती के बाद से भारत ने सरवादिक परगेती की है ग्यामू के उत्पादन हारिवित कुरांथी میں प्रयक्त मुक पादक फसलती मैक्सकर ग्यूँ बारत में दुदिय हारिवित कुरांथी का संबन सही है इसका लक्ष हारिवित कुरांथी से अब तक लानमहान वित ना हो सकने वाले चेत्रों भीच, पानी और वदरक तक्नीक का विस्तार करना है इसका लक्षे पसुपालन सामा जीगवन की और मत्सपालन की साथ सस्य उत्पादन का समाकन भी करना है। किसका हरित दुद्य हरित क्रांटी का। और अभी भी आप देखें कि हमारे याख की खिती अधिकतर केस तरह की देखने को मिलीगी आपको। ऐक पारंपरेट कि पारंपरेट वो दी उसे देखने की गवह जरूरीज नें ना तो बीच की भी बीच कॉनसा देखा नीजियने की पोराना बीच रखा वही डाल दिया। मतलब कोई बदलने के start- барन न ही है। मतलब अपडेट नहीं किसान, पारम पर एक तरीके से जीना वसंद करते हैं, तो उसी का पईड़ा भी आप देखते हैं, पंजाब के खिसानों को आप देखिए, वहाँ खेती करने वाले भी अपने बच्चों को VIP स्कूलों में पढ़ाते हैं, और एक बंदिर खंड को देख आप लोग खाने के लिए नहीं होता है, बच्चों को पढ़ाने की दूर बात है, रमजना, हरित करांती के खिटक उच्चे उत्पादन देने वाली किसमों के बीच से चाहिए, ग्रामीट विद्दू दीकरन, ग्रामीट सड़कें और विपड़न, कथन एक कारण आर, भार लेकिन आर एक ही सही ब्याक्या नहीं करता है, तो ए और आर दोनों सही है, इंद्रधनों से ही करांती के संब्द है, इसमें किर्सी चित की सभी करांतिया साबल है आपकी, इंद्रधनों से है करांती में, सूची एक सूची दो, इस तरह के भी कुश्चन्स पूच लेता है, खाद उत्पादन में विड्दी हरित करांथी, दोग उत्पादन स्वेद करांथी, मत्सवालन नीली करांथी, और वरक भूरी करांथी, उध्यानी किसी सोनेरी करांथी आपसे बूचलेगा कि इस तरह से मूचेगा स्वेट करांती की से जो कुल्ट पादन से भूरी करांती की से कॉर वररक से आपको याद रखना है अगर अगर पूचेगा कि गुलावी करांती के संबंदी थैं किस से? प्याज से प्याज तो आपको माल होना चाहिए जब आपके बित्मंत्री से कहा गया कि प्याज महेंगा हो गया तो उन्होंने क्या कहा था मैं प्याज नहीं कहती हूँ कभी कभी हमारे देश के मतलब उच्छ पर पर बैठे हुए लोग ऐसे बासट देते हैं इस तरह की बाते करते हैं कि कम से कम मुझे लगता है कि देश हमारे भारत की जो आक्मा वह भी इस तरह से सर्मा जाती होगी भगवान भी सर्मा जाता होगा अभी कुरोना महावारी में आपने देखा अर्थवस्ता किस तरह चौपट हुई उसमें कह दिया कि भगवान की देन है तो आपने पटिये देखिए आप 21 भी सदी में खड़े हुए आप इसी पर अपनी गलती डाल कर आप निकल नहीं जाएगी उससे और जांदा पस्ते जाएगी मानता हूं कि कोरोन महामारी ने फूरी कर दी समझ रहे हैं उसमें तो यह हो सकता था अब आप सोची कि आप निकल जाए वो दूसरे पर प्रबाबलम डाल दे यह तो कोई सॉलूसन नहीं है मुझे नहीं लगता है समझ रहे हैं यही हालत है कि वह हम पेपर दे रहा हूं फैल हो जाओं मैं चले खर छोड़ी उनके बारे में कहना बहुत बड़ी बात है जिरो टिल भी एवं और वरत ड्रिल विक्सित किया गया था जीवी पंध करसी और प्रोदगी की विश्विद्याल है पंधर में आपने देखा होगा कि अभी कुछ दिर पहले MP में आंदोलन हुआ बच्चों आपने MPPSC का देखा होगा कि बहुत पहले सी विकैसी नहीं आई गूए तो आपने देखा होगा कि आपको अधिकार है कि इस तो कुछ दिन पहले आपने कोई पुलिस भाला धमगा रहा था मैं तुमारे पर फटर जी केस कर दूँगा ये तो एक मतलब तानलम है है कि तो ब दूसरी बार आपने देखा है कि लाटी चालिवाई तो यह मतलब मुझे लगता है कि सौलूसन नहीं है एक तरफ सिवरास्थिंग तुम्हारे मुख मंतिरी रहे हैं जो यह हैं अभी तो है अब आगे चल के क्या होगा तुम जिस समय पर देख रहे होंगे तो वो मामा बने फ नरोत्म मिष्राजी वो एक भासर दे रहे थे किसी ने उनसे कहा कि आप सुसाइड कर रहे हैं बच्चे तो क्या नोकरी आती थी उस समय नहीं मलते थे मतलब सोचिए हो अगर उनका बेटा मरता तर मालुप चलता कि एक बाफ पर क्या भी ती है चात पर जब चात मलता है उस उसकी खाने की स्किति देखिए खाना मिल रहा है अच्छे से या नहीं इतना मतलब क्या-क्या भोगतना पड़ता है तब जाके उसे उसकी जिंदिगी मिलती है और आप कर देते हैं कि सुसाइड नहीं कर रहे थे आपके लिए मतलब उसके जान की कोई परवा नहीं है अपन आपने आपको उसके रखके देखिए पता चल जाएगा कि क्या होती है कि खेती के सानी यह मतलब कुछ भी बोल देते हैं इंसानियत नाम भी कोई मतलब इनमें कुछ नहीं है इसलिए कहता हूं कि इनकी तो चलिए यहां इनकी पाबर है लेकिन भगवान से दौा करिए कि इ मुझे लगता है कि मम्झे का सवह को चल जाने हैं अल्हें यहां वहां उनकी हो रही तो गुदेस जा रहे हैं खेक हैं तो भगवान तो निप्टारा करेगा मुझे लगता है । समय अन्दकार है देर हैं रभी पशल की गवाई होती है अक्टूबर नुम्बर माहिने में अप्टुबार नवंबर महिने में रभी फसल होती है सर्सम असूर चना ग्याहूं ग्याहूं की अच्छी फिती आवसक परिस्तिती समुचर है मध्यम ताप और मध्यम बर्सा गंणा का पास जूट और ग्याहूं में से नगदी फसल में समलेख नहीं है ग्यांू नहीं ने ग्यांू नहीं है। ह्टेकर नगदीफसल समुग हैं गंडा का पाफ केला का? तीन बड़े ग्यांू उत्पादक राच्चियों की दृष्टी से उत्तरपिदेश से सही कर leven हैंे उत्तरपिदेश मद्देश-पिम्जाब बहरत का अदिखतम ग्यहू उत्वादक राच्य उत्तर पदेश में मही सुगंदा पर जाती है धान की इस तरह की ये पिढ़ जातीया भी फूंच लेती है बहरत में उत्तर पदेश का पिढ़मिस्ताने ग्यहू आलू गंडा के उत्वादर में ग्याहूं की वाय पर जाती जो पेरिद उत परिवर्तन द्वारा विक्सित की गई है सौनारा ए चौनसट ग्याहूं में बॉनापर्ण का जीन है नोरिन 10 नोरिन 10 मैक रोनी ग्याहूं सबसे उपयोगत है आसेंचित परिस्थतियों के लिए राज 377 एक पर जाती है ग्याहूं की किसकी ग्याहूं की ठीक है पुसा सिंदू गंगा एक पर जाती है ग्याहूं की यूपी 308 एक पर जाती है ग्याहूं की है ग्याहूं की फसल का रोग है रष्ट आपका ग्याहूं फसल का रोग है कल्यान सोनाई किस्म है ग्याउं की ग्याउं की अधिक पैदावार वाली किस्म में है अर्जुन और सोनालिका अर्जुन और सोनालिका आपकी एक तरह से ग्याउं की एक किस्म है ग्याउं के साथ दो फसली के लिए अरहर की उप्यूक्त किस्म है यूपी एस यूपी एस एकस कर्मी के लिए राजनेतिक योगता आवसक नहीं है बिल्गुल सही है जिन दो के वीच का संकर क्रॉस है हुए है ग्यमों और राई के करनाल बंट एक बीमारी है ग्यमों की किसके ही ग्यमों की खरीब की फसलों की बात करें हम लोग तो धान की उत्पत्ती हुई है दर्चेड पूर वेशिया में खरीब की फसल है कपास मुंफली धान चावल की खेती के लिए आधर्ष जलवाई पर इस्तितिया है सौ सैंटीमीटर से उपर वर्सा और पच्चीश डिग्री से उपर तापका मसूर अलसी सरसों सुयावीन में से खरीब की फसल है सुयावीन भारत में पिरमुख खाद द्यान है चावल केती के इंतरगत छेद के अमसार भारत में सबसे माठोन खाद है चावल भारत में वह फसल जिसके इंतरगत सरवादिक चित पाया जाता है उत्तर पिदेश में यूबी में भारत में पिती हेक्टर चावल का उस्तन उत्पादन वर्स 2015-1415 में था यह तीन है 2390 ग्राम 90 किलो ग्राम याद रहे कि जो भी अपडेट होते रहते हैं उन्हें करेंट में अपडेट करेंगा ठीक है भारत के चावल की कटोरी चित का नाम है किष्णा गोदारवरी डिल्टा का चित कहा जाता है चावल की कटोरी धान की पूसा सुगंदा फाइब एक सुगंदित किसम है धान की बरानी दुई धान की किसम है बास्मती चावल संकर पर जाती है पूसा रह 10 बास्मती चावल की रुपाई ये तू ओपिफ्त बीच दर है 15-20 किलो मीड पिलो ग्राम इती हेक्टर में ठीक है आंगे हैं आपका कथन ए पंजाब चावल का एक मत्पून निर्यातक है यह पिदेश चावल के उत्पादन में अग्णी है तो ए सही है आर गलत है आपका ठीक है भारत में चावल के सब्सेवड़ा उत्पादक राज्य है पश्चिम बंगाल वह जीब जो चावल की फसल के लिए जयब और वरक्का कर सकता है यह नील हरेत सहबाद कथन ए बारत में पश्चिमी तट्की तुल्ला में पूर्वी तट्मे धान का उत्पादन अधिक होता है बिल्कुँ सही है कारण आर भारत के पूर्वी तट्पर पश्चिम तट्की तुल्ला में अधिक बरसा होती है ए गलत है यानि कि ए कथन सही है परन्तु आर गलत है पष्चय मंगाल ऊत्तर पिदेश, पंजाब और आंत पिदेश, ठिक है? पष्चे मंगाल, उत्तर पिदेश, पंजाब, और आत्स पिदेश, भारत वर्ष में चावर की खेती सिंचे चित में होगा जाती है मूं और उदर अगर आपसे नगदी पसलों की बारे में पूछता है कपास बारत में कपास की अधिकता मात्रा में उत्पादन करने वाले चित की बात करें तो उत्तर पश्चिम पश्चमी और पश्चमी बारत में देखने को मिलेगा बारत का सफित सोने कच्छित कहा जाता है उज्जयन साजयापूर महाराश्ट में अवय फसल जो सवीद स्वीद की नाम से जाना जाती कपास सत्य कत्हन है भारत की कपास की बोधों का आदी निवास है बिसमे भारत पहला देश है जहां कपास की संकर किसम में बिक्सित हुई है जिसके फईडाम स्वरूप बर्दित उत्फादन होता है कपास के रेशते प्राप्त होते हैं बीज से महराश की काली बिटी के छेत में कपास को गन्य की फसल से पितीस फर्दा का सौना करना पर रहा है इसका गारने सिच्चाई सुभ्धाओं की प्रसार के कारण इस्च्चestar में गन्य की फसल अधिक लाफड है ठीक है आँगे इतीसत है गन्ना बारत में 3 गन्ना उतपाद गराज्यों का घर्टा रुब्यह गणता हुए क्रम में सएat महाराथ करनातर भारत में सरबादी गन्ना पैसे एग उत्तर पर चीनी को उतपाद है चीनी कारखानों में चीनी मिलाओं में से निकली खोई, भाव बनाने के लिए वॉयलरों में इनन की रूप में प्रियुग की जाती है, बिलकुछ सही है, गन्दा उत्भादन की एक बिवहरेक उपागम का, जिसे धार्नी अगरना उकरन की रूप में जाना जाता है, मार्त के किष्टी की पारंपरीक पदिती की तुल्ना में इसमें बीच की लागत बहुत कम होती है इसमें चौ चयवन यानिकी डीव सिचाही की प्रवाकारी प्रिव ओक सकती है के इसमें अंतरा सस्यन की जादा गुंजायस भी होती है गंडे में सरकरा की मातरा घट जाती है, यदी पकने की आउधी में पाला गिर जाए चीनी उद्द्योग से संब्धिक साही कतन है, विसमें चीनी उद्द्द्दमें बहारत का हिस्सा 1530 से अधे गए भारत में चीनी उद्योंग द्वुसरा सबसे बड़ा करसी आधारित उत्तिह है, भारत चीनी के सबसे बड़ा उभ्वोगता भी है, आप भी तो जानते हैं, आपको भी तो मीठा खाना पसंद होगा, आप बताएए निचे किसे मीठा खाना पसंद है, देखिए भाई मुझे तो है सक्कर नगर चीनी का एक प्रमों पुत्पादत केंदे आंध्पिदेश में भारत का सक्कर का प्याला कहलाता है उत्तर पिदेश को 1903 में भारत की पिथम भारतबस की पिथम चीनी में इस्थापिद की गई थी पितापुर्देवरिया उत्तरपदेश में उत्तरी भारत में दच्छिडी भारत में चीनी उत्तरण का कारणे गन्य की पित्ती एकड वो चितर उत्पादन गन्य में सरकरा की एक का अधिक होना प्राई का अधिक लंबा मोसम गन्य में पिजिनन का कार किया जा सकती रहा है कुएमबटूर में गन्य का भी युदपादित किया जाता है SBI कुएमबटूर में गन्य की अड़ साली फसल पकने के लिए समय लेती है 18 मारे कितना 18 मारे आप देखते हैं मेरे यहाद तो क्या हो दो है कि गन्य गन्य को एक बार वो देते हैं और लोग तीन तीन बार काटते रहते हैं मतलब एक बार फसल हो दी उसका तीन बार काटते रहते हैं से समझ रहे हैं मतलग एक बार वो काटते थे थे फिरोस में होगी आता है बगल से कहीं से निकल आता एक डंडेटाई का तो तीन बार मैंने देखा है कटते हुए ठीक है फिर आपने देखा एक गुड़ बनता है उसका रसमलाई इस तरह के तिलहन तिलहनी फसल है सुर मुक्ल तिल और अलसी सुयावीन अरंडी आदी पीली पीत करांती संबंदी थे तिलहन उत्पादन से सुस के भूमी के लिए सरवादिक उचित फसल है मुझफली पैंगिंग एक लापकारी पिक्रिया है मुझफली में भारत में सुयावीन का अगणी उत्पादक राज है बारत में मुझफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज है गुजराद मुझफली के चेतर अंतरगत कम परंतु पिती हेक्टर बहुत अधिक उत्पादन करने वाला राज है पंजाब राजिस्तान पिरमक उत्पादक के सर्सों का किसका सर्सों का ए आपके नीची मांचित मुझफली यहां आपको गन्ना देखने कम लिएगा ए रागी ए और यह आपकी तमागु आंद्पेदेश ओड़ी सापकी रागी के लिए और ए महराष्ट गन्ना और गुजरात मुझफली देखिए बच्पन बहुत कुछ करते थे मतलब आप सोची एक गन्ना चोचना और बनाना कितने सारे लेकिन जब आपसे जिन्दगी आप जिन्दगी का बच्पन अलग बात होती है समझ रहे हैं जिब आप जिन्दगी में आदमी काम में बीच जाए उसकी बाद यह सब खतम हो जाता है एक तरसी वह बच्पन कुछ और ही रहता है समझ रहे हैं आप लोग भारत में उत्पादी मुख के तिलहन फसल है स्वियावीन मुंफली सरसों तिल सरसों की प्रिजातियां है वरुना पोसा बुल्ड और पिताम बरियादी जिफसम की अधिक मात्रा अवस्यक होती है मुंफली की फसल में कौसल उन्नत प्रिजाति है म आप देखेंगे कि प्रोटीन हमारे हां अधिकतर लोग क्या करते हैं कि मास नहीं करते हैं कई लोगों को आप देखते हैं कि इस तरह की मतलब बिलिप करते हैं मतलब सही बात भी है तो उनके लिए प्रोटीन का सिरु आप एक तरह से कह सकते हैं स्रोथ दलहन ही है ठीकर और जब यही नहीं खाएंगे तो कहां से आएगा तो इसलिए इस का उप्य inhali होता है। बारत में सामनता निर्यात नहीं किया जाता है वीदी on the भारत में दालों का सबसे बड़ा उत्पादत राज्य देखिए मत्पदेश और राजिस्थान में एक तरश की कॉंपीडीशन चलती रहती है कभी आप देखते हैं राजिस्थान निकल जाता है कभी मत्पदेश तो जिस साल आप जा रहे हैं उस दिन आप लोग देख लिया हावा से नत जन संचीर करने की चनता होती है दालों में दलहनी फसनों के वत्पादन ही दू mitigको क्या है को और कि वाई मेंडल के नत चन कारन करने वालिड़न ही पसले इंचना मतर मुह दलहनी फसनों में Census अंदुलिक खागविक अनपात है, एनपी के 1 अनपात है, 2 अनपात है 2, यानि कि 1 अनपात है 2, अरहर का जनमिस्तान माना जाता है भारत बारत में, मालविय चमचकार एक प्रजाती है अरहर की, बाहर एक प्रजाती है अरहर की, मतर की पत्ती भीहिन जाती है अफर्ना, ठीक ह कि ऐसी किसम है जो किभल भारत में खूती है खर केक्षण को मिले गी एकृषल रेशं का अग्डि उत्वा अक्राद कप ग्याय ही भागानी फसलें कॉफहीं कहवा राष्टी वागवानी परिश्र की स्थापना हुई थी 1984 में, कब 1984 में, यागी भी कौफी और चाय दोनों की खेती पहाडी धलानों पर की जाती है, तदा भी इनकी किर्शी के सम्मंद में इन दोनों में कुछ अंतर पाये जाता है, इस अंदर में सत्कतन है, कौफी की बोदो को उष्ण है, कटीबंदी पर चेत्रों की उष्ण है, और आद जलवाई की अवर्सक्ता होती है, जबकि चाय की खेती उष्ण कटीबंदी है, और उप उष्ण दोनों चेत्रों में की जाती है, कौफी बीजों की द्वारा फिवर्थित की जाती है, लेकिन चाय की बल, डा आली कलम के द्वारां प्रवधीत की जाती है। बारत में सरवादी कौभी उत्पादम की जाती है करनाटक में। किसमें? करनाटक में। बारत में देश का बगत दसमलाव 33 से अधिक कौपी अकीली पहना करता है करनाटक राज्य। कहुंसा? करनाटक राज्य। आप लोग नह इसका एक चत्र लगाया जाए और जो भी तीरत स्थल हैं, जो भी इस तरह से आपकी पॉइंट हैं, जैसे चलिए मद्धिपदीस का ले लेता हूं लोग, तो जैसे भेडा गाट हो गया, और नर्वदा कहां से निकलती है, कौन-कौन से यहां टाइगर जर्वें, क्या-क्या ह क्या है, मोभाल में रखाँ, जबलपूर में क्या है, इन दोर में क्या है, इस तरह से जो supply पी है, जो भी आपके मंदला है, जो भी जीवासमी जृद्या से जाते इनुट पूरा टोर करूंगा उसके बारे में पूरे आपके आंकड़े भी बताता जाओंगा और साथ में आपको दिखाता जाओंगा कि यहाँ है तो आप अपने अपने राज्यों का बता सकते हैं कि इसकर कहां है उत्तरपदेश में आप देखेंगे कि फतिपोस्तिक्री हो गया अधिकता हूं देखिए टाइम कव मिलता है ताइम ही का है भारत में कहबा कि खेती का छेत्य सरवादी का करनाटक में का करनाटक में चाय वरबर है बस 2015 के आपकरों के इससर चाय के उत्पादन में वह भूगता में चीन का पितां और भारत का दूतिये स्थान है ठीक है भारत में चाय मत्पू निर्यातक देश है बहुत सही है भारत में चाय की घरेली कपत बहुत कम है ऐसा नहीं है आप देखते हैं कि हमारे यहां भी लोग आप चाय पीते हैं समझ रहे हैं आप गाउं में भी आप देखते हैं चाय बीने लगे हैं लोग एक ऐसे चित में जह मुझे लगता है कि आप अगर तयारी कर रहे हैं किसी एकजाम की इस्टूटेंट हैं और जो हकीकत रहती हैं पढ़ते हैं तो मुझे लगता है चाहे आप सबसे जाना पीता होगी जब मैं तयारी करता था और वो लाइगरेरी में बैठा था तो मैंने अपनी खुद गिनाह मैंने दस से बंदरे कभी कभी चाह हो जाती थी इतना अधी हो चुका था एक तरह से पर आप में अगर गया रहे हैं यह अगर चाह वाले आ गए तो तरह चाह मतलब इतनी आदत बन चुकी थी यह तरह से तलब नहीं लगने लगती है एक तरह से आप कह सकते हैं कि वह दारूपीनों बालों को नहीं रहता है आप बैसी ही आलब थी तो यह देखिए होता है चाह क्या रहता है यह आप इस्टुडेंट है आप इतरह समझ रहे होंगी हमारी प्रोपलम अपनी आरब है लने भागानी पछलें भारत के हुगाय राज जहां कहण रップ तमागु सभी की किर्षय की जाती है कहां defend जत्यम्य की को सई कहा यह दर्स दारि किकई ह nel dopeatas. तमाकू आंद पिदेश में विस्तित प्रवानी पर हो गाई जाती है। भारत में तमाकू का असरबादिक उत्पादन करने वाला राज्य है आंद पिदेश। कौन सा? आंद पिदेश। भारत में तमाकू किर्थी के इंतरगत बेहत्म शित है आंद पिदेश। भारत में ना किेरल लों प्रक्त होता है किसे और तमिलारु और करणात कि छहीं समल्द में सबस्क्रमाल छयां। है जूट पश्चे मंगार छाय असम रवर केरल केरल घंण हुथ वह एसनowej सकतल आठीle घंठीलमेच कि लिएिए वार्सेल और आद जलवायू 200 cm वार्षे परसा, 1100 मीटर तक की उचाई की पहाड़ी डलाएं है, और 15 दिगरी सल्सियत, 30 दिगरी सल्सियत तक वार्षिक ताप परिशत, भारत में काला सौना की रूम में जाना जाता है, काली मेर्च एवं कोई राथ, बारत में मसालों का सरवादी सरवादक राज है महराष्ट में, जोमिंग खेती, इससे भी आपके questions बनते रहते हैं, जोमिंग खेती का मतलब सीधा सा होता है, कि एक जगह है आपने खेती की जंगल काटकू, वहाँ जैसे ही अनुपजाव होती है वाद जमीन, आप दूसरी जगह चले जाते हैं, ठीक है जिनल राज्योम के पहाड़ी चित्रों की प्रमुक समस्या है, वह राज्ये असम और जारखन, किरसी विविद, केरल, टैपियोका, राज्योग है और उत्पादन, गुजरात, कपास, पष्चे मंगाल, पर्सन, गुजरात, मुखली, ए फसल होगी, उत्पादक, बेहत उत गुजरात, क्या है, गुजरात, दांडी मार्च, गांदी जी की द्वारा चलाएगी थी यहीं की बात है, सूची किरसी उत्पादन और अग्णी राच, चना, मत्वदेश, कादी मेर्च, केरल, अन्नास, पष्चिमंगा, इफसल होगी, हसल ना सकी, चावल, गुंडी, मत्कुट, ग्यमू, एपेश, गन्ना, सीज, प्रोवे बेदक सलब, चना, गोलक सलब, हसल का ना मोग है, बीमारी का ना मोग है, गन्ना, रेड राट, धान, खेरा, अरहर, उक्टा, बिल, आलू, जुलसा, लेट, बिलाइट, हर दवाल लोग पाये जाता है, बाजरी में, इसमें बाजरी में, गन्ना, चकुंदर, स्वीट, फी, चना, अरहर, फरास, वीन, आदी आती 2015 सूले में भारत में कुल उत्पादन उत्पादक हुआ, खाद्यान खाद, 259.57 मिलियन टंड, ये आपके लिए मत्पूर नहीं है, आप बददते रहते हैं, ठीक, विसमें ख़ल उत्पादन में भारत का इस्थान है, दूसरा, बारत में सरवादिक परसन उत्पादक बारत में जूट का जरौदीक चितपल है, पच्ची मंगाल में, वर्स बर भोई जाने वाली पसल है मकका, मकका के लिए सही कतन है, मकका का मंड की उत्पादन के लिए प्रुद किया जा सकता है, मकका से निस्कर से तेल, जैब डिजर के दिजर के लिए फट पूर किया जा स सक्तिमान एक और सक्तिमान दो अनुभानसिक परिवर्टी फ़सल हैं मक्का की एक बात और आपको उत्तम देखिए मुझे नहीं लगता है कि कोई पेपर कठिन होता है या किसी एक्जाम को देपाना मुस्किल है आपको के लिए सब आसान है लेकिन आपको कुछ सामान जानका बता नहीं होती हुआ कई लोग तयारी करने लगते होने यहीं मालूपी रहता है एक आप लोग सथाई आकड़े पख़णना सीख जाहिए और आए सथाई क्योंकि सथाई हमें सथाई रहेंगे और उनके बारे में आप देखिए गंदी जी के जैन्ति के बारे में लेगी अ तो इनके बारे में आपको याद रखना होगा है, करेंट से जुड़ा रहे हैं दूसरा किस तरह से questions पक्र जाते हैं आप 1000 books पढ़ लिजे, जब आपको मालू ही नहीं रहेगा कि questions किस तरह के पूछे जा रहे हैं तो आप क्या करेंगी और अधिकतर लोग तो क्या करते हैं कि सिलेबस देखते हैं और पेपर दने लग जाते हैं कोई है कि जब तक है दम तब तक हम देंगे पेपर, मतलब हम भनते रहेंगे एक दो बार अगर आप लटक रहे हैं आप फैल भी हो रहे हैं तो कम से कम अपने अंदर जहां के लिए न चाहिए कि आप कहीं गलत राश्ते पर तो नहीं चलना है क्योंकि अधिकतर आप देखेंगे सही रणनीती किसी के बास नहीं रहती है अधिकतर लोग इसी कारण फैल होते हैं जो अपनी रणनीती बना के चलते हैं वह उपास हो जाते हैं तो आप लोग रणनीती बनाईए तो बहुत जल्दी हो जाएंगे वर्ना पंचवरस की यह उजिना और छटवी यह उजिना लगी रहेगी बारत में केसर का वाड़ेजी के स्थर पर उत्पादन होता है जम्मू कस्मीर में बारत में केसर की सबसे अधिक मात्रा हुपन होती है कस्मीर में फसले हो गई भोगली परिस्तितियां हो जो ठंडी जल्वाईव और अपेक्षा की कम उप जाओ मिलता चावल तब्त और नम जल्वाईव उच्च तोंगता सूची एक सूची दूँ कपास वर्षा इस के लिए पास दो से एक जार मिली मिली मीटर और तामान अठारे से 20 डिग्री सेल्सियस थलेक्स वर्षा 600-800 mm तामान 15-18 डिग्री सेल्सियस चुकंदर वर्षा 500-600 mm तामान 18-22 डिग्री सेल्सियस पर्षन ये वर्षा 500-2000 mm तामान 25-15 डिग्री सेल्सियस वह है पौदा जिसकी खेती पौद का पिती रूपन करने करके की जाती है प्यार्च पहले आप देखते हैं कि इसका बीज बोजे दिया जाता है एक जगे उसके बाद इस तरह से पत्ते डाल दिये जाते हैं उपर और उसके बाद बीज हो पौद के आता है उसके बाद इन्हें अलग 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 स्थानों को लगाया जाता है इसकी पौद बिखती है ठीक है आप किसान है तो मुझे लगता है वहतर समझ रहे होंगे फसल चक जो पोरवी उत्तर पदिश के लिए सरवादी को पयोगत समझा जाता है धान मक्का के ह भागे रती घाटी का राजमा और आलू की केती प्यारम करने करते रहे दिया जाता है विल्सन को एक कॉपी बोर्ड आपको बेंगलोड में देखने को मिलेगा रवर बोर्ड को टायम में देखने को मिलेगा चाय बोर्ड कोलकाता में और तमाकू बोर्ड गॉंटू याद कि आप से कुछना था मुझे कि तमाखू के जो भी प्रोडेक्ट रहते हैं आप देखते हैं उन पर चेत्वावनी दी रहती है एक तस्वीर वड़ी रहती है और लिखा है कि साफ साफ सत्वों में कि इस ते कैंसर होता है फिर भी लोग क्यों पीते हैं यह बताईए आप चुननी है देखिए किसी अनपढ़ की तरह आपको जवाब नहीं देना है कभी एक सामने वाला क्या कर रहा है उसे को छोड़िये क्योंकि अधिकते लोग क्या कर रहे हैं आप लोग जानते हैं आप लोग एक मर्यादा में रहे को जवाब देना पर चाहिए मुझे यही आप देखना है अधिक तर्माले मामले में चेंड पहले नंबर पर दूसरे नंबर पर आम रूब रहते हैं जन संख्या के मामले में ले लिए चेंड पहले और भारत दूसरे आम की वीज रहे प्रजाती सिंद है आम की वे किस्म जो दसहरी और नीलम के क्रॉस से विख्षित की गई है आम पाली ललित उन्नत किस्म है अमरूत की आम की नेमित फ़सल वाली पर जाती है तसहरी 51, बेंगाद वुरा दोतापरी और नीलम आमपाली आदि कंचन एक उन्नत किस्म है आम लाखी केली की अदिकतम उत्पादन होता है तमिलारो में, बॉल लोग पुरुसकार दिया जाता है किसी के विज्ञान के लिए, याद रखे बॉल लोग पुरुसकार किस चेत में दिया जाता है किसी विज्ञान के चित में, ठीक है, कई बात पूछे ने इस तरह के questions, पिस संप कर ये तू आदू की स कि बाक्तर्था में बिद्धी लाना ये फसलें के वल चावल गेहूं दलन बाजरा चारा की फसलें वह फसलें जो अधिकांज था निर्वाहे मूलग किरसी के अंतर कर पैदा की जाती हैं मौटी अनाज और चावल अधरक का तनाज जो मिट्टी से में उखता है खाद संग्रे तक किया जा रहा है वह है जापान प्रमुख फिता बरसा अधारित पसले मूग फली तिल बाजरा वह फसल जो दलहन चारा और घरी खाद की नुमें प्योक्त होती है लोगिया अरहत मूग वह राज जिसमें सर्वोग प्योक्त जलवाई विशेव इस्तियां उपलबतें ज देश का पितम पूर्ण रूप से जविक राज भूसित किया गया सिक्किम या आपका MPVST में दो तीनवाल कुश्चन साह पूंच लिया गया और आपका कई राज कुश्चन्स कई वरीच्छां में पूच अगया है तो याद रखिए देश का पितम रूप पूर्ण रूप से जविक राज खेती करने वाला राज्चे सिक्किम गुजरात राज्जी की विशिश्का है उसका उत्री भागसुस की वम अर्थसुस उसके मदभाग में कपास का उत्वाधन उसके राज में खात फसलों की तुला में नगदी फसलों की खेती अधिक हूंती भावर गया भारत में गवार, क्लश्टर वीन, का पारबरिक रूप से सबजी या पसू आहार की रूप में उपयोग किया जाता है। किन्तु हाली में इसकी खेती निगमात का इस्तान पराप्त किया है। इस संद्र में सही है। इसके बीजों से निर्वे गौन सेल्स गर्स की निसकरशन में प्रिविक होता है। बारत में पश्टी मंगाल मचली का सबसे बड़ा उतपादक है। बिल्कुस सही है। पश्टी मंगाल की सागरततकी किनारे मस्ट द्युक्सो भिख से थे यह गलत है आपका। एक अथन सही है और गलत है कारण। बारत में कुल मत्स उतपादन अग्डी राज हैं। आंदपिदेश वपाश्टी मंगाल गुजरात तमिलाडू। PBW 343, DBW 17, पिर जाती हैं किसकी ग्योंकी। धान की खेरा बीमारी के लिए प्योग किया जाता है। जिंक सालफेट। याद रखे कि खेरा बीमारी आपकी धान में होती है। भारत में आम का उतपादन करने वाला प्रमुक राज है। उत्तरपिदेश, आंदपिदेश, तरनाटक, तेलंडार। आप देखेंगे जबलवा देखेंगे आपलये सबस्कें कानपूर की राश्ति जाएंगे लखनमु लखनमु लखनव कानपूर तरап तो आप देखेंगे कि राशते में आपकोações मैं आपको टाइम पाते हैं चर्याते हैं क्यों छ रॉह समझुत रहे रुड़ है सबसे अधिक है बहारत की लगवग एक तेहाई गाय बेलों की संक्या तीन राच्चों में पाई जाती है अधिक है निगी में जोभी काम करना चाहिए पूरी उससे करना चाहिए ऐस चमता की साथ आप पढ़ाई भी कर रहे हैं तो आप पूरी चमता लगादी है देखेजिए रिजल्ट मिलना या न मिलना यह अलग बात होती है यानि कि सफल होना इस तो यह अलग बात है लेकिन अगर आप 100% उस पाम में नहीं दे रहे हैं तो मुझे लगता है कि आपको बाद में पश्च्टाबा रहेगा और आपकी दिमाथ में आएगा कास ऐसा कर लेत कई लोगों को मैं जानता हूँ जो पसू पालन करते हैं अभी कुछी दिन की बात है मैं कहीं बैंक में खड़ा हुगा था किसी काम से वहां यसी तरह के लॉन की बात हो रही थी गाय पालन भेंस पालन की तो एक मैला वेटी हुई थी मतलब थोड़ी बुली बईया मैं भी मेर बच्च करते हैं और बुले पहंस पालन करवाते हैं बुले मेरी जिंदगी देखिये कभी बी आईपी मतलब अच्छी बनी जिंदगी है हम लोगों की बुले कि वेटा को करना नहीं चाहते हैं कोई बना महनत है थोड़ी महनत है लेकिन उसमें आय बहेंकर है और मैं ऐसे कह बचंपी और लोगों को जानता हूं जो मतलब अच्छा बला पैसा कमा लेकिन हम क्या आकर सोचते हैं कि पालेंगे मुर्ये पालन करवाएंगे बेड़ पालन करवाएंगे सुवर पालन करवाएंगे इस्से हमारी इजजिस से लगा लेते हैं तो जब आपके पास वह बस डरना है किसी से तो ऊपर वाले से डर रही है, ठीकर, भारत में सरवादिक सरवादिक दूद देने वाली बकरी का नाम है जमना फरी, थार फरकर प्रजाती की गाय पाई जाती है, ग्राजिस्थान की स्रीमावर्थी चेत में, गाय की जो नसल अधिक दूद देती है, साही वाल, विसमें दूद दूद उत्पादन की चेत में भारत का इस्थान है, पिथम, भारत में दूद का सरवादिक उत्पाद बहारत की स्वेद करान्ती का जन्र कहा जाता है Dr. बर्गीज कुरियन को सवेद करान्ती संबंदि थे दूखद उतवादन सिक राष्टी डेरी सोध संस्थान इसन थे करनाल में राष्टी डेरी, स्तोत संस्तान का है, करनाल में, ठेक है, खनीज देख लेती है, संस्ताधन सेल तंथ, भारत का सबसी मत्मूर्ट खनीज युक्त रॉप तंथ है, धारवार चित तंथ, बिंदे सेलों में विखद भंढार पाये जाते हैं, चूना पत्तर के, भारत की खनीज संसादनों में किए सबसे अधिक बड़ी भंदार है दच्छेठपूर में खनेजबान संसादन की सरबादिक संपनता है करनाटक में यह दाग भी खनेज हो गए लोहे एस्क भारत की भूमिकिये सेरों क्रम में लोहे एस्क का संभड भंदार पाये जाता है धारवार क्रम है भारत में कोईला की कुल संचित भन्दार की द्रिष्टी से संपन्न राज जी जारगंड उडिशा चतीजगर पश्चमंगाल मदवदिश बारत में कोईली के उतपादन की द्रिष्टी से सीस राज जी चतीजगर जारगंड उडिशा मदवदिश तेलंगाल ठीक है? आँगे है आपका कुद्दे मुख छेत संबंधी थे लोए असक से वह भारती राज जहां लोए असक के उपलबत नहीं है पंजाम में राजिस्थान की नात्रा की पाल छेत पाये जात में पाये बजाने वाला खने जिन लोए असक से बारत में सबसे वड़ी मसीनी के खान है बैला डीला खान जस्ता की बारे में बात करने तो यसी आगे तरिष्ट जस्ता और सीसा आइस के भंडार उपलब दे भीलवाड़ा जिली के रामपुरा अगुच्छा में राजिस्थान का लगव एकादिकार है जस्ता पर चांदी भारत में प्रोक चांदी उत्प उत्पादक राजियों की बात करें मद्वित राजिस्थान जारकंड भारत में सर्वाद एक निकेल उत्पादक उडिसा एतामा की छेत्पु का राज चुबे चंदरपुर एको महाराष्ट में देखने को में लीगा हासन करनाटक खमम ए तेलंगाना खेटडी राजिस्थ वॉक्साइड की अगर पूची तो वॉक्साइड एस्थ है ऐलूमीनियम का भारत के दूस्थ इस्तत वॉक्साइड उत्पादक राज उडिसा और गुजराद उडिसा गुजराद भारत में 10S का प्रमुक बंदार है चतीजगर में बारत में 10 का अग्ड़न उत्पादक र बारत की सबसे बड़ी अब्वैक मेखला बालिजिले हैं हजारी बाग गया मुंगे विसमें अब्वैक का अग्णी उत्पादक देश है चीन संगमर्मर सबुत्तम किस्म का संगमर्मर पाया जाता है मकरान में संगमर्मर एक है कायांदि चट्टाने एवंपुनर रवी भारत की सेल तंतों में कोईला निचेयों डिपोजिट्स कपरमो फ्रोथ हैं गौडवाना तंत भारती ये कोईले का अभी लख्षण है उच्य बस्मन निम्न सल्फर अंस भारत की सेल जमूव में यसे गौडवाना सेलों का सबसी महत्कून बाने के लिए तरक उपयुक थे इसमें भारत का 90 पितीशा से अधिक कोईला बंडार पाय जाता है पर आप तुझान करेंगे वर्टमान इस्तिति में संसाधन पर इस्तिति को देखते हुए भारत 30 वर्स तक आत्मेबर रहेगा कोईला से में चोटा नांक पर अब्दोगीक छेत का विकास संबंदीत रहा ह कोईला की खोचते में कोईला पादन में जारगंड की भाग यह दा रहे ए 20% 20 वायराज जिसमें नामपुक कोईलाचे तबस्ते थे अरुनाचल पितिशत कोरवा कोईलाचे तबस्ते थे 36 गड़ में कहां 36 गड़ में सोची हो गई सोची दो कोईला उतपादक्षित कोईला खदाने दामुदर गाटी बराकत सौन गाटी उमरिया गोदारवरी गाटी सिंग्रेनी महानदी गाटी तल्चर तल्चर एक पिसिद कोईलाचे थे उड़ीशा में कहां उड़ीशा में बारत के कोईला उतपादन में छोटा नंगपुर का युगदान है लगबग अस्ती पीथी से कितना 80% कोईला चे थे जिसमें कोईला बंदार सरवा देखे जरिया रामी गाटी जारखंड में कोईला की खानेशते थे जरिया में कथन एक लिगनाइट निक क्रिष्ट कोटी का कोईला है जिसमें कारवन की मात्रा 35-40 फिती सत है बिल्कुँ सही है भारत में जारखंड लिगनाइट का सरवादिक जमाव पाए जाता है तमिल लाडु में कहां तमिल लाडु में कथन एक कारण अधर कोईले का अंतर आज य हाले प्रिवां का एक प्रमुक घटक है बिल्कु सही है बंगाल जाल कंद قुली की खदाने पर्श्मो अतर राजवों की कोटी का प्रमुक चुरूत है यह आर दौनों सही है और यह की रिणत क्षा दे लिगँ ऐका भी कर रहा है बिश्राम पूर मागाश्य की लिए बिश कोईले की बेहत सुरक्षित भंडार होते हुए भी भारत मिलियन टन कोईले का आयात करता है क्योंकि भारत के अधिकतर बिद्धुत सेंध कोईले पन अधारेत हैं और उन्हें देश से परयात मात्रा में कोईले की आंतरे आपूरती नहीं हुपाती है इस पात कंपणियों को बड़ी मात्रा में कोईले की अवसरता पड़ती है जिसे आयात करना पड़ता है आपने देखा होगा अभी 2014 से जबसे नई गवर्णमेंट आगी है वो नभी करनी है उर्जा यानि कि आप देखिए सौर उर्जा जल उर्जा पवन उर्जा इस तरह द् जब तक मानव रहेगा तब तक भो भी रहेगी या कह सकते हैं कि जब तक भो है तब तक मानव रहेगी या कह सकते हैं कि जब तक भो है तब तक मानव है पानी की बात ऐसी कर लिजे जब तक पानी है तब तक मानव है समझ के तब तक उसे जोड़कर एक तरह से आप कह सकते ह निमने कोटी का कोईला में है कि हम बात करें. धारत यूल्र में सबसे पुराना तेल बंडार थी व्य हुए सुधन. सबसे जानद हम लोग आयात करते हैं हमारे पास इतने भंडार नहीं है कि हम पूरी तरह से सख्चम हो ठीक है तो कच्छे माल कच्छे तेल या कच्छे इस तरह की गयर्सका हम लोग कहीं कहीं आप देखते हैं कि 70-75% भी हम लोग आयात करते हैं अपनी कुल एक तरह से मदलब अधियुज होता है जतना बांत में पैट्रोलियम के अगनी उथपादक राज्य राजिस्तान अन्कलitailys और की सिद्य हैं पैट्रोलियम के भंडारें के लिए लूनेश्य पैट्रोल उतित इस तित पहे गुजरात में देखने कुण लिगा 9 गराम तेल चे तिस्तित है गुजराद में भारत में सरप्रितम खनित तेल कभुगा पुदा गया माकूम में कहा माकूम में आंध्पिते सबस्ते तेल परी सोधन साला है विसा का प्रणब तेल सोधन के लिए पाना गुडी तमिलाडू के सदे पव 1980 के दोरा है ठीक है आगे सुची 1, सुची 2 ए तेल सोधन साला हो गया राज हल्दिया पश्चिमंगाल जामनगर गुजराद में कुच्ची ए आपके रल नुमाली गड़ असम में देखने को मिलेगा सुची 1, सुची 2 तेल सोधन कारखाना हो गया राज हो गया ताथी पाक अंध्विदेश, कुवाली, गुजराद, वरोनी, बिहार सुची 1, सुची 2 तेल सोधन साला है राज, नून माटी असम मंगलोर, करनाटग, पानीपत, हर्यारा ठीक है ए तेल सोधन साला हो गया इस्थाफित बीना मद्विदेश में ए बीपी सीयल द्वारा इस्थाफित क ओ ए ओ एन जीसी द्वारा डिखोई असम में, ए ओ आई ओ सीयल द्वारा कुवाली, गुजरात में, आई ओ सीयल द्वारा इसे भी इस्थाफित किया गया है, मंगला भाग्यम सक्ती एवं एस्वर्या इस्थेते बाडमीर सांचौर, बेसन में खोजे गए तेल छेते, 14 एन EMP blocks, AJV blocks और दो NEP, Nomination blocks, 4 CVM blocks संबन्दित हैं आपके पैट्रोलियम अनवेशन से, किसे पैट्रोलियम अनवेशन से, हाइडोजन बीजन 25, 2025 संबन्दित हैं पैट्रोलियम उत्वादन के बंदार से, पैट्रोलियम उत्वाद के बंदार से, भारत में तेल अनवेशन का कार किया जाता है, OIL India Limited द्वारा, HBJ pipeline द्वारा, प्राक्तिक गेस का परिवान होता है, दलहनी बेशन से, बिल्कुल सही है, हजीरा, बीजापूर, जग्दी सोर, गेस pipeline निर्मित की गई, गेस अथर्टी ओप इंडिया Limited द्वारा, भारत में अधिकांस प्राक्तिक गेस का उत 2009 में लगातर चर्चा में है, यह भारी मात्रा में भनदा रहे हैं या गेस का, इसका इसलिए पिसित है, भारत के वजशित जिसमें गेस, सेल गेस का संसाथम पाए जाते हैं, केमवी बिसिन, कावेरी बिस न, किष्णा गोदावरी बिसिन, इस सभी चेतरों में, ठीक है? कोईला लखडी डीजल पैटॉल में से जीवास में इंदा नहीं है लगडी ये विवेद खनिश से सम्मनित गौर्बाना संस्तरों में पाया जाता है कोईला निच्चे माईका सिटी ऑप इंडिया कहा जाता है कोडरमा को ठीक है तावा गार्नेट तामरा मैगनीज मैगनीज पाई राइट मैसे कायांती चट्टानों में से सम्मेद दिनक करेंगे गार्नेट यानि की तामरा को क्वाइड जाइट कायांती होता है बलुआ पत्थर से इंडियन मिर्रल बोक 2015-2013-2014-2015 में बात में मैगनीज के सरवाधिक उत्पादन किलने बाला राज है मंद्पेश महराथ उड्यसा पहले मद्पेश हो गए हैं से सूथ पास्राज लोज इस उडिशा, तामा, राजिस्थान, पिथम मद्धिपदिश, ठीक है, ताम इवें पिथम मद्धिपदिश, उसके बाद राजिस्थान, सोना, करनाटक, अफ़े, आंधिपदिश, ये भी सोची सही सोची दो है, खनिज तेल, गुजरात, पिथम, राजिस्थान, जिफसम, इकानेर सरी गंगा नगर पट्टी में बहुतायात मात्रा में पाये जाता है जो कि परियावन पिदूसन का कारेने मिट्टी के उर्वड़ता को बढ़ाने में काम आता है गोडवत्ता, गोड़ात्मक, संबर्धन, बेल्यू, एडिशन के उपरांद उसका उपयो, है, निलोर, ओमैली, बंदार, ठीक है, ए सूची एक हो गई, और सूची दो हो गई आपके ठीक, कैन्द हो गए और खनेज, मकुम, कुविला, डल्दी राजहरा, लुएस, कोराफुट, बॉकसाइड, चित्द्रोग, मैगनीज, ठीक है, ए भी सूची है, सूची दोग, छि है, मोसाबानी, एतावा, और अवा, खनेज तील, पैट्रोलिय, सूची एक सूची दो, लुएस, खेत हो गई, राजच हो गई, बादापाड, ओडिशा, धल्ली राजहरा, चत्तिसगर, कुद्दे मुख, करनाटक, नुवामुंडी, ज्यार्गन, सही समलन है, राखा और तामा, राखा तामा, हमर कंटक, बॉक्साइड, अंकले सो, खनेज तेल, क्या है, खनेज तेल के लिए, और खेत डी, तामे के लिए, खेत डी, तामे के लिए, ठीक, सूची एक सूची दो, खनेज पलाड, खनेजन, छेत, ग्रेफाइड, रामपा, सीशा, जावर, लवन, तेड़वाना, चान्दी, बेलतारी, ठीक है, तावसोना लोहा कोईले का सही किरम है, खेत डी, कोलार, कुद्दे मुख, जारिया, ठीक है, स्वड, कोलार, लोहा, कुद्दे मुख, लोएस्थ, क्यूंजर, कोईला, कोरवा, ठीक है, आँगे है आपका वहराज जिसका प्रुमाईड उत्पादन में, उत्पाद में लगए, बग एकादिकार है, यह आपको देखने घुम लेगा, उड़ी सा, कौई सा, उड़ी सा देखने घुम लेगा, ठीक है, खाने जोगे, और छेत होगे, जिपसम, जामसर, क्या है, जामसर है, ठीक है, और आपसे अगर पूंचे की तावा, खो दरीवा, रोख फोस्पेट, जामर कोट, कोट डा, ठीक है, उसके बाद सीशा जचता, राम, पुरा अगूचा, यह भी आपका सही सम लेते हैं, सही सुमलन है, बैला डीला, चाथीजगर, कमान गुंडी, करनाटक, और उसके बाद आपको देखने को मिलेगा, करनाटक, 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 कभी कभी क्या होता है, यार माउस पढ़ता नहीं क्या प्रोबलम करने लगता है, मैयूर बन उडिशा, ठीक है, बता महीं कोई प्रोबलम आचुकी ही लेप्टाउम में, चलिए अभी आपका काम चल ला है, फिर देखता हूँ, हीरा, पन्ना, लोएस्क, वस्ता दुरू, बॉकसाइड, सर्गुजा, मंडला, सतना वालागांट, विलासपुर, कोईला, सीधी, सर्गुजा, विलासपुर, रायगट, सह प्रेडूल, चिदवाडा, बैतूल, ठीक है, एक कोईले के लिए पिसिद्य छेते, एक तावा, खेत्री, गैस पिलांट, और एया, अलूमिनियम, कोरवा, पैटॉलियम, कोची, ग्रैडाइट पट्टियां तुथा सलेट बनाए जाते हैं ललितपुर में, उत्तरपदिश उत्तरपदिश से ललितपुर में, ठीक है, और भारत में हीरे के खान ही अवस्तित हैं, मद्ध्विदेश में आप देखेंगी पन्ना, हीरे के खान के लिए पिसिद्या, वह जिला जिसमें हीरा युक्त केमबल लाइट के बेहत भंदार पाए जाते हैं, राहपुरे, सॉन जर्मिनाइट, जिर्कौन और सेल्मिनाइट, केरल के समुद्री, तठफर पाया जाने वाला खाने ये मनोजाइट, कौन सा हैं, मोनोजाइट, ठीक है? केरल की मोनोजाइट बल्वभा में पाए जाती ह lijँ, यूरेणीयम, ए यूरेणीम के अंध हो गा है आपकren और ए रोहेल, राजिस्थान, गोगी, करनाठर, गोगी, करनाठर, ठीक है, जादु गोड़ा पिसिद्ध है, किसके लिए है, ये यूरेनियम के लिए आपका पिसिद्ध है, जादु गोड़ा, ये आपका यूरेनियम के लिए पिसिद्ध है, छतीसगर राज्य पे प्राक्तिक और यह स्थान हो गया, कोईला की पूछे तो ग्रिडी, तामा, अलवर, मैगनीज, धारवाड, बुरा कोईला, जिसे लिगनाइट की नाप से जानते हैं, यह जैन कॉंडम में, ठीक, खनिच छेत हो गया और खनिच हो गया, गुरु मही सानी, लोहेस्की के लिए, तलचर, लिए, भारत में सरवादीक नमपूत पाधन होता है, गुजरात राज में, कहां? गुजरात राज में, एबिद्धत उढ़्जा, तापई उढ़्जा की बात करते हैं, इडुक्की, जल्विद्धत परियोजना है, सवरगिरी, एज़बिद्धत परियोजना है, म Sharach जारकन 5, म अधृदिश, दावोल, महराष्ट ुढवभा न एंग यज आधारी शक्ती सिर्वा रे ए माहराष्ट में भारत में उर्जा का सरवाधिक多 है कोईला सी होती भारत में उर्जा उंतपादल में सरवाधिक से उस्मी है सरंवल उर्जा का भारत में सकती खंड में उर्जा सरो होता हूँ कि भाब का सही क्रम है ताप ये प्रजल फे बायू पवन और फिर देखे हैं आड़ भी पूजा पश्य मंगाल में रठ्टी ताप उर्जा कॉर्परेशन द्वारा सोपर ताप विद्धू उत्पादन केंद इस्थाप के थे फरक्का में कहां फरक्का में या कि निवेली ताप विद्धू सहिंद का भरन है तितियक कोईला तितियक कोईला लिगनाइट से रामकुंडम से ओवरा ताप विद्धू केंद की स्थापना की थी ए रूस है क्या है रूस है ए सूची एक सूची दो बिजली घर हो गया राज कोठा गुदम ए आंध्विदेश में बर्तमान तेलंगाना में याद रखिए उस समय आप जानते हैं कि आंध्विदेश से अलग करके तेल कि अली में हर्दु आगंज उत्तर विदेश उतारंग गुजराथ पारस महराष्ट सुची एक सूची दो राज जोगर इस्था पे ताप ये सती चंता में स्थानों हो गया गुजराथ तुदियय नंबर पर महराष्ट पिथम नंबर पर को दूतर विदेश तीय नंबर प परीयोजना और कंपनी के हुआ जॉचपूर में एकीकित-इस पात सेयंत उडीसा में एकास सेयंत पर्योजन टाठ टे लंगे जाम नगर में विजली सेयंत जैंत गुज्रात में इससार पाबर और नविश अत्र भिएर में धार्थी र Sang Num क oc बिजली सेयंद केरल में है राष्टी इताप और वित्वत निगम में नापकी उर्जा भारत में पिथम नीव के लिए उर्जा स्टेशन की स्टाफना हुई थी तारापुर में 2016 तक भारत में कोल खवफाधित उर्जा में नापकी उर्जा का पितीशत का 3.38 पितीशत, नमंबर 2017 अंपडों की नापकी उर्जा का पितीशत 2.1 है कितना ? 2.1 है यह बदलता रहता है इसके लिए आपको करण से जूड़े रहे हैं भारत में फिचोर मात्रा में उपलब्दे मत्मून नाप किये इंदने थोरियम, कौंसर? थोरियम, सूची एक, सूची दो, नाप किये सक्ति केंदुगए, राज चुगए, कोटा, राजिस्थान, तारापुर, महराण, काकरापुर, हुजराद, नरोरा, उतर्कदिश, ए सूची एक, सूची दो, फर्माडू विद्दुद सेयंद या गुरूजद सेयंद और राज, थाल, महराष्ट में, मालगुरू तेलंगाना, कहगा करनाटक, मुखपा अंदल में तमिलाडू, तमिलाडू के कोड़न कूलम, मैं पर्माडू रियक्टर की 6 काईयां लाने हितु राजी हुगा था, कौन रोज, रोज, ठीक है, कोड़न कूलम नापकी यूद्जा सेयंद पर्माडू उर्जा हितु भारी जल्व सयंद इस्थाफित किया गया हजीरा, बड़ोदा, कोटा, मानगुरू, थालादी में, मीठी विर्दी पर्माडू उर्जा सयंद इस्थाफित किया जाएगा, USA की सहयोग से, अडू सक्ती विद्दुद निकम लेमेटेट एक पॉइंट की बात करूँ, तो कोईरला जल्विद्दुद ग्रह अवस्ते थे आपका महराष्ट में देखने हुक मलेगा, राणा पिताफ सागर पर बिद्दुद ग्रह इस्तापे थे कोटा में, राजी स्थान में, ठीक है? आँगे हैं आपका उर्जा से संबनीत कुछ औ पॉइंट, उसमा बिद्दु सेहंद पवन उर्जा, जल्वितुत उर्जा सेहंद और नाथकी बिद्दु संपन में से महराष्ट का सतारा पिसिद्द है, ये पवन उर्जा सेहंद के लिए पिसिद्द है, पवन उर्जा के उत्पादन में पित्थमिस्थान क्यों रखता उजा सरोतों का युवदान लगभग 14,30 से यह दिखे बिल्कुस है गुजरात महराष्ट तमिलाडू और करनाटक राज्यों में सिर्फ पवन उर्जा की एसिया की सबसे वड़ी परियोजना जिसकी चमता 150 मेगावाट की है यह आपको तमिलाडू में वर्तमार सुजलाल लेकिन अभी आपने देखा है गुजरात में जो बनाई जारी यह सबसे बड़ी है इसकी चमता आप देखेंगी DRS 100 मेगावाट देखेंगी ठीक है बारत में जुआरीय उर्जा उत्पादन का प्रमुक चित है खंबात की खाड़ी बारत में जुआरीय उर्जा के सरवाद की पिती ब्यक्ती चमता और पादर में पितामिस्तान पर है आप देखेंगे गुजरात बारत में पिती ब्यक्ती प्रयात्मिकूर्जा की खपत है यह देखें पुराने आखड़ी है ठीक है देख लिए प्रवादी 423.5 kg तेल यानि की 17,731 मेगा जूल के वराल अभी जो नई आपकी घटना इद रिष्टी की आएगी ना पूरी बरसांग 2020 के लिए 2019 की पूरी कवर करवाती थी हो 2020 की अगर आती है तो मैं मार्केट देखता हूँ अगर मिल जाएगी तो उसका भी कर देंगी विवस्ता बहुत जल्दी ठीक है भारत में अपना सौर उर्जा पिल काफी जानदा होती है राज विद्धुद बोर्डों के वड़ित्लिक स्वाहित्ता में कमी राज सरकारों ने राज विद्धुद बोर्डों के मात्यम से सामाजी परिदान नीतियों को किरियान भीत किया है बहुत आप ये उर्जा पर आधारीद मनीकरन विद्धुद साह तो यह बायो गेस नहीं है कौन सा बायो गेस नभीकर करमेगर्भी 3-य नभीकर लगी से जबसे आपकी रशाली पवर्णष की रशा और पिफवी की नभी नी किरत उर्जा का मतलब होता है कि इसे कपी दोसर पहलता है और लंबी समय तक चलती रहती है साथ में, ठीक है, 2014 से जब से आपकी नई गर्वरेंट आई है, ये कुछ इसी पर आपका जाना जोड़ दे रही है, उद्धोंगों की बात करें हम लोग, तो लोह इस पात उद्ध्योग, इस उद्ध्योग की ऐसी अविस्तिय तांतरन का प्रमुक कारण क्या है, ग्वाई वा मद्वरेश की कुछ भागों में उत्तम साइणी की लोह इसके निच्छेपों का मिलना, और इस चेतके से इस पात निर्यात की तुल्लाहत्मत सुगधा होना, भारत में इस पात उद्ध् इस चाहे कोक कारी कोकिंग कोईला की, इसको B.S.L. भंद्रावती, H.S.L. दुर्गापुर, H.S.L. भिलाई में से, कोईली की स्थानी आप उड़ती उपलब्त नहीं है, यह आपकी B.S.L. भंद्रावती को, इसको सहयंत इस्तित है, टाटानगर की नजदी, रावर की इनके बारे में पूछ लेता है, कि भिलाई स्थील प्लांट किसके सायोग, किसकी मदद से लगाया है, या रावर की लाग, तो याद रखिए जर्मनी के सायोग से, भिलाई स्थील प्लांट की सायोग तो क्रम है, रोस और भारत सरकार का, चाय जूट, लोह एवं इसपात, तथा चीनी उद्ध्यों में से हुआ है उद्ध्यों जो भारत के लिए सबसे अधिक, विदेशी मुद्रा कमाता है, लोह एवं इसपात उद्ध्यों, भिलाई, 36 गड़ में देखने कुम लेगा, दुरगापुर, पश्चे मंगाल में, जमसेथपुर, जारकन, रावर की या उडिशा, रावर की लाव, इसपात सेंद्ध के लोह को लोह एस की आपूर्टी होती है, क्यों जर सी, भारत में इसपात कारखाने का हुए समुझ जो सुतंता के बश्चाद बनाए गए थे, दुतिये पंचवरसी योगना की समय तो आपसे कई बार पूच लेता है कि दुतिये पंचवरसी योगना की समय इस्थापित किये गए कारखाने बहलाई दुर्गापुर रावर की लागए ये उशने सरोत हो गए भारत के राज्ज हो गए लासुंद्रा ये आपको गुजरात में आउलोली महराष्ट मडीकरन हिमाचलपदिस सोहिना हर्याठा ये ये आपके केंध हो गए और पूर्जा पत्तातू आपको तमिट तापिये हो जाया और जाकरी ये जल्पिंदुर कलपा कम नाप किये कोर्वा तापिये ऐलूमिनियम उद्ध्यों की बात करने तो चतीस गड़ में कोर्वा कमात है एलूमिनियम उद्ध्यों के कारण टेलको कंपनी समद्धित है ऑटो मुवाइल से किससे ऑटो मुवाइल से एक कंपनी होगई अवस्थेती होगई भाल को कोरबा में हिंडाल को पीपरी रेनिपुट नाल को वमनिसोर हेट सी एल खेतरी इंडियन अलूमिनियम हीरागुंड नैस्नल अलूमिनियम कोरागुट सूची एक सूची दो एक अलूमिनियम सयंत होगई और राच जोगई अलूपुरम एक किरल अंगुल उडिशा बैल गाम एक करनाटक कोरबार चत्थीजगण अध्यों से समझी कुछ और क्वाइंट है आपके एक केंद ओगे उड्यों काकी नाना जूट विरोद नगर वसोति वस्त के लिए चनना पत्ना रेसम भदोई कालीन के लिए यह भी आपके कुछ दिएगए सूची एक सूची दो भारी इंजिनियर उडियों राची में मसी दिये जाएंगे आप से कह दिया जाएगा कि इन्हें सही सुमलेट करना है नीचे चार ओप्सन दे लेगा आपको और अगरा वन्डे एकजाम की बात करनूं तो डारेक्ट पूच लेगा भारे अलती है भारी इंजिनिरिंग उद्ध्यों कहा है राची पिंजौर बताना है तो इस तरह से आप एक तरह से कुष्चन से जान लीजे इसके लिए सबसे बेतर यही है कि जिस भी परिक्चा की आप तैयारी कर रहे है तो उसके कम से कम साथ 6-7 साल की तो कुष्चन पेपर देखी लीजे ठीक है कम से कम अंदाजा लग जाएगा आप लोगों को यह रेजल्ट नहीं आ रहा है तो इसका क्या मतलब है असी पढ़ने का सही कतन है पेक्ट्रोनेट एल एनजी लिमिटिट मंगलोर में एक और एल एनजी टर्मीनल लगा रहा है ड्रेजिंग कॉल्पोरेशन ओप इंडिया का मुख कार्यले विसा का परतनम में है नारवाब वाप हाड़ खान भारती है यूरिंजिय अन्यवाल लिमिटिट द्वारा संचालिट की जाती है बिल्कुल सही है यह सभी है ठीक है सूची एक सूची दो हस्त सिल्प केंद हुग है और राज जुग है मौन नागलेंड नलवाडी असम पासी घाट अंड़ाचल किज तूर सूची एक सूची दो जिसके लिए जाने जाते हैं चर्चा के वैसे काफी नाड़ा बायोडीजल सहन्त के लिए डुंडी गल भारती बायोशना अकादमी मंडगाउं इसकाई वस्त मैटरोरेल परिच्छन यात्रा के लिए बद्रा चलम आईटी सी कागल बोर्ड एकाई के के लिए एक केंद हुए आपके उद्ध्यव आउला और वरत के लिए मौधी नगर रवर बाराबंकी पॉली फाइवर कानपूर विस्पोटर बारत का सबसे प्राचीन उद्ध्यव ए सूती वस्त का ठीक है आप एक समय सुनते थे कि हमारे आके जो बस्त हुआ करते थे तो के लिए तो आप देखते हैं मसाले और कपड़ों की लालच में तो आया थे ब्याबरी बनकर अंग्रेज उसके बाद उन्हें लगा कि यहां राज करना आसन है तो उन्होंने आराज करना सुरू कर दिया यहां देखे क्या है कि अभी आप जापान में जाएंगे तो आप ए रसियन है चाइनीज है मतलब आपको हावी नहीं देखेगा वहां कि कोई धरम उपर है अभी गुशनार पहले मैं जापान की कोई पिदान मंतरी राष्ट पिर मुखा भासवठ होन रहा था उन्हें एक कहा था कि मेरे देश मतलब आप सोची परमाडू बंग दो बार गिरा जाता है प्रभाव तो आप समझी परमाडू बंग से निकलना जील के कितनी बड़ी बात ही जाती है तो आहां एक तो सबसे बार कहा गया है मानव संसाधन पूजी बहतर है और दूसरा मानव में लगन है जो भी ब्यक्ति हैं वाल लगन है अपने लिए काम कर रहे हैं अगर की सथे चल्प हैंडी क्राफ्ट धार चैंदरी की साड़ियां असोपनगर बनारस्ति की साड़ियां भी तो पिसिद्ध हैं आपके हैं मसूरिया साड़ी के समझे कोटा जिले से वत्तर प्रदेश में भारत इलेक्टोनिक से लिमिटेड इस्ता पे थे गाजियावाद में च सिमेंट का मुख संगठक है चूना पत्त है बिहार में डालमिया नगरत पिसिद्ध है सिमेंट के लिए मदवदेश में कीटना सक उद्देव पिसिद्ध है भोबाल इसके लिए इस उची होगी आपकी और स्थान विसाका पतनम पोत निरमार के लिए पिसिद्ध है मुरी अलूमीडियम के लिए य है मृि अलूमीडियम के लिए सिमेंट अ के गुरगाओं गुरुग्रा मोटर गाडियों के लिए पंःकी वरवर के लिए उद्द्ध do वरवंदर पेट्रोर्र सायन नाथ फेन लोहाईस पार रावर किला बारत में पंजिम बंगलोर पडूचिरी और औरंगाबाद उद्विक छेत में से रवर उद्देव इसते थे पंजिम में देखने को मिलेगा पीपी उत्तरविदेश में उद्देव जल्विद्दुर बार बर्ज राज नगर उडिशा कागज के लिए कियमूर मद्गदेश सिमेंट के लिए हल्दिया पच्छे मंगार पेट्रोर रसाइन के लिए फोलपुर उत्तर पिदेश और वरक के लिए बारत का सबसे वड़ा पेट्रोर रसाइन का रिखनाज देते गुजरात में इस्टील अथर्टी ऑफ इंडिया की स्थापना का वर्ड्स है 1914 सही सुमले थे हमलाई मद्गदेश बतलारपुर महराष्ट बर्ज राजनगर उडिशार राजांदरी आंदगदेश भारत में सरवाधी कागज मिले इस्थे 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 थे गुजरात में कहां गुजरात में ठ चाहिएगा कथन एक कारण आड़ कथन यगिपी भारत के कुछ यगिपी भारत के कुछ ही भागों में कबास उतारी की जाती हो पंग्त तो सूती वस्त पूरे देश में फ्हला हुआ है बिल्गो सही है कच्छा माल वस्त बनाने की विक्रिया में अपना भार नहीं कोता है पर में सूती वस्त कारण भी सही है यानि कि ऐ सूती वस्त कारखाना सुरूगा था पश्चे मंगाल में फोट ग्लाउस्टर में पहलाद कारिकाना सुरूगा था लृटिर सूम सूती बस्त उद्ध्यों की स्थाफना हुई थी कलकत्ता में, कहां कलकत्ता में, यह आपके उद्ध्यों हुए, क्यांद हो गए, रेसम बस्त मैसूर करनाटक, पैट्रोर रसाइंट, जवाहर नगर गुजराद, और बरक, तल्चर उडिशा, आसदी निर्माट, रेसी केस उत यह भी सुर्म में लेते हैं, आपके सूची है, सूची दो, Steel Authority of India Limited, दिल्ली, हिंदोस्तान, जिंक लिमिटेड, उदैपुर, Heavy Engineering Corporation Limited, राची, इंस्टूमेंटेशन, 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 इंस्टूमें जारखन, अलवाय, केरल, धर्मापूरी, तमिलाडू, कौयाली, गुजरा, यह उद्दोगे काहिया होगे यह आपके केन्द होगा है, एटलस साइकल कंपणी की लिमिटेड कहा है, सौनीपत में, इसका केन्द, भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड बैंगलोर में, इंडियन फार्मर्स, फर्ट्रिलाइजर, कालोर, नैशनल अलुमिनियम कंप्टी लिमिटेड बोमनेसर, डायमंड पाड़के यह वे उद्दोगे केन्द है, जो हीरों और सिंथेटिक जवाहाराद, आउसन के निर्माड और निर्याद के परोग, को परोसायन करने के लिए बनाए ग यह सूचना परोदगी और स्पिक करिया सामगरी, सॉप्ट विया, पंजाब में उद्द्यव के लिए पिसिद है लुधियाना, कौन सा लुधियाना, भारत में उद्द्यव जो पानी का सबसे वड़ा उभोगता है, ताप सकती, क्या ताप सकती, ठीक है, पानी के पर पू जेकी नगर, तावा, मलाजकंड, जस्तार, टुंडू, और जूट, भाटवाड़ा, सूची एक, सूची दो, उद्द्यव और अवस्तिति इनकी, और वरक, स्रीगंगा नगर, काच, जैपुर, सेमेंट, उद्यपुर, किंतिमिरेशा, कोटा, देशों में, देश में पेट करना, रेसम के लिए, बदोई, कारपेट के लिए, पारपर, एक, साधी वस्त उत्पादन के लिए, सुख्यात है, यानि की, पिसित है, चदेरी, कांची परो, ठीक है, बनारसी, जरी और साधियां, राजिस्थानी, दालबाटी, चूर्मा, और तिरोपती, लटू में से, बहुगलिक सूचना, जियोग्राफिकल इंडिगेशन की इस्तिती पिदान की गई है, बनारसी जरी, पसाधियां, तिरोपती, लटू को, सिबकासी उत्दोविक चे तवस्ते थे, तमिलनाडू में, भारत में सिबकासी, केंद इस्ते थे, मदुरई, कोईमबटूर, लोग बात करें, तो 1988 में अंटार्किटी का महधी पर भारत ने अपना दूसरा विज्ञानिक सोथकेंद मैत्री स्थावित किया, इस सोथकेंद का प्रमुक कार क्या है, समुदरी जयवसास्त की चित में अनुसंधान करना, ठीक है, अंटार्किया कि में तीसरे भारती है, स इसरे को आप लोग भारती के नाम से, इनकोईंट से याद रखना, इंटरनाशनल कॉप्स रिसर्च इंटीट्यूट फोर श्यमी, एरिट टॉपिक्स, प्रॉपिक्स, इस ते थे है, हैधराबाद में, इसका सोथ नाम भी याद रखना कही बार पहुच लेता है, सोथ में, के अंदरीयस के भूमी किर्सी अनसुनदान सनस्थान? आपको C-R-I-D-A आपको देखने को मैं लेए हैधराबाद में, के अंदरीयस के भागवानी सनस्थान कहां आए? विकानेर में, वराश्टी spris अनसुनदान प्रिबंधन अकादमी अवज़ते थे हैं हैधराबाद मे राश्टी किसी वेपड़ान सनस्थान रिचते थे जयपुर में उध्यानिममा ववानिकी विशविध्याल है इसते थे सोलन में Central Food Technology Research Institute रिचते थे मैसूर में कहां मैसूर में ठीकल मैसूर में ए आपकी सूची एक होज सोची दो राश्टी पर्यावाण अभियांत की अनुसंदान संस्थान नांपूर में देखने को मिलेगा केंदरी ए खाधपरोदोगी की अनुसंदान संस्थान मैसूर में केंदरी ए आलू अनुसंदान संस्थान सिंभला में केंद्री ये तमाखव अनुसंदान संस्थान राजा मुंद्री में सस वनकी का राष्टी सूध केंड कहा देखने को मिलेगा जहासी में कहा बुंदिर इसका सहर जिला है खेतों में फिप्थ होने वाले बाले वजारों मसीनों पर सोध किया सोध और विकास का सेंट्रल इंटिटीट ओफ इंजिरिंग द्वारा किया जा रहा है जो इस्ते थे भोपाल में, M.D. में M.P की राध्दानी है ना भोपाल भारती चावाज सोध संस्थान इस्ते थे कटक में वराष्टी डेड़ी अनुसंदान संस्थान इस्ताप्यत करनाल में भारती दलायन अनुसंदान संस्थान कहा है कानपुर में भारती साक भाजी अनुसंदान संस्थान है वराणडसी में कहां बनारस्त में ठीक है उत्तर गदिश का सहरेग आप जानते हैं नर्द मौदी साहब हमारे यहां से चुने गए हैं लोकसवासदस यहीं से हैं केंद्रिये उकूर्ट बागवानी संस्तान अवस्ते थे लगनव में इंडियन बीरो और माइन्स का उख्याला अवस्ते थे नामपुर में केंद्रिये खनानन संस्तान संस्तान इस्ते थे धनवाद में भारती हीरा संस्तान इस्तापे थे सूरत में राष्टी दोग विविकास पोड इस्ते थे आनंद में क्या आनंद में सूची एक सूची दो संस्तान इस्तान राष्टी सरकारा संस्तान कानपुर मिस्स धात्व निगम लिमिटेट हैदराबाद सैनेविधी संस्थान कामटी राष्टी अखंडता संस्थान उडे ठीक है आगे है भारती गंदा अनुसंधान संस्थान लगनव में भारती गंदा अनुसंधान संस्थान का है लगनव सूची एक सूची दो, केंदरी है धान अनुसंधान सहस्थान कटक, खेती परणाली, अनुसंधान नेदेशाले मेरट, भारती मिर्दा विग्ज्यान सहस्थान भौपाल और वनकी सस्थ वनकी का राष्टी सोथकें जहांसी में राष्टी एटलस और थीमेटिक मानचित संगतन, कोलकाता में देखने को मिलेगा, भारत में नैचुरल हिश्टरी का राष्टी संगराला इस्तापित है, नई दिल्ली, मैसुरो, भौपाल और गोबनीसुन में, सूची एक सूची दो, एक संस्थान होगए और स्थान होगए C-S-S-R-I, एक करनाल में देखने को मिलेगा, C-T-C-R-I, एक दिबेंदम में देखने को मिलेगा, I-R-R-I, एक मनीला में, C-A-Z-R-I, एक जोधपुर में आपको देखने को मिलेगा, कहां जोधपुर में, पौध सरक्षन संगरोध और भंडारन ने देशले अवस्त थे फरीदाबाद में, कहां फरीदाबाद में, फसलों की परियोजना ने देशले हो इस्थान जहां इस्तित है, D-R-R हैदराबाद में, D-W-R करनाल, D-M-R नई दिल्ली, D-P-R कानपूर में, D-P-R कानपूर में, इस सूची होगे ही आपकी और अवस्तिती होगे इनकी, इस स सथान यानिकी, इस्ति, भार्ठी गल्ना नमसंदान सस्थान लखनौ, टो राष्टी पादब अनुनवांसिअछी अनुसंदान वेवरो नई दिल्लि, राष्टी परद सुरक्षा पिसीग चान सस्थान हैदराबाद गेहाँ अनुसंदान निते सारे करनालक। राष्टी के लिए इन के ते गाजियावाद में यह परीबान सिज़ा मंदिर दिख लिए ते सड़क परीबान भारत में देश की राश्ती राज मार में कि उनकी संक्ष्या लंबाई है तकरीवन क्रमसा 250 से अधे और 187 से किलोमीटर ठीक यह बढ़ता रहता है देखे अब जैसे तरक्की करता रहता है जैसे यह बढ़ते रहते हैं ठीक है तो 250 यह नहीं कि 280 पिलस भी हो चुके हैं और एवी रोड किलोमीटर में इसकी लंबाई भी बढ़ती रहती है बारत का सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग राष्टी राजमार्ग सेवेन है राष्टी मार्ग क्रमांग चार निमलिकित से होकर जाता है महराष्ट आंद्पिदेश खरनाटक तमिलाडो से महराष्ट आंद्पिदेश करनाटक तमिलाग वहराष्ट जिसमें राष्टी राजमार्ग की सरवादिक लंबाई पाई जाती है उत्तर पिदेश में जब आपका world maps cover किया था तो उसमें बताया था कि देख ये जा रहा है पूरा maps का साहर वाली कर तो उसे आप लोग जाकर देख सकते हैं मानचित के नाम से आपकी फिलेलिट सूची बनी भी है भारत का वह राज जिसमें प्रांतिय राजमार्गों की सकल लंबाई सबसे अधिक है महराष्ट में स्वाइड चतुरभूट परियोजना का संब्द है राजमार्ग के विकास से भारत की स्वाइडम चतुरभूट परियोजना जोडती है दिल्ली मुंबई चैनरी कोलकाता को पैदान मंत्री भारत जोड़ो परियोजना संब्द है राजमार्गों की विकास से दो राष्टी राजमार्ग कन्याकुमारी सेरी नगर राजमार्ग और पोरवंदर सिल्चर राजमार्ग जो राष्टी राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर के निर्मित हो रहे हैं एक दूसरे से मिलेंगी जहासी में कहां जहासी में उत्तर दच्छिन गलियारे परिस्तिद नगरों का उत्तर से दच्छिन क्रम है आगरा ग्वालियर नागपुर्ग किष्णाग्री माराष्ट में छेपक एक्सप्रेस मार्ग द्वारा संब्ड़ दिखिया गया है मुंबई और पूरेपुर आगरा भोपाल दूले और ग्वालियर में से वह नगर जो राष्टी राजमार तीन से नहीं जुड़ा हुए तो भोपाल नहीं जुड़ा हुए आगरा दूले ग्वालियर ये जुड़े हुए पैधान मंत्री की ग्राम सड़क है उजना उन गाउं में समधायक जीवन का विकार सीतु जुड़ सड़क से भाली माती समध दियानी के नहीं जुड़े हुए उन्हें जुड़ना है इसका भारती राज्यों का उनके पिती सौ वर्ग किलोमीटर चित में उनकी भूतल मार् संपूर्ण सड़क परिवान आवस्ता के लगबग 40-30 की पूर्थी करते हैं राष्टी राजमार्क संख्या साथ देश का सबसे बड़ा राष्टी राजमार्क है अमरस्तर से दिल्ली होकर कोलकाता तक के राष्टी राजमार्क की संख्या दो की नाम से जनती है भारत का 40- सब्से बढ़क परिवान होता है राष्टी राजमार्क से, वह है राष्टी राजमार्क जिसकी मद्धयपिदेष Member लंभाई सरवाद है NH3, आजरा ग्वालिय देबास मुंबई, याद रखिए ano ya mt का सबसे बड़ा राष्टी राजमार्क है NH3 ठीक है और भारत का पूंचे तो यह नहीं सेविन नहीं चावालीक्स की नाम से भी इससे जान रहे हैं आज कल आप लो राश्टी राजमार प्रियोजना के समध में सही कतने यह दिल्ली मुंबई कोलकाता चैन्ने को जोड़ता है इसकी कुल लंबाई आप 5840 किलोमीटर है उत्तर दच्चन कल ले आरा सिरी नगर से कन्या कुमारी पूर पश्चिम कल ले आरा सिल्चर से पूरबंदर ये भी कई बार आ जाता है जोडने के लिए तो सिरी नगर से कन्या कुमारी और सिल्चर से पोरबंदर को जोडता है जवाहा सुरंग गुजरती है बनी हाल दर्दे से रेल परिवान की बात करने हो तो भारत में सबसे पहले रेल मार्क तेयार हुआ था ये बात है 1853 की आप देखेंगे पहली रेल लाइन बनी थी मुंबई से थाड़ी की बीच चली थी 1853 में बड़ी लाइनों लाइन की दो पटिदियों के बीच की दुरी होती है अब समझे आप लोग की अभी इतना मतलब यही जो ट्रैन है यही तो ब्यवस्तित तरीके से चलनी पार रही है बुलेट ट्रैन चलने की बात हो रही है देखिए मुझे लगता है आप लोगों का पता नहीं आप लोग भी अपना व्यू नीचे लिख सकते है लेकिन हम निजी करन लाएक हमारा भारत है नहीं है अब आप सोचिए कि होस्पीटलों का निजी करन करती आया तो स्वास्त बेवस्ता कितनी मायगी हो जाएगी और आप जानते हैं कि आदिस यदिक लोग गरीवी में जी रहें वो अपोर्ण मतलब इतनी क्रह नहीं कर करते हैं क्योंकि प्राइवेट बस में आप देखेंगे बहेंकाई रहती है ठीक है तो हम लोग अभी उस इस्तिती में नहीं है तर्फार्वी जॉन मुख्याल है उत्तर पूरवी रेलवी गोरपूर दचनकूर्वी रेलवी कोलकाता- पूरवी रेलवी कोलकाता- दचनकू वन्नी जीवन और विरासत इस्थलों की यात्रा विजित करती है रेलवे का जौन मुख्यालय हाजी को रिष्टित है बिहार में मद्रेल रेलवे जौन चित का मुख्यालय रिष्टित है रिलावाद में यह नीचे दिये गए आपके पॉइंट है कुछ दिल्ली से चलें तो दो परियाटक जिसमें से एक तो कराची जाना है और दूसरे को भूज साथी की तलास में है जिस रेलवे जग्शन जहां तक भी साथ चल सकते हैं तो उसे मानचित्र में दर्शाए गया हुए है यहां तक ठीक है यानि की बाला तोर्त इस तरह की ग्शन से भी पूछ लेता है देख रहे यगपी रेलवे भारत में सबसे अधिक ब्यापक परिवान साथ है परंतु सितनता के बाद की अधिकान सब्दी में सड़क परिवान को सर्वादिक परूसान में लाए इसके कारण क्या है रेल परिवान परिचाला में सस्ता है पर उसकी समर्द पूझी लागत बहुत अधेक है मानोवस्तियों का भोगुलिक विस्तार इतना देखे कि किवल रेलवे से ही परिवान की सारी आवस्ताओं की पूर्दी की आसा करना बास्विक नहीं है रेल का सवरूप आविवाज जोने की कारण जनता के लिए प्रहा इसका लाव उठाना उतना सुध्या जनक नहीं है जितनी की निजी कारों बसों और दो पाहिया बाहनों की लाव का उठाना है क्योंकि आप जानते हैं कि अभी चलिए वाल लेते हैं कि आपके चित में आ जाता है मैने स्टेशन तक कोई सामान आ जाता है लेकिन आपको विरावणी चित्रों में पहुंचाना है तो आपको सडक मार्ट का युप्यूग करना होगा वहां तक आप देंगे कि रेल भी चुद्धा नहीं है ठीक है सूची एक और सूची दो रेल कूच पैक्टरी एक कपूर तला में देखने को में लिखे वील एवं एक्सल सायंत बैंगलोर में डिजल लोकोमेटिक बॉक्स वराड़सी में एंट्री गरल कूच फैक्टरी प बनाए जाते हैं कहां मडू वारडी में वहराज जहां यात्री रेल डब्बों की बड़ी मात्रा में निर्माड होता है पंजाव और तमिलाडू में रेलेवे स्टाफ कालेज इस्तित है बड़ो दाव है साल की लकडी का उपयूक अधिकतर होता है रेलवे सिलीवर बनाने में गुजरात के कच्छी रूप रेखा मांचित में एक दो तीन चार दिखाये गया है चार जंक्सन कौन कौन से हैं यह आप देखेंगे महसाना सुरेंद नगर राजकोट और जूनागर ठीक है तीसरी रेल कोच फैक्टरी इस्तावित की जा रही है राय वरेली में कहा राय वरेली में वह रेल खंड जहां पर पित्थम CNG ट्रेंज्टरों की लिए रेवाडी रोहित खंड पर वह पहला राज जहां PPP model पर रेलवी टेक बनाया गया है गुजरात में Conquer रेलवी जोड़ता है रोहा से मंगलोर को Conquer रेलवी में सरवाधिक लावानवीत राज हैं गुवा करनाटक महराष्ट की रफ याद रखिए प्राइवीट रहने चलाने ठीक है अची बात है इसमें याद रखिए वो लोग सफर कर सकते हैं जिनके पास पैसा जिनकी आर्थी खिस्तितीए ठीक है और ये भी देखा जाएगा कि आप बहुता देखते हैं प्राइवेट बजस में आप देखते हैं कि सहे ठाइम पर पहुस्चा देदे रहे हैं लेकिन आप स्रकारी बसों का और आपर देखेंगे हाल कितना रहता है कि पता नहीं कब से कब पहुँचेंगे तीन घंटे कर रास्त तत आप तेरा घंटे में कभी-कभी कवर करते हैं तो ऐसा देखा जाता है और जो प्राइविट रने चलाई जा रही है उसमें आपको अगर टाइम जाना लगता है लेट होती है तो उसका भी आपको एक तरह से भुखतान मिलेगा तो यह वैसे अच्छी बात है लेकिन हम लोग अभी उस इस्तिती में पहुँचे नहीं है ठीक है? सब के बाद सुगधा हो जाए उसके बाद इस तरह की बात हो सकती है बेल गाउं, मढगाउं, रतनागिरी और उड़ूपी मैंसे कॉंकर रेल भी नहीं है जोडता है बेल गाउं को वह दो रेल भी इस्टेट्शन जिन्हें जोडने वाली रेल लाइन को यूनेसको ने धरोवर के रूम में मानता दी सिली गूडी और दाल्जलें को भारत में उवराज जो रेल सेवा से बंचित है एव सिक्कें अब तो यहां भी देखी जा रही है, सिक्कें में भी बिछने लगी है ठीक, रेल सुरंगों के लंबाई के अनसाथ शही अवरोविक्रम है पिरबंजाल, कारवुद, नाथुवाडी, बर्देवाली नौ परिवान की बात करूँगों अगर बाईव परिवान की तो मालावार कॉंकर्ट, कुरुमंडल और उत्री सरकार तटों में से कोची बंदरगार संबन दी थे मालावार तटसी, किसे मालावार तटसी सत्य कतन है, नौ परिवान, मत्स गहन, मैं जवारवाटा अतेंसाहिद होता है उच्च जवारवाटे बड़े जलयानों और कोबंदरगाहों में सुरक्षित प्रविश करने का या निकाल ले योग बनाता है जवारवाटा बंदरगाहों मैं साधन रोपता है और कांडला और डायमंड हारवर जवारिये बंदरगाह है यह सही है, सभी भारत में सबसे बड़ा पोथ, प्रांगर, सिभगार है, कोची, कोचीन में बारत में मुख जुआरिये पतन है कोलकाता और कांडला में कांडला बंदरगाह जो एक प्राक्टिब बंदरगाह इसते थे कच्छ की खाड़ी पुर्वी तटपा बारत का सबसे गहन बंदरगाह है पतन है बिसा का पतनम पारादीब का विकास जिन बंदरगाहों का भाहर कम करने के लिए किया गया था बेहें कोलकाता और विसा का पतनम का पारादीब बंदरगाह अवस्ते थे उडिसा राज में मर्मू गाउ पतन इसते थे ग्वाम है भारत का सरवाजी का आयाद नौबार तथा निर्याद नौबार बहन है कांडला पतन से भारत में किंतिम पतन है चेन नहीं और तूती कोरेन यह आपका ABCD में से चेन बनाएगे यानि की बंदरगाहों की नाम कुद्स दर साता है ए आपका माहे, B, कराई कल, C, पुडूचरी और यमन, ठीक है, D आंद पिदेश का बंदरगाह नगर है काकी नाड़ा भारत के कचे रूप रेका मानचित्र में दिखाएगे निमलिकित बंदरगाहों से नदी तटी यह बंदरगाह है, कोलकाता ठेक है, पतन जहाँ L, N, G, टर्मिलल नहीं है, वह है कांडला, वह स्थान जहाँ पर तीन अर्द चंदाकार समुद्धतत मिलते हैं, कन्याप मारी में सेतु समद्रम परियोजना में 9 परिवहन नहर की लंबाई है, 167 किलोमीटर 167 किलोमीटर सेतु समद्रम परियोजना जिने डोडती है वे मन्नार की खाड़ी और पाख खाड़ी सोची एक सोची दो, कांडला, गुजराद, ज्याहावा, सेवा, महराष्ट, पारादीब, उडिशा, तोती कोरिन, तमिलनाडू सोची एक सोची दो, समुद्री बंद्रगाह, राच, अलेफी, केलल में, एन और, तमिलनाडू, पारादीब, उडिशा, काकी नाड़ा, आंधविदेश किष्णा पत्रनम बंद्रगाह की संबर्दन से सरवादिक लावन भी तराज होगा, आंधविदेश भारत का सबसे बड़ा बंद्रगाह कौन से है, मुंबई में, गंगा नदी का वए भाग जिसको राच्टिय जल्माग गोसित किया गया है, यह इलावास से हल दिया तर, देश का सबसे लंबा आंधरिक जल्माग, इलावास से हल दिया तर, ठीक है, पश्टमंगाद, वह र राच्टिय जल्माग जो कुट्तापुरम और कुल्लम को जोड़ता है, किरल तटिय नहर जल्माग, इस सस्था भी पढ़ेगा अगर इस तरह की सुगिधा हो जाए, नदीयों के द्वारा, राच्टिय अंतर देशी ये 99 प्रिसंस्तान अवस्तिते पटना में, भारत का कु सागरी ये वंदरगा है, चैन नहीं, भारत में बाहर पतन की विशिष्ट उधारन है, हल्दिया, इस सिभगाड हो गए, राच्ट हो गए, गाइडन रिच, पक्ष्यमंगाल, हिंदोस्तान सिभगाड, आंधविदेश, मजगाओं जोग, डॉक्स, ए महराष्ट, कोचिन सि चैन नहीं नहीं, दमन, जझयाज, कराईकल, और रतंआगीरी बंदरगाउ में सु भारत के पष्टमी थतपर lashस्तित नहीं हैında, कराईकल बंदरगा, पष्टमी थतपर को को लाहिमिली। इसमें लंबे नौच संचालन चैनल द्वारा समुद्र से जोड़े जाने के लिए एक किंतिम अंतरदेशी ये पंदरगाह की निर्माण की संभावना का अपता लगाया है राजिस्थान में सही संभी लेते हैं मोर्मू, गाउं, ग्वामे, पारदीप, उडिसा, मंगलोर, करनाटक, मुंद्रा, गुजरात, पर्याटर क्रिस्थल भी देख लेते हैं ये पर्याटर क्रिस्थल हुआ है और ये राज्चों गया है इनके चकराता, उत्राकंड, हपलान, असम, कालिमपॉ क्वाश्चिंबंगाल, कुपरी हिमाचल पिद्दिस में, सुची एक, सुची दो, राज्चों के परयाटर क्रियन, जम्मु कसमार में अपको मर्ग जम्मु कसमार में देखने किए अधा धुश वहगा। दच्छिन भारत की भगवान रंग नाथा, जिने भगवान बैंकेट भी कहते हैं, का मंदिर इस्ते थे बैलिगरी रंगा भाड़ी पर, भारती ये परेयटन मंतराले ने भारत में परेयटन को प्रवसान करने ही तो, जिस अवधाना को लोग परिये करने का उपयोप किया है, हुआ है, अतुल भारत, याद रखी हमारी अत्ववस्ता में परेयटक का भी बहुत बड़ा हिस्सा है, ये पुदान देती है, याद रखी कई छेत्रों में नौकरी भी देते ही कई लोगों को, ठीक है, आप सोची आप आगरा गुमने जा रहे हैं या आप सोची कहीं भी आप जा रहे हैं, तो वहाँ आप जाएंगे, रोकेंगे, वहाँ गाइड जो भी करेगा, आप उसे भी आप पैसे देंगे, वहाँ जो टैक्सी एरिक से वाले होंगे, इस तरह से सुग्धा पूरी जोड़ी रहेगे, लोगडाउन में आपने देखा है, इस्तिती कितनी ब कुलधारा, धनुसकूडी और लखपत नगट, ये तीर तिसकल है अवस्तिती, स्री सेलम, नलमला पहड़िया, ओंकारिसो, मंधात, मंधाता पहड, पुसकर अरावली, कुछ और पॉयंट है इन्हें भी दिख लेते हैं, वहाँ सेजन्त जो सक्ती तथा खाथ दोनों दी सक पादक ओभोगता की रूम में, दूसरे स्थान पर है भारत, टिट्डियां भारत में प्रिविश करती हैं पाकिस्तान से, ये समय समय पर आपको देखने को में मिलता है, इस्थान हो गया राज, स्री हरी कोटा अंध्विदित में, तम्मा केरल में, भाबा एटो में एक रि पाका सदन, भालापुर, सैल रसाइनिक संकुछ, नियावा सिवा, बंदरगा, रतनागरी, मस्यान केंद, थुम्मा में विक्रम सारवाही अंतरिक्च केंद की स्थापना के लिए सबसे मत्कून का कारण है, थुम्मा का भूचुम किये विश्वत रेका परिस्तित होना, इ इद्रा गांधी कि इखिय विश्वत रेका अचार एंगी रंगा, एग्री कल्चर उनिवेसिटी, आंधवेदेश में, केड अनरजी का मुख्याला है, स्कोर्ट लेंड में, एय रामिस्वरं मोवें, तमिलाडु में, द्वारका, गुजरा, साहरनाद, उतर्पड़ेश, म इडेन गाइडन गाइडन से एक कुलकाता में भूमीगर ग्रेल भी कलकत्ता, आम, रतनागिरी, ताले, अलिगर्ड के लिए पिसे दिपाउन सा सहर अलिगर्ड, चावल, देहरादू डायमंड हरवर तता साल्ट, लेक सिर्टी के अवस्तित है कुलकाता में डिंडी गुल नाम है तमिलाणू में एक नगर का हरित राजमार्क का लक्षे व्यक्षा रूपन भारत में पीतल के वर्तनों के लिए पिसे थे मुरादाबाद उत्तरकदिश जंगल महल कहलाने वाला छे तवस्तित थे पश्चिम बंगाल में भारत के पितम परमाडू रियक्टर का नाम है अफसरा भारत वर्स में सरपितम दूरभास का पदुरभा हुआ था 1850 में भारत में टेलीग्राप सेवा का सरपितम शुरू हुई थी एक कलकत्ता और डायमंड हालवर्ड की मद्ध तो यह थी आपकी भारत का भूगल इसका भारत का भूगल एक सब्जेक्ट और बश्चता है आपका इतिहास ठीक है बागी इत्पित ज्यान आपका कबर हो चुका है पूरा फिजेक्स क्यमेश्टरी बाइलोजी पर्यावन पारिश्ट की भी कबर हो चुका है अर्द्विवस्ता भी समिधान भी भूगल भी अब ब जब भी आप जाए पेपर के साइं टाइम आप लोग मुझे लगता है कि बहुत जल्दी कतम भी कर सकते हैं इसे पाड़ कर ठीक है रिविजन के लिए रखिए इसे अपने पास